Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, class 8 history का चैप्टर। चैप्टर है how when and where. अब ये how when and where क्या है, देखो इतना रिलेट करो कि हिस्ट्री का चैप्टर पढ़ेंगे हम, ठीक है। अब हिस्ट्री में आपका पहला चैप्टर है, तो आपने क्लास सिक्स्थ में भी हिस्ट्री पढ़ी थी, सेवंथ में भी पढ़ी थी, अब आप एट्थ में हिस्ट्री पढ़ रहे हैं। तो हर चीज में आपने क्या ऑब्जर्व करा होगा, हर क्लास में आपने क्या एक कॉमन पॉइंट ऑब्जर्व करा होगा कि हर आ, क्लास में पहला चैप्टर कुछ ऐसा ही होता है, how when and where type से। तो अब हम वही पढ़ने वाले हैं। लेकिन ये पहला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्यों? क्योंकि ये कोई कहानी जरूर नहीं बताता है, लेकिन सारी कहानियों के पीछे की कहानी पता लग जाती है हमें। मतलब हिस्ट्री कैसे पढ़ना है उस चीज को अगर समझना है तो पहला चैप्टर बहुत अच्छे से समझना चाहिए हमें, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं, एक इंट्रोडक्शन वीडियो है जिसमें हम देखेंगे कि इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं हम, किस पर्सपेक्टिव से चैप्टर इंपॉर्टेंट है, तो वही सारी चीजें। तो if we go by the heading of chapter, अगर हेडिंग से ही जाते हैं हम how when and where, तो ये हिस्ट्री का how, history का व्हेन और हिस्ट्री का वेयर बताता है। मतलब कि हिस्ट्री कैसे बनी, क्या है, क्या सारी चीजें, वो एक वाला पर्सपेक्टिव, how वाला पर्सपेक्टिव बताता है हिस्ट्री का, ठीक है। When, history में व्हेन जैसे हम डेट्स देखते हैं, इवेंट्स देखते हैं, तो उस पर बहुत सारे कंफ्यूजन होते हैं, बहुत सारी डिबेट्स होती है, और वही चीजें हम आगे पढ़ेंगे डेट्स टू इवेंट्स में, ठीक। तो उस पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है ये व्हेन एंड वेयर, मतलब कहां। तो हिस्ट्री के जो तीन पिलर्स अगर देखें हम कि how when and where, किसी भी चीज का अगर देख लें, हम आपसे बात भी कर रहे हैं तो how when and where वाले ये क्वेश्चन जो रहेंगे, कब कहां कैसे, ये पूछा जाता है ना। तो वही चीज यहां पे बताई गई है कि हम इस चैप्टर में, इस चैप्टर का जो बेसिक क्रक्स है तो वो आपको ये बताता है कि history how, history when and history where. और अभी अब एक चीज अगर इंपॉर्टेंट आप देखोगे तो आपने अभी तक क्या पढ़ा है, सिक्स्थ क्लास में आपने एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में पढ़ा, सब कुछ पुराना हमने पढ़ा था, ठीक है। तो एंशिएंट टाइम का, बुद्ध का और ये सारी चीजें पढ़ी हमने। फिर सेवंथ में हमने मिडिवल टाइम पीरियड पढ़ा, उसमें आपने देखा ना कि अलग अलग दिल्ली सल्तनत, मुगल सल्तनत और मराठाज, ये सारे किंगडम्स पढ़े हमने। तो सेवंथ क्लास में हमने क्या पढ़ा, मिडिवल हिस्ट्री पढ़ी, मतलब एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ चुके सिक्स्थ में, मिडिवल हिस्ट्री पढ़ चुके। अब मॉडर्न हिस्ट्री आएगी। मतलब अभी तक मुझे ऐसा लगता था कि सिक्स्थ और सेवंथ में बच्चों को हिस्ट्री इसीलिए बेकार लगती थी क्योंकि बहुत पुरानी हिस्ट्री बताते थे जिसका अभी कोई रिलेवेंस नहीं था। लेकिन अब जो एट्थ में आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो वो हिस्ट्री आपको ऐसे लगी कि हाँ हमारे पास वाली हिस्ट्री है, ये पास वाली हिस्ट्री मतलब कि हाँ ये हम रिलेट कर पाते हैं, मॉडर्न हिस्ट्री जिसे कहा जाता है। तो इंट्रोडक्शन टू हिस्ट्री अगर हम देखें एट्थ क्लास की जो हिस्ट्री है हमारी, तो वो पूरी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पे डिपेंड करती है कि इंडिया में ब्रिटिशर्स जब आए उसके बाद से हिस्ट्री जो है वो हम एट्थ क्लास में पढ़ने वाले हैं। इंटरेस्टिंग होगी इसका मतलब ये, ठीक है। अब देखो क्या है, what we are going to study in this chapter. इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, ये जो हमारा ये वाला चैप्टर है, कौन सा वाला, how when and where का। तो इस चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, क्या होने वाला है कोर्स कंटेंट। तो डेट्स टू इवेंट्स, ये चीज हम समझेंगे। पहले क्या होता था, हिस्ट्री डेट सेंट्रिक होती थी, और अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स को हिस्ट्री इसीलिए पसंद नहीं आती क्योंकि उसमें बहुत सारी डेट्स ही डेट्स रहती है। लेकिन एक चीज बताएं आपको कि हिस्ट्री सिर्फ डेट सेंट्रिक नहीं होती, डेट्स नहीं होती हिस्ट्री में, उसके अलावा इवेंट्स भी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हम डेट्स टू इवेंट्स वाला जो शिफ्ट है उसे समझेंगे इस चैप्टर में। Which dates to be considered as important in history and why, मतलब किन डेट्स को इंपॉर्टेंट कंसीडर किया जाता है, क्यों कंसीडर किया जाता है, इससे जुड़े हुए जो आर्ग्यूमेंट्स हैं, इससे जुड़े हुए जो डिबेट्स हैं, उन्हें समझेंगे हम। मेथड्स ऑफ पीरियडाइजेशन, तो अब जेम्स मिल के बारे में कुछ पढ़ेंगे। जेम्स मिल ने इंडियन हिस्ट्री को पीरियडाइज करा है, क्या वो सही करा है, गलत करा है, वो सारी चीजें भी आपको इसी चैप्टर में पढ़ने को मिलेगी, इसी चैप्टर में हम बताएंगे। फिर व्हाट इज कॉलोनियल, ये भी एक सवाल बनता है बड़ा, क्या कि व्हाट इज कॉलोनियल, कॉलोनियल क्या होता है, इस चीज से जुड़ा हुआ भी अगर आपको कोई किसी प्रकार का डाउट है, आपकी बुक में जो हेडिंग दी है ना व्हाट इज कॉलोनियल, तो हम कॉलोनियल को, कॉलोनियलिज्म को समझेंगे इसी चैप्टर में। उसी के साथ साथ में सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री। अब देखो हिस्ट्री ऐसा तो नहीं है कि आपको रात में सोए थे सपना आया और पूरी हिस्ट्री आपको याद हो गई और अगले दिन आपने लिख दी। हम हिस्ट्री अगर लिखते हैं तो वो किसी सोर्स से इंस्पायर होकर लिखते हैं। जैसे आज हम हिस्ट्री लिखते हैं कि मुगल सल्तनत में ऐसा हुआ था, मुगल टाइम पीरियड में ऐसा टाइम, ऐसे ऐसे एक्टिविटीज हुई थी, तो वो हम कैसे लिख पाते हैं, क्योंकि हमारे पास में कुछ ना कुछ रिकॉर्ड्स हैं, किसी ना किसी प्रकार की बुक्स हैं, और उन सारी चीजों से हम इंस्पायर होकर लिखना स्टार्ट करते हैं। तो अब हम वही यहाँ पे भी करेंगे कि हम सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री देखेंगे कि हिस्ट्री अगर हम पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, तो हिस्ट्री कहां से आई, कहां से मिली, तो वही चीज है, सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री हम पढ़ेंगे and issues related to it, और इससे जुड़े हुए जितने भी इश्यूज हैं, किससे जुड़े हुए हैं, इन सोर्सेज से जुड़े हुए, कि कितने सही होते हैं सोर्सेज, कितने गलत होते हैं, कहां तक हमें उन पर विश्वास करना चाहिए, तो ये सारी चीजें आपको इस चैप्टर में पढ़ने को मिलने वाली है। ठीक है, तो I have cleared the whole course content of this chapter, कि इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर में आपको बेसिक आइडिया दे दिया हमने, क्या इस चैप्टर का बेसिक आइडिया ये है कि इंडियन मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ेंगे हम, तो पूरा जो मॉडर्न टाइम पीरियड की हिस्ट्री है उससे पढ़ने वाले हैं। ठीक, और हिस्ट्री में जो how when and where वाला जो डायमेंशन है तो वो चैप्टर के साथ में ही जाता है कि हम हिस्ट्री को अलग-अलग तीन पिलर्स पे समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो ये हमारा इंट्रोडक्शन वीडियो था, मैंने आपको बता दिया। अब नेक्स्ट वीडियो से हम क्या करते हैं, एक एक टॉपिक को लेते चलेंगे, सब टॉपिक्स को जैसा हम हमेशा पढ़ते हैं, तो उससे सारे कंसेप्ट क्लियर होते जाएंगे आपके। क्लियर है? इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हाउ इंपॉर्टेंट आर डेट्स। पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था। किस बारे में बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था कि बताया था इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। अब चैप्टर स्टार्ट करते हैं, तो जो आपका पहला टॉपिक है, क्या है पहला topic? How important are dates. Dates कितनी इंपॉर्टेंट होती है? अब आप मुझे बताइए डेट्स कितनी इंपॉर्टेंट होती है? आपकी बर्थडे की डेट कितनी इंपॉर्टेंट होती है आपके लिए? वो सिर्फ आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है, आपके पेरेंट्स के लिए, आपके फ्रेंड्स के लिए। फ्रेंड्स के लिए इसलिए क्योंकि उन्हें पार्टी मिलने वाली होती है। तो उस पर्सपेक्टिव से क्या है कि डेट्स हमेशा इंपॉर्टेंट होती है। क्यों? क्योंकि डेट्स से एक इवेंट अटैच रहता है और उस डेट के चलते क्या हम उसे सिग्निफिकेंट, मतलब उसे सिग्निफिकेंस देना स्टार्ट कर देते हैं कि हाँ ये डेट के दिन ऐसा हुआ था, इस कारण से क्या है इस डेट को हम याद रखते हैं, इस डेट के दिन आपका जन्म हुआ था इसलिए हम बर्थडे बनाते हैं। तो वैसे ही क्या होता है, वैसे ही हम डेट्स को इंपॉर्टेंस देते हैं नो डाउट, लेकिन कितनी इंपॉर्टेंस देना चाहिए, क्या हिस्ट्री सिर्फ डेट्स तक ही सीमित होना चाहिए, ऐसे कुछ सवाल उठते हैं। और एक सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि बच्चे हिस्ट्री से इसलिए भागते हैं क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है history is all about dates, लेकिन ऐसा नहीं है, हिस्ट्री डेट्स से अलग भी होती है। आपका ये जो भी आइडिया है ना, इसे अभी हम दो मिनट में, दो मिनट तो नहीं, पूरा वीडियो जो रहेगा, तो इस पूरे वीडियो में क्या करने वाले हैं, इस पूरे आर्ग्यूमेंट को कंप्लीट करेंगे। हम समझेंगे कि किस तरह से हिस्ट्री जो है वो सिर्फ डेट सेंट्रिक नहीं होती। जिन लोगों को हिस्ट्री से डर लगता है कि डेट डेट्स है, तो वैसा नहीं है, हिस्ट्री का एक अलग पर्सपेक्टिव भी होता है। तो हम वही सारी चीजें इस वीडियो में समझने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। देखो, a time when history was synonymous with dates. क्या होता था कि एक समय ऐसा था, नो डाउट हिस्ट्री में एक समय ऐसा था कि जब हिस्ट्री रिकॉर्ड करने की जब बात आती थी कि हिस्ट्री लिखना है आपने किसी भी चीज की, तो डेट्स के सिनोनिमस होती थी। मतलब आप क्या करते थे हिस्ट्री में सिर्फ डेट ही डेट, कितनी तारीख को ये, इतनी तारीख को ये, इतनी तारीख को ये, और ऐसे करके आपने हिस्ट्री लिख दी पूरी। तो एक ऐसा टाइम पीरियड था जब हिस्ट्री को हम किससे रिलेट करते थे, डेट्स से रिलेट करते थे। डेट ऑब्सेस्ड होते थे लोग, मतलब सब कुछ डेट होना चाहिए, हिस्ट्री मतलब डेट, उन्होंने ऐसा बना दिया था, इसी कारण लोग डरते थे हिस्ट्री से। फिर क्या होता है, लेकिन ऐसा गलत है, ये ये गलत क्यों है, क्योंकि हिस्ट्री में आप सिर्फ डेट्स को नहीं रिकॉर्ड करते हो, आप हिस्ट्री में क्या करते हो, history is all about comparison. History में आप कंपेयर करते हो। क्या कंपेयर करते हो, जैसे कि एक टाइम पीरियड था जब दिल्ली सल्तनत थी और एक टाइम पीरियड था जब मुगल पीरियड था, मुगल रूलर्स थे। तो आप क्या कर रहे हो कि दिल्ली सल्तनत का टाइम पीरियड अलग है, मतलब डेट अलग है, मुगल पीरियड जो उसका टाइम पीरियड अलग है, उसकी डेट अलग है। लेकिन आप क्या करते हो, सिर्फ डेट याद करके थोड़ी ना छोड़ देते हो कि हाँ दिल्ली सल्तनत का इतना टाइम पीरियड था, मुगल टाइम पीरियड जो था या फिर मुगल, मुगल रूलर्स जो थे उनका टाइम पीरियड इतना था, तो आप क्या डेट्स याद करके छोड़ देते हो? नहीं। आप हिस्ट्री में क्या पढ़ते हो, सेवंथ क्लास में पढ़ के आए ना हम, हमने देखा उनका एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम कैसा होता था, इनका एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम कैसा होता था। हम ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को पढ़ते हैं, उस समय पे पीजेंट्स को कितना टैक्स देना पड़ता था, इस समय पे पीजेंट्स को कितना टैक्स देना पड़ता था। आया समझ में? तो अब जरा अपने उस नोशन को फिर से सोचो कि क्या हिस्ट्री में हम सिर्फ डेट्स ही पढ़ते हैं? नहीं, हिस्ट्री में हम डेट्स के साथ साथ में चीजों को कंपेयर करते हैं, हम बिफोर एंड आफ्टर करते हैं। बिफोर एंड आफ्टर मतलब क्या है, हम समझते हैं कि अच्छा पहले कैसी थी हिस्ट्री, आज कैसी है हिस्ट्री। अगर आप देखोगे आज, ठीक है, कि आज हम ये चीजें कर रहे हैं, तो आज उसी चीज को हम कंपेयर, मान लीजिए आज हम क्या कर रहे हैं, आज हम बाइक चला रहे हैं, तो क्या आज से 200 साल पहले बाइक चला रहे थे हम? कंपेयर करो हिस्ट्री से, तो 200 साल पहले बाइक नहीं चला रहे थे। आया समझ में? तो सेंस में क्या है कि हिस्ट्री को हम कंपेयर करके देखते हैं। हिस्ट्री में सिर्फ डेट्स नहीं होती हैं, आप डेट्स डेट सेंट्रिक मत रखो हिस्ट्री को। हिस्ट्री क्या होता है, एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव है जिसमें आप बहुत सारी चीजें पढ़ते हैं, समझते हैं, सिर्फ डेट्स नहीं होती हिस्ट्री में, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है।
Everything has a history. और अब अगर देखा जाए तो दुनिया में ऐसी कुछ भी चीज नहीं है जिसकी हिस्ट्री ना हो, हर चीज की हिस्ट्री होती है। Everything has a history. कैसे हर चीज की हिस्ट्री होती है? तो अगर आप बात करते हो टी की, तो जैसे चाय है, आज हम चाय उठा के पी लेते हैं, ठीक है, लेकिन ये इतना आसान नहीं था। टी कैसे लोगों का एक बीवरेज बन गया, मतलब कैसे लोगों ने पीने के लिए उसको यूज करना स्टार्ट कर दिया, इस चीज के पीछे भी एक हिस्ट्री रही होगी। एक गर्म पानी था, वहां पे कुछ टी लीव्स गिर गई हैं तो पानी का कलर चेंज हो जाता है, टेस्ट चेंज हो जाता है, एनर्जेटिक लगता है, फिर ऐसे टी बनती है। रेलवेज, आज हम बैठ जाते हैं ट्रेन में, कहीं भी चले जाते हैं, लेकिन रेलवेज क्या इतना आसान था? नहीं, एक पूरी हिस्ट्री रही है कि ब्रिटिशर्स को कैसे आइडिया आया होगा, स्टीम इंजन बने होंगे, फिर उसमें धीरे धीरे क्या करना स्टार्ट किया होगा, उसको ट्रैक पे रखा होगा, फिर गाड़ी चली होगी, स्पीड से चली होगी, सामान डाला होगा, बहुत सारी चीजें। पेपर, आज हम देखते हैं कि हम कॉपीज में इतना आसानी से लिख लेते हैं सारी चीजें, लेकिन आप अभी टेंथ क्लास में जाएंगे जब पढ़ेंगे कि इसके ऊपर एक पूरा चैप्टर है प्रिंट कल्चर वाला, तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में पेपर की भी एक अपने आप में क्या है, हिस्ट्री है। प्रिंट प्रिंटिंग टेक्स्ट जो होता है उसकी भी अपनी हिस्ट्री है। तो हर चीज की एक हिस्ट्री होती है, आपकी खुद की भी हिस्ट्री होगी, ठीक है, आपकी भी एक हिस्ट्री है। जैसे आप बचपन में कैसे थे, जब आप, आप बड़े होके बहुत बड़े आदमी बन जाओगे, ठीक है, आप अपनी फील्ड में एक्सेल हासिल कर लोगे, आप कुछ अच्छा करोगे देश के लिए, उस समय पे फिर आपकी भी हिस्ट्री लिखी जाएगी। हम पढ़ते हैं ना, जैसे महात्मा गांधी की हिस्ट्री पढ़ते हैं हम, विवे-, स्वामी विवेकानंद की हिस्ट्री पढ़ते हैं, हम उनके बारे में समझते हैं चीजें, जवाहरलाल नेहरू के बारे में पढ़ते हैं, भगत सिंह के बारे में पढ़ते हैं। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में हर इंसान की एक हिस्ट्री होती है। आया समझ में यहां तक? ठीक है, तो अब देखो क्या है, तो ये जो हमने स्टार्ट करा था वो इंपॉर्टेंट आर डेट्स, तो no doubt dates are there in history, लेकिन डेट्स के अलावा भी हम कंपेयर करते हैं चीजों को, हर चीज की एक हिस्ट्री होती है। Everything then everything must have a time period. अब वही सवाल आ गया, जब हर चीज की एक हिस्ट्री होती है तो हर चीज किसी ना किसी टाइम पीरियड में हुई होगी। जी बिल्कुल, किसी ना किसी टाइम पीरियड में हुई होगी। अब देखो यहाँ पे मैंने दो शब्द बोले, टाइम पीरियड में हुई होगी। टाइम पीरियड मतलब क्या होता है कि डेट्स और टाइम पीरियड में डिफरेंस होता है। डेट्स मतलब क्या है, आज हमने डेट दे दी कोई सी, जैसे क्या डेट दे दी हमने दी फोर्टीन अप्रैल, फोर्टीन अप्रैल हमने क्या कर दिया, एक डेट दे दी है। ट्वेल्थ सितंबर हमने क्या दे दी, एक डेट दे दी है, तो ये डेट हो गया। लेकिन टाइम पीरियड की बात करते हैं तो मैंने क्या बोल दिया, 2019 टू 2020, ये क्या हो गया, ये एक टाइम पीरियड हो गया। तो डेट और टाइम पीरियड दो अलग-अलग चीजें हैं, ठीक है। और हिस्ट्री में क्या होता है, दोनों होता है। जैसे कि राजा का जन्म किस दिन हुआ, वो क्या हो गई, राजा की डेट हो गई। अब अगर हम देखें कि राजा ने कितने सालों तक राज्य किया तो वो टाइम पीरियड हो गया। तो डेट और टाइम पीरियड ऐसा, लेकिन हर चीज को हम कहीं ना कहीं रिलेट कर सकते हैं। मतलब हर इवेंट की, हर हिस्ट्री, हिस्ट्री में जितनी भी चीजें हो रही, हर हर चीज की क्या होती है, एक डेट होती है, एक टाइम पीरियड होता है। तो वैसे ही but it is, but it is actually incorrect to fix precise date to processes. ये देखो, it is incorrect to fix precise date to the processes. अब जैसे हम देखते हैं कि टी की जो हिस्ट्री है, तो लोगों ने क्या किया, आ, किसी दिन जैसे ऑब्जर्व किया किसी ने गर्म पानी में कुछ टी लीव्स गिर गई है तो उससे टेस्ट बदल गया, तो एक इंसान ने पिया, फिर उसने किसी और को ऐसा बताया कि यार वो पानी ऐसा गिरने के बाद में मैंने पिया था तो बहुत अच्छा लगा था, एनर्जेटिक लगने लगा, तो उसने किसी तीसरे आदमी को बताया। तो अब ये क्या हो रहा है कि एक पूरा प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। अभी जो पूरा प्रोसेस हुआ तो क्या ये एक ही दिन में हो गया? नहीं, एक दिन में नहीं हुआ ना। तो यहाँ पे वही बताया गया कि हर चीज का एक टाइम पीरियड होता है, but it is actually incorrect to fix precise date to processes. तो हर चीज का जो टाइम पीरियड होता है, जो प्रोसेस होती है, तो वो फिक्स और प्रिसाइज डेट पर नहीं होता है। वो क्या होता है, वो एक टाइम पीरियड के ऊपर होता है, मतलब एक पूरा का पूरा इवेंट होता है। देखो प्रोसेसेस समझ रहे हो ना आप, प्रोसेसेस मतलब क्या, किसी भी चीज का होना। जैसे लोगों ने क्या रेलवेज कंस्ट्रक्ट करी, तो रेलवेज ऐसा नहीं कि रात में सब सोए थे, अगले दिन सुबह उठे और देखा तो रेल चालू हो गई है, ऐसा नहीं, एक पूरे टाइम पीरियड पे होता है ना, एक पूरे के पूरे टाइम पीरियड पे चीजें होती है। तो आप उस चीज को अगर किसी डेट से फिक्स करना चाहो तो वो इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि वो डेट वाले दिन तो हुआ ही नहीं है ना। आप बड़े हो गए उतने, कितने साल के हो गए आप, मान लीजिए आप तेरह चौदह साल के हैं एट्थ क्लास में, तो अब आप एट्थ क्लास में हो, तेरह साल के हो आप, तो उस समय पे क्या है, अब आप ऐसा नहीं कि एक ही दिन में तेरह साल के हो गए हो, आप पूरा एक पूरा टाइम पीरियड लिया ना आपने, एक साल से तेरह साल इतना पूरा टाइम पीरियड कवर किया है। तो वैसे हिस्ट्री में आप बहुत सारी चीजें, बहुत सारे इवेंट्स जो होते हैं, बहुत सारी प्रोसेसेस जो होती है, उन्हें एक डेट पर फिक्स नहीं कर सकते। वो क्या करती है, एक पूरा का पूरा टाइम पीरियड रहती है। तो incorrect to fix precise date, आप प्रिसाइज डेट नहीं फिक्स कर सकते हो। There can, there can be no one clear date, ठीक है, नो वन क्लियर डेट। यहां पे मतलब क्या है कि कोई एक क्लियर डेट नहीं हो सकती है। There can be no one clear date for the processes. जो, जो भी प्रोसेस होती है उन प्रोसेस के लिए कोई स्पेसिफिक एक वन क्लियर डेट नहीं होती है। It is being spread over the period of time, एक टाइम पीरियड के ऊपर होती है चीजें हिस्ट्री में। जो प्रोसेसेस होती हैं, जैसे पेपर, जो प्रिंट कल्चर डेवलप हुआ तो प्रिंट कल्चर रातों रात नहीं बन गया, वो क्या हो गया, एक पूरे के पूरे टाइम पीरियड पे उसकी हिस्ट्री लिखी गई है। तो अभी तक जो लोग सोचते थे क्या कि हिस्ट्री सिर्फ डेट सेंट्रिक होती है, तो आपको मैं बता दूं नहीं, हिस्ट्री में कंपैरिजन करते हैं हम, हिस्ट्री में हम इवेंट्स को पढ़ते हैं और इवेंट्स किसी एक डेट पर स्पेसिफिक नहीं होते। There are, there can be no one clear date for the processes. जैसे example, people in India did not begin drinking tea one fine day. ऐसा नहीं कि सभी लोगों ने एक साथ एक ही दिन बोला कि हाँ आज हम हिस्ट्री लिखना है तो हिस्ट्री क्या लिखना है कि हम बीस जनवरी से क्या करेंगे, सब मिलके चाय पियेंगे। तो चाय पीना जो था वो बीस जनवरी से स्टार्ट नहीं हुआ, टी के पीछे की जो हिस्ट्री है तो वो एक टाइम पीरियड पे इवॉल्व हुई होगी, किसी डेट पे इवॉल्व नहीं हुई होगी ना। तो वही यहाँ पे बताया गया। Then why do we associate history with string of dates. लेकिन सवाल ये आता है कि हम जब हिस्ट्री पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं हमें डेट्स मिलती जरूर है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि dates are important in history, ऐसा नहीं है कि आप इग्नोर कर दो कि डेट्स इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अब सवाल ये आता है कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है, विच डेट्स जो आपके बुक में हेडिंग दी है उसको पढ़ने से पहले एक और चीज बताता हूं मैं। तो then why do we associate history with a string of dates, तो क्यों एसोसिएट करते हैं? देखो, the reason for associating dates with history, क्या कारण है कि earlier there was a time when history was an account An account of battles and big events. तो पहले क्या होता था, एक ऐसा सिस्टम चलता था कि हिस्ट्री को क्या किया जाता था, हिस्ट्री में सारी जितनी भी बैटल्स हो रही है तो उनका अकाउंट लिख के रखना, बैटल्स का अकाउंट मतलब उनका एक पूरा ब्यौरा लिख के रखना कि हाँ इतनी तारीख को बैटल लड़ी गई थी, इतनी तारीख को राजा मरे थे, इतनी तारीख को राजा ने लोगों को मारा था, ये सारी चीजें। कुछ बड़े इवेंट्स हो रहे हैं, बड़े इवेंट्स में जैसे राजा को राज, राज तिलक कब हुआ था, राजा राजा कब बने थे, कब शादी हुई है, कब उनकी डेथ हो गई है, किस दिन कहाँ उन्होंने विजय हासिल की थी, तो इस प्रकार के जितने भी सवाल रहते हैं, ठीक है। तो the reason for associating dates with history, उसके पीछे रीजन क्या है कि एक ऐसा टाइम पीरियड था जब हिस्ट्री को अकाउंट की तरह कंसीडर किया जाता था किस चीज के, बैटल्स और बिग इवेंट्स के। तो इसे हम कह सकते हैं date centric history was recorded. तो उस समय पे डेट सेंट्रिक हिस्ट्री चली आ रही थी, लेकिन वो इंपॉर्टेंट भी था तो हम कंपेयर कर पाते। जैसे मान लीजिए साउथ इंडिया में कुछ हो रहा है और वही नॉर्थ इंडिया में कुछ हो रहा है, तो दोनों की अगर हमें डेट पता है तो हम क्या कर सकते हैं, ये कंपेयर कर सकते हैं, अच्छा पहले वहां पे ऐसा हुआ था फिर यहाँ पे ऐसा हुआ था। तो वही वाली बात की हिस्ट्री में हम कंपेरिजन करते हैं ना, तो डेट्स कंपेरिजन के लिए भी आपको मदद साबित करती है। और पहले ट्रेंड अलग था, तो नो डाउट कि डेट्स जो होती है they are important in history. क्यों? क्योंकि वो इवेंट्स और कह सकते हैं बैटल्स, इन सारी चीजों को रिकॉर्ड करने के लिए यूज की जाती थी। लेकिन फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं कि सिर्फ डेट्स तक ही हिस्ट्री सीमित नहीं होती। This is one style of recording history. तो ये डेट के हिसाब से अगर रिकॉर्ड करते हो आप हिस्ट्री, तो ये हिस्ट्री रिकॉर्ड करने का एक स्टाइल है, ठीक है। ये this is one type of one type of recording the history, कि हिस्ट्री को इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। लेकिन दूसरा टाइप क्या है, another style, another style of recording the history is also there. क्या है वो? Which is not date centric, which is not date centric. इस चीज को समझना कि जो दूसरा स्टाइल है हिस्ट्री रिकॉर्ड करने का, दूसरा स्टाइल जो है हिस्ट्री रिकॉर्ड करने का, that is not date centric. आप उसमें डेट पर फोकस होकर नहीं रिकॉर्ड करते हो, इवेंट बेस्ड होता है। इवेंट बेस्ड अभी मैंने बताया था, जैसे कि रेलवेज का जो पूरा डेवलपमेंट हुआ तो वो एक टाइम पीरियड में हुआ, वो जो इवेंट हुआ वो एक टाइम पीरियड में हुआ। तो एक तो डेट से कह सकते हैं कि डेट सेंट्रिक हिस्ट्री होती है, रिकॉर्डिंग डेट सेंट्रिक हिस्ट्री, और दूसरा क्या होता है, इवेंट बेस्ड हिस्ट्रीज को आप रिकॉर्ड करते हो। इवेंट बेस्ड हिस्ट्रीज को कैसे रिकॉर्ड करते हो? एग्जांपल जैसे how people earn their livelihood, अब लोग अपना जीवन कैसे चलाते थे ब्रिटिश टाइम पीरियड में, कैसे जिंदा रहते थे, वो पैसे कैसे कमाते थे, तो उस चीज को एक डेट से नहीं आप सीमित कर सकते हो, वो पूरा इवेंट समझोगे आप। तो ये भी हिस्ट्री में पढ़ते हैं हम। What they produced and ate etcetera, ठीक है, तो वो क्या प्रोड्यूस करते थे, क्या खाते थे, ये डेट थोड़ी ना प्रोड्यूस करते थे, डेट थोड़ी ना खाते थे, तो वो क्या है, वो एक पूरा टाइम पीरियड है, तो उसे आप स्टडी करते हो हिस्ट्री में। आ गया समझ में? तो कुल मिला के मेरा कहने का मतलब यह है कि हिस्ट्री सिर्फ डेट सेंट्रिक नहीं होती। हाउ इंपॉर्टेंट आर डेट्स, तो no doubt dates are important in history, but there are other things also other than dates, ठीक है। डेट्स के अलावा भी दूसरी चीज होती है जो हिस्ट्री में इंपॉर्टेंस रखती है, जैसे लोगों के इवेंट्स, वो इंपॉर्टेंस रखती है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, एट्थ क्लास में यही पढ़ेंगे, डेट्स के पर्सपेक्टिव से भी हिस्ट्री समझते चलेंगे, साथ ही साथ इवेंट्स को भी समझेंगे कैसे इंपॉर्टेंट इवेंट्स जो होते हैं वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। आगे समझ में? तो यही सारी चीजें हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। तो How important are dates, ये वाला टॉपिक क्लियर हो गया। अब हम सवाल ये उठाते हैं कि अगर डेट्स चलो थोड़ी सी भी इंपॉर्टेंट है तो कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट है, which dates are important, how important are dates. हमने ये तो समझ लिया कि डेट्स इंपॉर्टेंट होती है, पूरी हिस्ट्री डेट नहीं होती है, लेकिन कुछ हिस्ट्री का पार्ट डेट्स होती है। अब डेट्स भी कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट होती है, यह चीज समझना जरूरी है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में वही करेंगे, क्या विच डेट्स वाली जो हेडिंग है आपकी उसे समझेंगे। क्लियर है? इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे विच डेट्स। विच डेट्स कुछ रिकॉल करो पिछले वीडियो से। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हमने देखा था कि डेट्स कितनी इंपॉर्टेंट होती है। तो हमने देखा था कि जी हाँ, डेट्स इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन उस ऐसा नहीं कि सिर्फ डेट्स ही इंपॉर्टेंट होती है। अब सवाल ये आता है कि डेट्स अगर चलो मान लो थोड़ी भी इंपॉर्टेंट होती है तो कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट होती है, विच डेट्स आर इंपॉर्टेंट। आ गया समझ में? तो अब विच डेट्स आर इंपॉर्टेंट में हम समझते हैं कि कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट होती है हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से। देखो जो पिछला वीडियो था ना उसको रिलेट करना इस टॉपिक से, कैसे रिलेट करना कि हमने देखा कि जो हिस्ट्री होती है तो सिर्फ डेट सेंट्रिक नहीं होती है, उसमें इवेंट बेस्ड चीजों को भी आप फोकस करते हो। आप क्या देखते हो कि लोगों की लाइफ पे कैसे इंपैक्ट हो रहा है, लोग कैसे जीते थे, ठीक है, लोग क्या खाते पीते थे। तो डेट्स खाते पीते नहीं थे ना वो, तो दूसरी बहुत सारी चीजें होती है जो हिस्ट्री में इंक्लूड की जाती है। हर चीज हिस्ट्री का पार्ट है। मैंने आज आपको पढ़ा दिया, कल आप ये वीडियो लेक्चर देखेंगे तो वो भी एक हिस्ट्री का पार्ट हो जाएगा, ठीक है। वो एक हिस्ट्री में लिखा जाएगा ऐसा कि हाँ वीडियो रिकॉर्ड हुआ था और इतनी मतलब वीडियो रिकॉर्ड हुआ था, इस परिस्थिति में रिकॉर्ड हुआ था, इतनी बजे रिकॉर्ड हुआ था और फिर आप देख रहे हैं उसे। तो इस तरह से क्या हर चीज की हिस्ट्री बनते जाती है। तो हिस्ट्री क्या है, सिर्फ डेट सेंट्रिक नहीं होती है, लेकिन डेट्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो इस पर्सपेक्टिव से हमें डेट्स समझना है, ठीक है। History is not all about dates, वही चीज यहाँ पे लिखी है कि हिस्ट्री सब कुछ डेट्स के डेट्स से रिलेटेबल नहीं होती है, but dates do play a very important role in it, ठीक है। तो डेट्स फिर भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हिस्ट्री में। तो कौन सी डेट्स, सवाल ये उठता है विच डेट्स। अगर डेट्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती भी है, समझ गए ना इस चीज को कैसे, कुछ तो करती है, तो कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है? तो dates depends on events. Dates जो भी होती है वो डिपेंड करती है किस पे, डेट डिपेंड्स ऑन इवेंट्स। कौन से इवेंट्स? तो इवेंट्स देखो, अब ये चीज समझना, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। जब इस एग्जाम्पल से समझाऊंगा मैं आपको, लेकिन अभी पहले जो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं उससे समझो कि हमने यहां तक देख लिया कि हम हिस्ट्री में किन डेट्स को इंपॉर्टेंस देते हैं। जैसे आप किस डेट को इंपॉर्टेंस दोगे, जिस डेट को आपका बर्थडे आता है। क्यों? क्योंकि वो आपका बर्थडे, वो इवेंट किससे जुड़ा हुआ है, आपसे जुड़ा हुआ है, तो आप उस डेट को इंपॉर्टेंस दोगे।
मैं किस डेट को इंपॉर्टेंस दूंगा? मैं अपने बर्थडे वाली डेट को ही इंपॉर्टेंस दूंगा। आगे समझ में? तो क्या होता है कि कौन सी डेट्स, तो डेट्स डिपेंड्स ऑन इवेंट्स। जो इवेंट्स हो रहे हैं उन इवेंट्स के ऊपर डेट्स डिपेंड करती है, नो डाउट, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब इवेंट्स भी तो वेरी कर सकते हैं ना, जैसे आप आज हिस्ट्री लिख रहे हो तो आप किन इवेंट्स पे फोकस करोगे जो आपके लिए आपको अच्छे लगे इवेंट्स, या फिर जो आपके पर्सपेक्टिव से जरूरी इवेंट्स थे। जैसे रशियन हिस्ट्री जो रहेगी और इंडियन हिस्ट्री जो रहेगी, तो रशियन हिस्ट्री के जो रशियन हिस्टोरियंस रहेंगे, जो हिस्ट्री लिखने वाले रहेंगे, वो कुछ अलग इवेंट्स को ध्यान में रखेंगे। वो ये थोड़ी नहीं देखेंगे कि इंडिया में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ था तो हम रशिया की हिस्ट्री में वो लिखेंगे। क्यों? क्योंकि उन्हें तो रशियन हिस्ट्री लिखना है, तो रशियन हिस्ट्री में किन इवेंट्स को कंसीडर करेंगे? वो जो रशियन रेवोल्यूशन हो रहा था उसे कंसीडर करेंगे, ना कि इंडिया में जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और इंडियन नेशनल मूवमेंट चल रहा था। आया समझ में? तो वही चीज रहती है कि डेट डिपेंड्स ऑन इवेंट्स। अब सवाल ये भी आता है कि इवेंट्स क्या होते हैं, तो if we change our focus of events and issues, subsequently the dates will also change. ये देखो क्या होता है कि हम अगर आपको मैंने बोला कि हिस्ट्री पढ़ना है, ठीक है, आप क्या कर रहे हो अभी, आप फोकस में क्या रख रहे हो, आप अमेरिकन हिस्ट्री रख रहे हो, तो आप अमेरिकन इवेंट्स और अमेरिकन इश्यूज के हिसाब से हिस्ट्री पढ़ोगे, समझोगे। अगर आपने फोकस चेंज कर दिया, मैंने बोल दिया कि अब आपका फोकस होना चाहिए इंडियन हिस्ट्री, तो आप इंडियन हिस्ट्री के हिसाब से इवेंट्स और इश्यूज पढ़ोगे तो आपकी डेट्स बदल जाएगी ना। अब आप जो डेट्स पढ़ोगे वो दूसरी होगी, अमेरिकन हिस्ट्री पढ़ रहे थे जब डेट्स दूसरी होगी। तो उस तरीके से क्या है कि हिस्ट्री में डेट्स एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब आप देखते हो कि कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, तो डेट्स डिपेंड करती है इवेंट्स के ऊपर, और ये जो इवेंट्स है तो इवेंट्स भी ये देखा जाता है कि आप किस इवेंट पर फोकस कर रहे हो, ठीक है। As the focus of your event changes, the importance of dates to you also change, ठीक है। आप अभी आप जिस डेट को इंपॉर्टेंस दे रहे हो वो हो सकता है कि आप अगर अपना फोकस चेंज करते हो, आप अपना आ, देखने का नजरिया बदलते हो, तो आपकी डेट्स भी बदल जाएगी। डेट्स बदल जाएगी मतलब आप अमेरिकन हिस्ट्री पढ़ोगे तो आपको दूसरी डेट्स मिलेगी। आ गया समझ में? तो वही चीज होती है यहाँ पे क्या कि हिस्ट्री डेट्स पे डिपेंड करती है और डेट्स इवेंट्स पे डिपेंड करती है, और इवेंट क्या होते हैं वो डिपेंड करते हैं देखने वालों की पर्सपेक्टिव पे, या फिर कह सकते हैं इवेंट्स डिपेंड करते हैं जो लिख रहा है उसके द्वारा। जैसे एग्जांपल देते हैं तो हिस्ट्री किसने लिखी हमारी? ब्रिटिशर्स ने लिखी। तो history written by British historians would consider rule of governor general as important. देखो हमारे लिए कोई मतलब नहीं है गवर्नर जनरल क्या थे, ब्रिटिश ऑफिसर थे, वो आए चले गए, हम इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देंगे उन्हें। लेकिन जब ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने हिस्ट्री लिखी होगी तो उस समय पे ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने क्या ध्यान दिया होगा, ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने ध्यान दिया होगा कि जो उनके गवर्नर जनरल थे वॉरेन हेस्टिंग से लगा के लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है, ये ध्यान रखना वन मार्क्स में आ जाता है। वॉरेन हेस्टिंग जो थे पहले गवर्नर जनरल थे ये, ठीक है।
First governor general of India. और इधर की साइड जो है तो ये कौन है? लॉर्ड माउंटबेटन। तो ये लास्ट वायसरॉय ऑफ इंडिया। ये वायसरॉय गवर्नर क्या क्या है, ये पूरा एट्थ क्लास में हम यही सारी चीजें पढ़ने वाले हैं, तो उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है आपको, ठीक है। लॉर्ड माउंटबेटन जो थे second governor, sorry last viceroy थे इंडिया के, और फर्स्ट गवर्नर जनरल ये थे, तो मतलब पहले अधिकारी और ये आखिरी अधिकारी, ऐसे समझ लो आप अभी। तो हम क्या पढ़ रहे थे, हमारा फोकस क्या था कि जब ब्रिटिशर्स हिस्ट्री लिखेंगे तो वो किस पर्सपेक्टिव से लिखेंगे, वो उनके पर्सपेक्टिव से, वो उनके जितने भी गवर्नर जनरल थे उन्हें इंपॉर्टेंस देंगे, ठीक है। अब क्या होता है, इसी चीज को अगर आप ध्यान दो तो their classification will receive, their classification will revolve around the British governor general, ठीक है। तो उनका क्लासिफिकेशन या फिर उनका जो way of writing, way of recording होगा, it will it will revolve around the governor general, ठीक है। वो उन्हीं के गवर्नर जनरल के आजू बाजू चीजें लिखेंगे, उन्हीं के आजू बाजू क्या करेंगे, चीजों को रिकॉर्ड करेंगे, ठीक। इंडियंस एंड देयर एक्टिविटीज, ये चीज समझना। जब क्या होता है कि ब्रिटिश हिस्टोरियंस हिस्ट्री लिखेंगे तो they would not include the Indians and their perspective, Indians and their perspective will not have any role in it. आगे समझ में? हिस्ट्री जो लिखी जा रही है वो ब्रिटिशर्स के द्वारा लिखी जा रही है, वो अपने लोगों पे ज्यादा फोकस करेंगे, उनका क्ला, क्लासिफिकेशन जो होगा तो वो उन्हीं के लोगों के अलावा अराउंड रिवॉल्व करेगा, मतलब ब्रिटिश गवर्नर जनरल्स के आजू बाजू रिवॉल्व करेगा। तो अगर हम बात करते हैं इंडियंस की एंड their perspective, मतलब इंडियंस क्या फील कर रहे थे, उनका क्या पर्सपेक्टिव था, it would not get a proper attention in the history being recorded by Britishers. तो ब्रिटिशर्स जो हिस्ट्री रिकॉर्ड करेंगे वो इंडियंस के ऊपर ज्यादा फोकस नहीं करेंगे, ठीक। But when we will write the history, अब देखो यहाँ पे फोकस चेंज हो गया, मैंने वही बोला ना, डेट्स किस पे डिपेंड करती है, फोकस पे। अभी फोकस किसके पास था, ब्रिटिश हिस्टोरियंस के पास में था। अब हिस्ट्री कौन, but if but when we will write the history from Indian perspective, अगर हम इंडियन पर्सपेक्टिव से हिस्ट्री लिखेंगे अपनी, तो क्या होगा, Indian perspective, a new set of dates will become more important. तो अब new set of dates will become more important, आप नई नई डेट्स पे क्या करोगे, फोकस करोगे, आप नई डेट्स पे इंपॉर्टेंस दोगे। आगे समझ में? तो उस सेंस में क्या होता है कि यहां पे वही बताया गया विच डेट्स, तो डेट्स इंपॉर्टेंट होती है नो डाउट, डेट्स डिपेंड करती है इवेंट पर। जैसे आपके लिए क्या डेट इंपॉर्टेंट होगी, आपके बर्थडे की, मेरे लिए मेरे बर्थडे की, हम दोनों के लिए एक दूसरे की कर लेते हैं हम, ठीक है। तो अब वो इवेंट पे, लेकिन जैसे जैसे फोकस बदलता जाएगा, ब्रिटिशर्स अपनी हिस्ट्री अलग लिखेंगे, क्यों? क्योंकि वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, अपने लोगों को इंपॉर्टेंस देंगे। लेकिन जब वही चीज इंडियंस करेंगे तो वो अपने लोगों पे फोकस करेंगे, वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से लिखेंगे। तो ये वही बताया गया है कि विच डेट्स में आपको बताया गया कि डेट्स इंपॉर्टेंट होती है। वही सारी कहानी जो मैं तीन बार बता चुका हूं इसी वीडियो में। आई होप आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गई है। तो इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट होता है, विच डेट्स वाला। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं इस चैप्टर में और, तो अब हम क्या करेंगे, अब अलग अलग पर्सपेक्टिव देखेंगे पीरियडाइजेशन के। जैसे हमने हिस्ट्री पढ़ा, डेट्स इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है, तो उसमें पीरियडाइजेशन भी होता है, ये सारी चीजें होती है, तो उन्हें हम समझने वाले हैं। क्लियर? इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains कॉम पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे how do we periodise, how do we periodise what? History को पीरियोडाइज करेंगे ना, हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो। देखिए, पिछले वीडियो तक हम लोग क्या पढ़ चुके हैं? पिछले वीडियो तक हम लोगों ने एक बेसिक कंसेप्ट समझ लिया कि हिस्ट्री में डेट्स कितनी इंपॉर्टेंट होती है और कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट होती है। यहां तक चीजें क्लियर हैं आपको? अब एक नया सवाल ये आता है, चलो ठीक है, हिस्ट्री आपने बता दिया, डेट्स और डेट्स से रिलेट करके कंसेप्ट बता दिया, अभी हम हिस्ट्री को पीरियोडाइज क्यों करते हैं? अब सवाल ये आता है। पहले पहले हम पीरियोडाइजेशन पे बात करते हैं। पीरियोडाइज मतलब होता क्या है? पीरियोडाइज मतलब जैसे आपके एग्जाम्पल से बताता हूं, आप पहले किंडरगार्टन में थे तो उस चीज को हमने एक अलग पीरियोडाइज कर दिया कि किंडरगार्टन, ठीक है। फिर आप जैसे क्या कह सकते हैं, primary classes, upper primary classes, ठीक है, सीनियर सेकेंडरी, सेकेंडरी, उस तरह से क्या अलग अलग ग्रुप्स में होते हैं। तो फर्स्ट से फिफ्थ क्लास तक क्या आप देखोगे तो प्रोग्राम वगैरह भी सारे अलग करवाते हैं, तो वो प्राइमरी क्लासेस को आपने क्या कर दिया, अलग तरह से पीरियोडाइज कर दिया। फिर आप अपर प्राइमरी पे आ गए तो सिक्स्थ से एट्थ, हमारी स्कूल में ऐसा होता था, तो आपके स्कूल में कैसा होता है पता नहीं मुझे, तो आपने क्या कर दिया, अलग अलग तरह से पीरियोडाइज कर दिया, ठीक है, अलग अलग क्या कर दिया, उसको ग्रुपिंग्स में क्लासीफाई कर दिया। तो यही पीरियोडाइजेशन है। हम हिस्ट्री को भी ऐसे ही क्या करते हैं, क्लासीफाई कर देते हैं, पीरियोडाइज कर देते हैं कि यहाँ इतने से इतनी हिस्ट्री को हम ये बोलेंगे, इतने से इतनी हिस्ट्री को हम ये बोलेंगे। तो ऐसा क्यों किया जाता होगा, मुझे बताओ, आप सोचो जरा, ऐसा क्यों किया जाता है, आपके स्कूल में क्यों किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलती है। सिक्स्थ से एट्थ तक के बच्चों के बीच में क्या है कि कॉमन लेवल रहेगा, मान लो लगभग लगभग, वो बात अलग है कि सिक्स्थ के थोड़े से कमजोर से डरे से सहमे हुए से रहते हैं, एट्थ क्लास में आते आते बच्चे क्या हो जाते हैं, थोड़े बदमाश से हो जाते हैं। तो लेकिन होता क्या है कि आपने क्या किया, उसको एक कॉमन पीरियोडाइज, मतलब एक कॉमन ग्रुप में पीरियोडाइज कर दिया है। तो उसी तरह से क्या होता है, हम हिस्ट्री को भी पीरियोडाइज करते हैं। तो पीरियोडाइजेशन क्या होता है, होप आपको समझ में आया। अब पीरियोडाइजेशन क्या होता है वो मैंने बता दिया। अब करते क्यों हैं, इसलिए करते हैं so that we can show significant changes between the different time period. जैसे अगर हम देखते हैं कि सिक्स्थ क्लास में हमने क्या पढ़ा, एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ा था। अब हमने क्या कर दिया, उसको एक ग्रुप बना दिया। दूसरा ग्रुप कौन सा होगा, हो गया हमारा मेडिवल हिस्ट्री का हो गया। तो मेडिवल हिस्ट्री को हमने क्या पीरियोडाइज कर दिया, दूसरे ग्रुप में कर दिया। तीसरा ग्रुप अब हम क्या पढ़ रहे हैं, अभी मैंने स्टार्टिंग में बताया था, मॉडर्न, मॉडर्न हिस्ट्री। तो ये क्या हो गया, तीसरा पीरियोडाइजेशन हो गया। तो अब हमने जो पीरियोडाइजेशन करा है तो ये क्या दर्शाता है, ये दर्शाता है, ये क्या एक्सप्रेस करता है, how can We can show significant changes between the different time period. तो एंशिएंट हिस्ट्री को जो आपने पीरियडाइज करा है, तो एंशिएंट हिस्ट्री में कुछ अलग कैरेक्टरिस्टिक्स थे, एंशिएंट हिस्ट्री में कुछ अलग ट्रेंड था। वही चीज आप मॉडर्न मिडिवल हिस्ट्री में देखोगे तो उसमें कुछ अलग चीजें, अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, अलग ट्रेंड था। वही चीज आप मॉडर्न हिस्ट्री में देखते हो तो उसमें कुछ अलग चीजें थी, अलग ट्रेंड था। तो इस बेसिस पे क्या होता है, आपने तीन चीजों को क्या कर दिया, आपने तीन चीजों को क्लासिफाई कर दिया, आपने तीन चीजों को पीरियडाइज कर दिया, जो एक दूसरे से अलग होने का आ, वो भी देती है, मैसेज देती है। और साथ साथ में अगर मॉडर्न हिस्ट्री को आपने एक ही ग्रुप में क्लासिफाई किया है तो मॉडर्न हिस्ट्री में कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स होगी, ठीक है, और मॉडर्न हिस्ट्री मिडिवल हिस्ट्री से अलग होगी। तो ये होता है रीजन, किस चीज का रीजन कि हम क्यों क्लासिफाई करते हैं। तो बाय क्लासिफाइंग या फिर by periodizing the history we can show significant changes between the different time period. अलग अलग टाइम पीरियड में अलग अलग जो ग्रुप्स बनाए उनमें क्या चेंजेस हैं, मिडिवल हिस्ट्री में और मॉडर्न हिस्ट्री में क्या चेंजेस हैं, वो हम दर्शा सकते हैं। कैसे दर्शाओगे? तो वो हम दर्शा सकते हैं पीरियडाइज करके। अभी आगे और बताऊंगा, कंफ्यूजन नहीं रखना है, ठीक है, और क्लियर करेंगे इस चीज को हम। तो वैसे ही इंडिया में अगर देखा जाए कि किसने पीरियडाइज किया था, तो एटीन सेवनटीन, 1817 में किसने किया था? 1817 में जेम्स मिल। जेम्स मिल कौन थे? James Mill a Scottish economist and political philosopher. Economist मतलब क्या है? अर्थशास्त्री थे ये। अर्थशास्त्री मतलब क्या होता है? जो इकोनॉमी से जुड़ा, इकोनॉमिक्स से जुड़ा ये सारे काम करते थे। लेकिन आप बोलोगे हिस्ट्री में क्यों पढ़ रहे हैं इन्हें, तो इंटर रिलेटेड स्टडी होती है, ठीक है। इकोनॉमिस्ट है इसका मतलब ये नहीं कि हिस्ट्री नहीं पढ़ सकते हैं ये। तो जेम्स मिल जो थे, ठीक है, जेम्स मिल क्या थे? स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट थे, जिन्होंने और एक पॉलिटिकल फिलोसोफर भी थे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने हिस्ट्री को क्लासिफाई कर दिया। इन्होंने हिस्ट्री को कैसे क्लासिफाई करा? इन्होंने हिस्ट्री को पीरियडाइज कर दिया तीन पार्ट्स में। उन्होंने एक बुक पब्लिश करी, he published a book a history of British India. British India, British India मतलब क्या है कि ब्रिटिश टाइम पीरियड में जो इंडिया थी, तो ब्रिटिश मतलब कह सकते हैं कि उन्हीं से जुड़े हुए उनके रिश्तेदार थे। तो उन्होंने एक बुक लिखी है हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया। उस बुक में उन्होंने क्या कर दिया, तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर दी इंडियन हिस्ट्री को, या फिर कह सकते हैं तीन कैटेगरीज में पीरियडाइज कर दी। क्या? Divided Indian history into three periods, Hindu, Muslim और ब्रिटिश, ठीक है। तो इन्होंने क्या कर दिया, एक पीरियड को हिंदू पीरियड बोल दिया, एक टाइम पीरियड को, दूसरे टाइम पीरियड को मुस्लिम टाइम पीरियड, तीसरे टाइम पीरियड को ब्रिटिश टाइम पीरियड। तो ये तीन पीरियड्स में क्लासिफाई कर दिया। मानते हो यहां तक आगे चीजें समझ में? अब क्या होता है, at that time this periodization was widely accepted. और इन्होंने जो पीरियडाइजेशन दिया था हिंदू मुस्लिम ब्रिटिश का, ये ब्रिटिश को मतलब आप क्रिश्चियन से भी रिलेट कर सकते हो, ठीक है। अभी मैं आगे समझाऊंगा क्यों। तो आ, ये जो इन्होंने क्लासिफिकेशन दिया था, इस क्लासिफिकेशन को क्या किया गया, वाइडली एक्सेप्ट किया गया। लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ ठीक है, चलो सही क्लासिफिकेशन है, इंडियन हिस्ट्री को हम ऐसे पढ़ सकते हैं कि एक टाइम पीरियड हिंदू का था, एक टाइम पीरियड मुस्लिम का था, एक टाइम पीरियड ब्रिटिश का था, ठीक। But James Mill idea of history, British rule as the forces of progress and civilization. तो जेम्स मिल ने ये पीरियडाइज करने के साथ साथ में एक और आइडिया दिया। क्या आइडिया दिया उन्होंने? जो दो पीरियड थे, हिंदू पीरियड और मुस्लिम पीरियड, इन्हें क्या बताया, इन्हें एंशिएंट मिडिवल टाइम पीरियड बता दिया कि इस समय पे सब कुछ कैसा है, बहुत ज्यादा टैबूज है, टैबूज है मतलब बहुत ज्यादा अंधविश्वास है इंडिया में, ठीक है। लोग क्या है, लोग अंधविश्वास, सुपरस्टिशियस प्रैक्टिसेस में विश्वास रखते थे, लोग पूजा पाठ इनमें परेशान रहते थे, ठीक है। इस तरह से उन्होंने हिस्ट्री को डिपिक्ट करा। उन्होंने क्या बताया, British rule as the forces to progress and civilization. उन्होंने बोला कि अब ये जो पिछड़ापन है इंडिया का, इसे अगर आपको क्या करना है, दूर करना है, आपको इंडिया में अगर प्रोग्रेस लाना है, सिविलाइजेशन लाना है, तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, उसके लिए आपको ब्रिटिश रूल चाहिए रहेगा। तो इस तरह से जेम्स मिल ने पीरियडाइज करा और पीरियडाइज करने के साथ साथ में अपनी जो बुक थी, कौन सी बुक थी जेम्स मिल की, जेम्स मिल की बुक थी, ये ध्यान रखना है, वन मार्क्स में पूछा जा सकता है, what was the book written by James Mill, तो अ हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया। इस बुक में उन्होंने क्या किया, हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया में ऐसा बताया कि अ, अगर प्रोग्रेस करना है आपको, सिविलाइजेशन, सिविलाइज करना है इंडिया को, तो उसके लिए ब्रिटिश रूल जरूरी है, ठीक है। तो उन्होंने इंडिया की एक क्या कह सकते हैं, नेगेटिव इमेज बताई शुरुआती दौर में, शुरुआती दौर में। फिर ब्रिटिश टाइम पीरियड को उन्होंने बहुत ग्लोरीफाई करके बताया। तो ये गलत था, क्यों? क्योंकि इंडिया ऐसा नहीं था। हमारा क्या है, एंशिएंट पास्ट इतना खराब था नहीं, बहुत कुछ था हमारे पास में, ब्रिटिशर्स के पास खाने को नहीं होता था, वो हमारे यहाँ से स्पाइसेस ट्रेड करके ले जाते थे। तो ये तो गलत करा उन्होंने। तो अब इस चीज को पता है कहाँ रिलेट करो आप, जो हमने स्टार्टिंग में वीडियोस पढ़े थे, मैंने बताया था ना कि as the focus of events and, uh, history changes, the dates also changes. तो वैसे ही यहाँ पे हो रहा है कि अभी हिस्ट्री लिखने वाला इंसान कौन था, अभी हिस्ट्री लिखने वाला इंसान ब्रिटिशर था एक तरह से, मतलब कह सकते हैं, कह सकते हैं फॉरेनर था, स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट थे, स्कॉटलैंड से थे। तो जेम्स मिल के पर्सपेक्टिव से उन्होंने किसको, अ, अप्रेस किया, जिसको वो चाहते थे, वो चाहते थे ब्रिटिश रूल सही है, तो उन्होंने उस चीज को बहुत ज्यादा प्रेज किया और इंडियन रूल को क्या बताया, गलत बताया। लेकिन जब इंडियन हिस्टोरियंस हिस्ट्री लिखेंगे तो वो बोलेंगे नहीं, मेडिवल टाइम पीरियड में भी हमारा कितना ट्रेड होता था, एंशिएंट टाइम पीरियड में हमारे यहाँ कितना ज्यादा डेवलपमेंट होता था, सारी चीजें थी ना। तो उस सेंस में क्या है कि हिस्ट्री लिखने वाले के ऊपर हिस्ट्री डिपेंड करती है। तो वो दिखती बात है, आप न्यूट्रल नहीं हो सकते हो। मैं अगर हिस्ट्री लिखूंगा इंडिया की तो मैं अपने इंडिया को बहुत महान बताऊंगा और प्रूफ भी करूंगा उन चीजों को, लेकिन मान लो ब्रिटिशर्स लिखेंगे तो वो यही बोलेंगे कि इंडिया में कुछ नहीं था, उन्हें क्या प्रोग्रेस की जरूरत थी, सिविलाइजेशन की जरूरत थी, इसलिए ब्रिटिश रूल सही था। आया समझ में? तो वही चीज बताई जाती है। तो ये हम टॉपिक से बाहर हो गए, बाकी हमारा टॉपिक एक बार फिर से पकड़ते हैं कि पीरियडाइजेशन जरूरी होता है। पीरियडाइजेशन से हमें क्या पता चलता है, पीरियडाइजेशन से we can show, uh, significant changes between the different time period, ठीक है, या फिर डिफरेंट ये जो क्लासिफिकेशंस हम देखेंगे। स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट और पॉलिटिकल फिलोसोफर थे जेम्स मिल, उन्होंने पीरियडाइज करा है इंडियन हिस्ट्री को तीन पार्ट्स में, तीन पीरियड्स में डिवाइड किया है, हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश, ठीक है। उनकी बुक का नाम था the history of British India. अब क्या होता है कि इस, इस पीरियडाइजेशन को एक्सेप्ट किया गया, लेकिन एक समय पे जो उन्होंने बुक में दिया था कंटेंट, उससे लोग रेडी नहीं होते थे, लोग उस चीज को एक्सेप्ट करने को रेडी ऐसा नहीं होते थे कि नहीं आप गलत बता रहे हो, ठीक है। और उसी के साथ साथ में जेम्स मिल का जो पीरियडाइजेशन था, ये आपके लिए सवाल है, सोचना जरा इस पे कि जेम्स मिल ने जिस तरह से पीरियडाइज करी है हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश में, वो पीरियडाइजेशन गलत है, ठीक है। But there was a problem in the periodization that James Mill offered.
जेम्स मिल ने जो पीरियडाइजेशन ऑफर किया था उस पीरियडाइजेशन में एक प्रॉब्लम, एक दिक्कत है। अब क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है उस पीरियडाइजेशन में, जेम्स मिल के द्वारा जो पीरियडाइजेशन किया गया है उसमें क्या प्रॉब्लम है, वही चीजें मैं आपको बताने वाला हूं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में अगर स्पेसिफिक क्वेश्चन जैसा आपका बनता है, what was the problem in the periodization that James Mill offered, question mark, तो आपको क्वेश्चन बन गया, या इसका आंसर क्या लिखोगे कि जेम्स मिल के पीरियडाइजेशन में क्या नेगेटिव साइड था, what were the disadvantages of periodization offered by James Mill. तो अब हम वही सारी चीजें नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे problems in the periodization of James Mill. James Mill ने जिस तरह से हिस्ट्री को पीरियडाइज किया था, इंडियन हिस्ट्री को, अभी आपके लिए होमवर्क है। होमवर्क क्या है, कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे कि जेम्स मिल की बुक का नाम क्या था जिसमें उन्होंने इंडियन हिस्ट्री को पीरियडाइज किया था। पढ़ा था पिछले वीडियो में हमने, और पिछले वीडियो में हमने यह भी पढ़ा था कि जेम्स मिल ने तीन कैटेगरी में, तीन पीरियड में क्लासिफाई किया है। कौन कौन से थे? हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश पीरियड। चलिए ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि जेम्स मिल के पीरियडाइजेशन में प्रॉब्लम क्या थी। मैंने आपको बताया था ना पिछले वीडियो में इस सवाल के साथ में छोड़े गए थे कि there was a problem in the periodization offered by James Mill. James Mill ने जो पीरियडाइजेशन ऑफर किया था उस पीरियडाइजेशन में क्या थी, एक प्रॉब्लम थी, एक दिक्कत थी। क्या दिक्कत थी? तो James Mill divided history on religious ground, ये दिक्कत थी। देखो रिलीजियस ग्राउंड मतलब क्या होता है कि धर्म के आधार पर उन्होंने कर दिया हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। ब्रिटिश यानी उन्होंने क्रिश्चियन, जैसे मैंने आपको बताया था, आगे बताता हूं। तो ये वही है कि ब्रिटिश पीरियड यानी क्रिश्चियन रिलीजन उन्होंने रिलेट कर दिया। उनका ये मानना था जैसे हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश, क्रिश्चियंस, तो ये टाइम पीरियड उन्होंने कैसे क्लासिफाई कर दिया कि एंशिएंट इंडिया में देखेंगे हम अधिकतर हिंदू रूलर्स थे, मिडिवल टाइम पीरियड में हमने देखा दिल्ली सल्तनत, मुगल रूलर्स, तो मुस्लिम रूलर्स थे। फिर अगर आप ब्रिटिश टाइम पीरियड पे देखोगे तो ब्रिटिशर्स वर क्रिश्चियन, तो क्रिश्चियन रूलर्स थे। तो उन्होंने क्या कर दिया, रिलीजन के हिसाब से हिस्ट्री को डिवाइड कर दिया। तो क्या ये सही था? नहीं, ये सही नहीं था, इसमें एक दिक्कत थी। दिक्कत क्या थी वो मैं समझाता हूं। Is it right to characterize an age only through the religion of the ruler of that time? मतलब जो रूलर है उसका जो रिलीजन है, आप उस रिलीजन के नाम पे पूरी की पूरी एज को अगर आप पीरियडाइज कर देते हो, पूरी की पूरी टाइम पीरियड को आप क्लासिफाई कर देते हो, तो क्या ये सही है? नहीं है। क्यों? क्योंकि ऐसा होता था कि मान लीजिए रूलर हिंदू है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि उसकी पूरी जनता में से मुस्लिम पॉपुलेशन भी हो, उसकी पूरी जनता में क्रिश्चियंस भी हो। आया समझ में? तो ये गलत था कि आप इस तरह से एक पूरे के पूरे टाइम पीरियड को किसी रिलीजन से रिलेट नहीं कर सकते हो। दूसरा क्वेश्चन ये भी आता है, does the life, religion and practices of other do not matters. अब मैंने वही बताया कि अगर आप एक रिलीजन के हिसाब से पीरियडाइज कर दोगे, आपने मिडिवल पीरियड को मुस्लिम रूलर के नाम से वो कर दिया, मतलब मुस्लिम टाइम पीरियड के नाम से क्या कर दिया, पीरियडाइज कर दिया, तो जो दूसरे रिलीजन थे, जो दूसरे लोगों की लाइफ थी, जो दूसरे लोगों के कस्टम्स थे, प्रैक्टिसेस थे, क्या वो हिस्ट्री में मायने नहीं रखते? क्या वो लोग आ, उनकी एक्टिविटीज को हम हिस्ट्री में इंक्लूड नहीं करेंगे? करेंगे, बेशक करेंगे। तो उसी सेंस में क्या है, उसी सेंस में यहाँ पे हमें समझना होगा, ये जानना होगा हमें कि जेम्स मिल के द्वारा जो पीरियडाइजेशन ऑफर किया गया था that was not up to that mark. क्यों? क्योंकि देयर वर लिमिटेशंस। लिमिटेशंस कैसी थी कि उन्होंने सिर्फ रिलीजियस ग्राउंड पे कर दिया, और according to this questions his classification not, his classification was not right. ठीक है, तो अब यही चीज वहां पे बताई गई है क्या कि हम अगर इस चीज को कंक्लूड करें तो कंक्लूडिंग ऑब्जर्वेशन ये रहेगा, और उस चीज को अगर ऐसे कंक्लूड करके therefore this periodization is not true and justify. तो उन्होंने जो ये पीरियडाइजेशन किया है हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश का, this is not true and justified. ये जस्टिफाइड नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर हम इस, इधर समझेंगे जस्टिफाइड इसलिए नहीं क्योंकि because variety of faith existed simultaneously. इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे उन्होंने हिंदू पीरियड से क्लासिफाई कर दिया, फिर मुस्लिम पीरियड से क्लासिफाई कर दिया, तो ऐसा नहीं है कि मुस्लिम पीरियड में सिर्फ मुस्लिम रूलर्स ही एग्जिस्ट कर रहे हैं और पॉपुलेशन भी सारी मुस्लिम है, दूसरे रिलीजन के लोग भी तो थे। तो वही चीज यहाँ पे बताई गई। जैसे एग्जांपल देखोगे, व्हेन दिल्ली, दिल्ली का डी कैपिटल होगा, ठीक है, when Delhi was ruled by Muslim rulers, in south there were rulers of other faith also. ठीक है, तो जब दिल्ली पे कौन रूल कर रहे थे, मुस्लिम रूलर्स रूल कर रहे थे, तो साउथ इंडिया में हमने क्या देखा, साउथ इंडिया में वहां पे दूसरे फेथ के रूलर्स भी थे। आपने सेवंथ क्लास में जो लास्ट लास्ट के चैप्टर थे उनमें पढ़ा था ना कि ऊपर दिल्ली सल्तनत, मतलब जो दिल्ली कैपिटल थी, तो वहां पे हो सकता है कि मुस्लिम रूलर्स रूल कर रहे हैं, लेकिन साउथ में अलग अलग रूलर्स थे। तो उस सेंस में क्या है कि variety of faiths existed simultaneously, और इन्होंने जो क्लासिफिकेशन दिया है वो क्या दे दिया है, वो रिलीजन के बेसिस पे दे दिया है, विच इज नॉट ट्रू. ठीक है, जो सही नहीं है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे रिलीजन एक साथ रहते, तो ये लिमिटेशन थी उनकी। किसकी लिमिटेशन थी? जेम्स मिल का जो पीरियडाइजेशन था। तो आई होप आपको समझ में आ गया। अगर क्वेश्चन ऐसा आता है कि what is the limitation in the periodization offered by James Mill, या फिर problems in the periodization of James Mill, तो किसी भी तरह से अगर क्वेश्चन आता है तो आपको ये क्लियर होगा। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं अगर हम, तो इसी स्लाइड में अगर हम और चीजें पढ़ते हैं इसी टॉपिक में, तो due to the limitation of periodization offered by James Mill, James Mill ने जो पीरियडाइजेशन दिया था हमें हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश वाला, उसमें लिमिटेशन थी, मैंने आपको बताया क्यों, क्योंकि variety of faith existed simultaneously, एक साथ अलग अलग रिलीजन के लोग रहते थे। तो ये लिमिटेशन के चलते क्या होता है, moving away from the British classification, historians, Indian historians की बात करेंगे, historians have divided Indian history into ancient, medieval और मॉडर्न। अब ये देखो, तो क्योंकि जेम्स मिल ने जो पीरियडाइजेशन दिया उससे लोग खुश नहीं थे, लोगों को ऐसा लगता था कि गलत है, उसके अंदर लिमिटेशंस हैं, तो हिस्टोरियंस ने दूसरा पीरियडाइजेशन दिया या फिर दूसरा क्लासिफिकेशन दिया इंडियन हिस्ट्री को। उन्होंने तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया जिसे हम आज पढ़ते हैं। वो तीन कैटेगरीज कौन कौन सी थी? एंशिएंट हिस्ट्री, मिडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री। तो कह सकते हो आप ancient Indian history, medieval Indian history और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, ये तीन पीरियड में हमने क्लासिफाई कर दिया। ठीक है, अब इसमें भी कुछ पेच हैं, देखो क्या है। तो एंशिएंट हिस्ट्री को हमने प्रिमिटिव ओल्ड सोसाइटी से कंसीडर कर लिया कि जो पुराने समय पे ओल्ड सोसाइटी थी, ठीक है, जब राजा महाराजा, जैसे हम कहें क्या कि बुद्ध के टाइम पीरियड का, अशोक के टाइम पीरियड का, जो पूरा 800 के आसपास का 800, उस टाइम तक, उस, उस पीरियड तक को हमने एंशिएंट हिस्ट्री बोल दिया। मिडिवल क्या होता है? तो मिडिवल ब्रिटिशर्स के आने से पहले तक और एंशिएंट के बाद में। तो एंशिएंट और मॉडर्न मतलब ब्रिटिशर्स के आने के पहले की जो टाइम, बीच का जो टाइम पीरियड है उसे मिडिवल हिस्ट्री, तो इसे ट्रांजिशन पीरियड भी कहा गया है, नाइदर एंशिएंट नॉर मॉडर्न। तो ये, ये वो टाइम पीरियड है हिस्ट्री का जब एंशिएंट में भी कंसीडर नहीं किया जा रहा था और मॉडर्न में भी कंसीडर नहीं किया जा रहा था। तो हम कह सकते हैं कि पूरा जो इंडिया का टाइम पीरियड अटैक वगैरह हुए थे ब्रिटिशर्स के आने के पहले तक, तो उसे मिडिवल हिस्ट्री में पढ़ा जाता है, जो हमने सेवन्थ क्लास में देखो रिलेट करो, सिक्स्थ में सारा सब कुछ पढ़ा था एंशिएंट वाला, बुद्ध, अशोक, हर्षवर्धन, ये सारी चीजें। फिर मेडिवल में हमने क्या पढ़ा? मेडिवल में वो ट्रांजिशन पीरियड पढ़ा पूरा, तो दिल्ली सल्तनत, मुगल एम्पायर, मराठास, ये सारी चीजें पढ़ी थी हमने। फिर अब मॉडर्न में क्या है? तो देखो मॉडर्न हिस्ट्री को यहाँ पे मॉडर्न का मतलब क्या होता है? Associated with the growth of modern forces. Modern forces क्या हो जाएगी? जैसे science, reason, democracy, liberty, equality, इन चीजों की बात की गई मॉडर्न हिस्ट्री में कि ये जब ट्रेंड देखने को मिला तो ये ट्रेंड को क्या बोला गया? मॉडर्न हिस्ट्री बोला गया। लेकिन क्या ये सारी चीजें इंडिया में भी देखी जा रही थी? बताओ जरा। डेमोक्रेसी थी? नहीं थी। लिबर्टी थी? नहीं थी। इक्वालिटी थी? नहीं थी। ये तो वेस्टर्न पर्सपेक्टिव है। वेस्टर्न कंट्रीज में, जैसे यूरोप की जो कंट्रीज थी, वहां पर हिस्ट्री में मॉडर्न हिस्ट्री को एसोसिएट किया गया with the growth of modern forces. वहां पर science, reason, democracy, liberty, equality grow हो रहा था। Was it true in the case of India? तो नो, इंडिया के केस में क्या है, ये सही नहीं था। इंडिया के केस में कुछ और सही था। क्या सही था इंडिया के समय पे? तो मतलब इंडिया को, इंडिया में जिस पीरियड को मॉडर्न पीरियड बोला जा रहा है, जेम्स मिल ने जिसे ब्रिटिश टाइम पीरियड से क्लासिफाई किया है, उस समय पे क्या हो रहा था? उस समय पे हमारे यहाँ डेमोक्रेसी, लिबर्टी, इक्वालिटी नहीं थी ना। तो ये एक वेस्टर्न पर्सपेक्टिव है। देखो इस चीज को समझो कि ये जो पर्सपेक्टिव दिया है मॉडर्न हिस्ट्री का, ये वेस्टर्न पर्सपेक्टिव है। मतलब जो यूरोपियन कंट्रीज थी, जो वेस्टर्न कंट्रीज थी, वो वेस्टर्न कंट्रीज को तो अगर मॉडर्न बोला जाए उनकी हिस्ट्री को इस टाइम पीरियड को, तो उनको ठीक लगेगा, लेकिन हमारे लिए मॉडर्न नहीं था। क्यों? क्योंकि हमारे साथ में तो ये सारे प्रिंसिपल्स हमें सब, हमें तो ये जो मॉडर्न फोर्सेस की बात की जा रही वो तो मिली नहीं थी। तो इसके लिए कुछ हिस्टोरियंस ने, इंडियन हिस्टोरियंस ने, therefore many Indian historians referred this modern period as colonial period. अब समझना, तो हमने बोला ठीक है एंशिएंट क्लासिफिकेशन सही है, मिडिवल क्लासिफिकेशन सही है, लेकिन जिसे आप मॉडर्न पीरियड बोल रहे हो, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री बोल रहे हो, हमारे लिए तो वो मॉडर्न नहीं है। क्यों? क्योंकि जिन प्रिंसिपल्स की, जिन मॉडर्न फोर्सेस की आप बात कर रहे हो, इंडिया में तो वो था ही नहीं, वो तो वेस्टर्न कंट्रीज में था, वो तो सिर्फ वेस्टर्न पर्सपेक्टिव था। तो यहाँ पे हम नो बोलेंगे बहुत बड़ा कि हमारे लिए तो मॉडर्न हिस्ट्री थी ही नहीं। तो हमारे हिस्टोरियंस ने क्या किया, हमारे हिस्टोरियंस ने, many historians, Indian historians referred this modern period. तो जिस चीज को वहां पे मॉडर्न बोला जा रहा था, उस मॉडर्न पीरियड को हमारे हिस्टोरियंस ने क्या बोला?
कॉलोनियल पीरियड बोला। अब सवाल ये आता है कॉलोनियल पीरियड क्या है, ठीक है, आप लोगों के मन में सवाल आया ये, तो कॉलोनियल पीरियड क्या है इसे अब हम डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में कि कॉलोनियल पीरियड क्या होता है। आ गया समझ में कि एंशिएंट मेडिवल को हम रेडी हो गए, ठीक है एंशिएंट मेडिवल, लेकिन जो मॉडर्न पीरियड था तो हमारे हिस्टोरियंस उस मॉडर्न पीरियड को कॉलोनियल पीरियड बोलते हैं, जो ये दर्शाता है कि ये मॉडर्न फोर्सेस हमारे यहाँ नहीं आए थे। कॉलोनियल क्या होता है वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं, उस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। देखो अभी हमने क्या क्या पढ़ा, अभी हमने ये सारी चीजें पढ़ चुके हैं कि जेम्स मिल ने क्या कर दिया, इंडियन हिस्ट्री को इस तरह से डिवाइड कर दिया था। जेम्स मिल ने जो डिवाइड करा तो उसकी लिमिटेशन बताई हमने आपको कि variety of faiths existed simultaneously, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या होता है कि इसी चीज से ऊपर आते हुए, इस लिमिटेशन से ऊपर आते हुए हिस्टोरियंस ने एंशिएंट मिडिवल मॉडर्न में क्लासिफाई करा। फिर हमने बोला कि मॉडर्न में जो आप मॉडर्न फोर्सेस की बात कर रहे हो वो इंडिया में तो है ही नहीं, तो हमारे हिस्टोरियंस ने उसको, उस मॉडर्न पीरियड को क्या कर दिया, कॉलोनियल पीरियड के नाम से क्लासिफाई किया। तो ये कॉलोनियल पीरियड क्या है ये अब हम आपको बताने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। क्लियर है? इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कॉलोनियल पीरियड के साथ। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे व्हाट इज कॉलोनियल। क्या है कॉलोनियल, पीछे से रिकॉल करो जरा। जैसे हम लोगों ने पिछले वीडियो में क्या डिस्कस किया था, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जेम्स मिल ने जो पीरियडाइजेशन दिया था इंडियन हिस्ट्री का, वो उन्होंने गलत दिया, ठीक है, हमारे लोगों को पसंद नहीं आया। हमने क्या कर दिया, एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न कर दिया। लेकिन मॉडर्न में भी दिक्कत आई, क्या कि जो मॉडर्न फोर्सेस की बात कर रहे थे, डेमोक्रेसी, लिबर्टी, इक्वालिटी, वो तो था ही नहीं। तो हमारे हिस्टोरियंस ने क्या बोला कि ये मॉडर्न पीरियड नहीं, ये कॉलोनियल पीरियड है, कॉलोनियल इंडियन हिस्ट्री है। तो वो कॉलोनियल का मतलब क्या होता है, वही चीजें हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं कि कॉलोनियल का मतलब होता क्या है एक्चुअली, ठीक है। तो अब आपको समझना है इस चीज में कि कॉलोनियल पीरियड क्या होता है। तो ब्रिटिश केम इन इंडिया, मैं आपको समझाता हूं। देखो सिंपल सी चीज है, आ, ये जो शब्द है ना कॉलोनियल, इसे आप इस वीडियो में ऐसा समझ लो कि आपके जीवन भर आपको ये याद रहे। क्यों? क्योंकि आगे भी ये चीज बार बार आनी है और आगे सिर्फ शब्द आएगा और उस शब्द का मतलब क्या है, उसको सिचुएशन से कैसे जोड़ना है, वो खुद आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, एक बार पढ़ेंगे आखिरी बार पढ़ेंगे, यही मेरा मंत्र है, ठीक। एक बार पढ़ेंगे आखिरी बार पढ़ेंगे। तो इसको एक बार पढ़ते हैं और आखिरी बार पढ़ते हैं तो ऐसा पढ़ेंगे कि एक बार में हमें चीजें ध्यान हो जाए कि कॉलोनियल का मतलब ये है। क्योंकि क्या है, अभी आप जैसे पढ़ते जाओगे ना तो कहीं कहीं पे शब्द लिखा रहेगा कॉलोनाइजेशन, और वो कॉलोनाइजेशन शब्द अपने आप में पूरा पैराग्राफ को एक्सप्लेन कर देगा, तो शब्द को समझना जरूरी है। देखो कॉलोनाइजेशन कहते किसे, अगर मैं बुक को बंद कर दो एक मिनट के लिए, सिर्फ समझो, ठीक है, समझो ऐसे क्या कि जो ब्रिटिशर्स थे, तो ब्रिटिशर्स ने जब क्या किया, दूसरी कंट्रीज के ऊपर कब्जा किया तो उन्हें अपनी कॉलोनी बना ली, एक तरह से कॉलोनी बना ली मतलब अपने अंडर में ले आए। और जब वो क्या करते थे, इकोनॉमिकली एक्सप्लॉइट करते थे, पॉलिटिकली एक्सप्लॉइट करते थे, पैसे लूट के ले जाते थे, वहां राज करना स्टार्ट कर दिया, वहां के ऊपर, इंडिया के ऊपर जबरदस्ती अपना कल्चर थोपना स्टार्ट कर दिया। तो ये जो सारी चीजें हो रही थी इसे कॉलोनाइजेशन कहा गया। आगे समझ में? अब इसे हम बुक के हिसाब से समझते हैं। आपकी बुक में जो हेडिंग दी है तो आप बुक लेकर बैठा करो जब वीडियो लेक्चर्स देखते हैं, तो उससे क्या रहेगा कि आप टैली करते चलोगे चीजों को। तो British came in India, Britishers आए, हमने वेलकम किया, बढ़िया स्वागत किया उनका। क्यों? क्योंकि हम अतिथि देवो भव, हमारा ये कल्चर था। हमने बोला चलो ट्रेड करने आए, ट्रेड करने देंगे बेचारों को। तो वहां पे हमारे रूलर्स ने उन्हें ये गलती कर दी कि बुला लिया अंदर आ जाओ, ठीक है। तो British came in India, conquered local nawabs and rajas, और जिन राजाज ने, जिन लोकल नवाब्स ने, जिन रूलर्स ने उन्हें इन्विटेशन दिया था कि आ जाओ ट्रेड करो, उन्हीं को उन्होंने हरा दिया ब्रिटिशर्स ने, ठीक है। तो they conquered local nawabs and rajas, local nawabs और राजास को हराने के बाद में उन्होंने कर, क्या कर दिया, दे एस्टैब्लिश देयर रूल, ठीक। यहाँ पे उन्होंने यूनियन जैक जो उनका झंडा होता है वो फहराना चालू कर दिया। ब्रिटिश एम्पायर जो था, जो उस समय पे कह सकते हैं क्वीन जो रूल करती थी, तो उन्होंने अपना पूरा साम्राज्य क्या कर दिया, इंडिया में भी फैला दिया। एक तरह से इंडिया को क्या कर लिया, अपना ही जीती हुई टेरिटरी बना लिया। आ गया समझ में? तो ये ट्रेड के नाम से आते हैं इंडिया में, ईस्ट इंडिया कंपनी आती है। अभी पढ़ेंगे पूरी हिस्ट्री उसी बारे में, कैसे आते हैं, कब किसके ऊपर कब्जा करते हैं, कौन सी लड़ाई होती है, कौन सी नहीं होती है, सारी चीजें पढ़ेंगे। तो British came in India, they conquered local nawabs and rajas, वहां के जो लोकल नवाब्स थे, राजास थे, उन्हें हराया। फिर उसके बाद में दे एस्टैब्लिश्ड देयर रूल, वहां पर उन्होंने अपना रूल एस्टैब्लिश कर लिया। किन्होंने? ब्रिटिशर्स ने, मतलब कहां पे? और इंडिया में। तो इंडिया में दे एस्टैब्लिश्ड देयर रूल, उसके बाद में they started subjugating the locals. तो जो यहाँ के लोकल्स थे, यही कॉलोनियल है, ठीक है, कॉलोनियलिज्म का जो आइडिया वो यही इन्हीं चीजों को दर्शाता है। तो उन्होंने यहाँ के जो लोकल्स थे, जैसे हम लोग यहाँ के लोकल्स हैं ना, हम बोलते हैं कि आपकी सिटी में आप पूछते हो बच्चे से लोकलाइट है, मिलता हाँ लोकलाइट है, कोई बोलता नहीं मैं तो बाहर से दूसरे गांव से आता हूँ, बस से बस लेने जाती है हमारे को। तो उस तरह से क्या है, लोकल्स मतलब जो वहां के लोकलाइट है। तो they started subjugating the locals, locals जो थे उन्हें सब्जुगेट करना, डराना, धमकाना, अपने अंडर में रखना, सब्जुगेट करना, ये हो गया। फिर they established control over economy, ठीक है, इकोनॉमी एंड सोसाइटी, यहाँ पे एंड रह गया हमारा, तो इकोनॉमी एंड सोसाइटी। तो उन्होंने क्या किया, किन्होंने? ब्रिटिशर्स ने। ब्रिटिशर्स ने सबसे पहले वहां के लोकल्स को डराया, धमकाया, फिर they establish control over the economy and society. तो वहां की इकोनॉमी के ऊपर, वहां की मतलब इंडिया की, इंडिया की इकोनॉमी के ऊपर, इंडिया की जो सोसाइटी थी उसके ऊपर पूरा का पूरा कंट्रोल जमा लिया। किसने? ब्रिटिशर्स ने। तो ब्रिटिशर्स ने इस तरह से इंडिया की इकोनॉमी, इंडिया की सोसाइटी के ऊपर कंट्रोल जमा लिया। They brought the changes in values and tastes, customs and practices. तो मतलब यहाँ की जो वैल्यूज थी, यहाँ का जो टेस्ट था, टेस्ट मतलब यहाँ का लोगों को जो चीजों को देखने का, समझने का, या फिर चाहने का एक जो नजरिया था उसमें चेंज लिया है ब्रिटिशर्स ने। यहाँ की जो कस्टम्स थी, यहाँ की जो प्रैक्टिसेस थी, उसमें चेंज लिया है। कैसे, वो मैं समझाता हूँ आपको। जैसे हमारे वैल्यूज, हमारे, हमारे वैल्यूज, हमारे टेस्ट क्या थे कि हमारे यहाँ वेस्टर्न अटायर को नहीं पहनते थे इंडियंस, हमारे यहाँ क्या धोती कुर्ता पहनते थे, पगड़ी पहनते थे, ये सारी चीजें हमारा क्या था, हमारा टेस्ट था। कब? ब्रिटिशर्स के आने से पहले महिलाएं क्या पहनती थी, साड़ी पहनती थी। फिर क्या होता है कि ब्रिटिशर्स जब आए तो उन्होंने वो कल्चर लेके आए, गाउन वाउन पहनना, कोट पहनना, वेस्टर्न अटायर पहनना, ये सारी चीजें। तो धीरे धीरे क्या होता है, धीरे धीरे इंडिया में भी चेंज आ गया, इंडिया के कल्चर में भी क्या हो गया, चेंज आ गया। तो उन्होंने क्या किया, ये जो सब्जुगेशन की बात हो रही थी तो पहले मिलिट्री से सब्जुगेट किया, डराया धमकाया, कंट्रोल कर लिया। फिर उन्होंने यहाँ के कस्टम्स, यहाँ की प्रैक्टिसेस, यहाँ के रिचुअल्स, यहाँ के वैल्यूज, हर चीज पे क्या कर लिया, हर चीज पे अपना हक जमा लिया, हर चीज पे अपना कब्जा जमा लिया, और इसी को कॉलोनी, कॉलोनाइजेशन कहा गया। तो जो हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, क्या डिस्कस किया था हमने पिछले वीडियो में, कि जो ब्रिटिश टाइम पीरियड था या फिर कह सकते हैं एंशिएंट मिडिवल और जिसे मॉडर्न हिस्ट्री कहा जा रहा था, तो उस मॉडर्न हिस्ट्री को हमारे हिस्टोरियंस ने कॉलोनियल हिस्ट्री क्यों कहा, क्योंकि यही कारण थे कि उस समय पे हम मॉडर्न नहीं हो रहे थे, उस समय पे हमारा जो था, अपना जो कल्चर था वो क्या हो रहा था, वो हमसे छूट रहा था ना। तो इस सेंस में हम मॉडर्न नहीं हुए, उल्टे हम क्या हो गए, कॉलोनाइज्ड हो गए। ठीक है, हम कॉलोनाइजेशन की तरफ चले गए। आई होप आपको कॉलोनियल समझ में आया कि जो उसकी डेफिनेशन देखो यहां पे समझाता हूं। Therefore we can say that they colonised India. Colonisation क्या होता है, the subjugation of one country by another. ठीक है, वन कंट्री मतलब इंडिया हो गया, बाय अनदर मतलब ब्रिटेन हो गया। तो ब्रिटिशर्स आए थे, तो the subjugation of one country by another leading to the political, economical and social cultural changes. ठीक है, ये समझो अब क्या है कि जब ब्रिटिशर्स आए उन्होंने इंडिया को क्या कर दिया, सब्जुगेट कर दिया, डरा धमका के इंडिया के लोगों को, subjugation of one country India by another, another मतलब ब्रिटिशर्स, उन्होंने सब्जुगेट कर दिया। सब्जुगेट करने के साथ साथ में क्या किया, अब जब सब्जुगेशन हो गया, हम उनके अंडर में आ गए, हम इंडियंस उनके अंडर में चले गए, तो इंडियंस का जो पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सोशल कल्चरल था, ठीक है, ये सारी चीजें बदल गई कि हमारी जो पॉलिटिक्स थी, जैसे हमारे रूलर जो रूल करते थे, हमारे रूलर्स को हटा दिया गया, हमारा जो इकोनॉमिकल सिस्टम था, ठीक है, हमारी इकोनॉमी जिस तरह से काम करती थी, हमारी पूरी इकोनॉमी चलती थी, हमारे लोग ट्रेडर होते थे, हमारे लोग गुड्स खरीदते थे, बेचते थे। अब सारा ट्रेड किसने अपने अंडर में ले लिया, जैसे सोने की चिड़िया कहते थे इंडिया को, लेकिन इन्होंने उस चिड़िया को उड़ा के ले गए। ठीक है, तो इकोनॉमिकली भी क्या कर दिया, बहुत ज्यादा सब्जुगेशन हुआ, सारी चीजें चेंजेस हो गई। सोशल, हमारा जो सामाजिक आ, मतलब कह सकते हैं जो सोशल स्ट्रक्चर था हमारा, ठीक है, हमारे यहाँ सोसाइटी जिस तरह से रहती थी ब्रिटिशर्स के आने से पहले, उसमें चेंज आ गया। तो सोशल और कल्चरल चेंजेस, कल्चरल चेंजेस मतलब क्या होता है कि हमारा जो कल्चर था, हमारी जो संस्कृति थी, उसमें कितना बदलाव आया। मैंने आपको बताया ना, जैसे हमारा जो पहले आ, कपड़े पहनने का तरीका था, हमारा जो खाने पीने का तरीका था, हमारे जो रिचुअल्स थे, वो सारी चीजें बदल गई। ठीक, तो ये कब बदली, ब्रिटिशर्स के आने के बाद में बदली। तो इसी चीज को कॉलोनाइजेशन कहा गया। The subjugation of one country by another leading to political, economical, social and cultural changes, this process is known as colonization. और इस प्रोसेस को कॉलोनाइजेशन कहा गया है। ठीक है, तो हमने अपना जो था उसे छोड़ दिया और जो कह सकते हैं जो फॉरेनर्स का था वो हमारे ऊपर इंपोज किया गया, हमने शौक से नहीं लिया वो। आज हम शौक से लेते हैं। आज मतलब कैसे, आज आप ले, कपड़े लेने जाओगे तो आप कितने लोग धोती कुर्ता खरीदते हो? आज नहीं खरीदते हम। कब खरीदते हैं? सिर्फ स्कूल में जब एनुअल फंक्शन होता है या फिर हमें कुछ एक्ट मिलता है तो तब, बाकी उसके अलावा धोती करते कोई पहनता नहीं है, ठीक है, लेकिन पहले पहनते थे। तो आज हम क्या कर रहे हैं, जो वेस्टर्न सब्जुगेशन उस समय पे हमारे ऊपर थोप के गए थे, आज उसे हम खुद एक्सेप्ट करें, लेकिन उस समय पे हमने एक्सेप्ट नहीं करा था, उस समय हमारे ऊपर जबरदस्ती डाला गया था। तो ये होता है कॉलोनाइजेशन। क्लियर है? तो कॉलोना इसी सेंस में जो हम देखते हैं कि जो एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न हिस्ट्री बताई गई थी, तो हमने उस मॉडर्न हिस्ट्री को मॉडर्न क्यों कंसिडर नहीं कहा किया, क्योंकि उस समय पे तो हमारा कॉलोनाइजेशन हो रहा था, तो हमने उसे कॉलोनियल पीरियड कहा है। आ गया समझ में? तो ये हो गया what is colonial, what is colonisation. इस तरह से क्वेश्चन आता है तो आपको बनना चाहिए। क्लियर है? तो एक पार्ट आपकी बुक का कंप्लीट होता है। अब जो दूसरा पार्ट है, ठीक है, दूसरा पार्ट कौन सा है जिसमें एडमिनिस्ट्रेशन प्रोड्यूसर्स रिकॉर्ड से जो स्टार्ट होता है, तो उसे अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो बेसिकली अब वहां से हिस्ट्री हमारी ऐसी स्टार्ट होती है कि हमें हिस्ट्री के बारे में पता कैसे चलता है, how do we know, हमें कैसे पता चलता है कि हिस्ट्री क्या थी, कहां से पता चलता है। तो उस बारे में कुछ सोर्सेज दिए गए हैं हिस्ट्री के, जिन्हें हम टॉपिक्स सब टॉपिक्स करके पढ़ते चलेंगे, जिस तरह से अभी तक पढ़ते आए हैं। तो इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर आपको सारी चीजें मिल जाएंगी, क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स बिल्कुल इसी तरह एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे administration produces records. Administration produces records क्या चीज है ये, देखिए रिलेट करते हैं पिछले वीडियो से। पिछले वीडियो तक हम लोगों ने एक पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं आपके चैप्टर का। कौन सा पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं हमने? ये देखा history, history when where how वाला कंसेप्ट देखा, डेट्स, कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट होती है वो चीजें समझी। फिर हमने पीरियडाइजेशन को समझा, पीरियडाइजेशन में क्या दिक्कत थी उस चीज को समझा। फिर हमने पीरियडाइजेशन में यह भी देखा कि एक नया कंसेप्ट निकल के आया क्या, कॉलोनियल का। तो कॉलोनियलिज्म, कॉलोनियलाइजेशन क्या होता है, कॉलोनाइजेशन क्या होता है, कॉलोनियल क्या होता है, उस चीज को समझा, एक ही चीज थी, ठीक है। तो एक पार्ट कंप्लीट हो गया चैप्टर का। अब how do we know, how do we know मतलब क्या कि अब हमें हिस्ट्री के बारे में कैसे पता चलता है, वह यहां से स्टार्ट करते हैं। अब हम उस टॉपिक को यहां से स्टार्ट करते हैं। तो how do we know about the last 250 years of the Indian history. अगर आप जरा सोचिए, आज से मैं आपसे बोलूं कि आप तेरह साल के मान लीजिए, तो मैं पूछूंगा कि आज से पांच साल पहले क्या हुआ था, आपको ध्यान होगा। आज से दस साल पहले क्या हुआ था, थोड़ा थोड़ा ध्यान होगा। आज से बीस साल पहले क्या हुआ था तो आप बोल दो कि मेरे पेरेंट्स ने बताया ऐसा हुआ था। लेकिन आज से ढाई सौ साल पहले क्या हुआ था तो अब तो पेरेंट्स के पेरेंट्स भी नहीं बता पाएंगे, ठीक है। तो हमें आज से ढाई सौ साल पहले क्या हुआ था उस चीज के बारे में कैसे पता चलता होगा? आपको कैसे पता चला बताओ? मुझे तो एक जगह से पता चला है, आपको कहां से पता चला है? तो हमें सभी को पता चलता है वो बुक्स के थ्रू, या फिर हमने कहीं ना कहीं हिस्ट्री देखी है, पढ़ी है। देखी तो क्या होगी, ढाई सौ साल पुरानी हिस्ट्री तो देख नहीं सकते, लेकिन पढ़ा है उस बारे में, पढ़ा है, फिर किसी ने मूवी बना दी है तो मूवी देख ली, ये सारी चीजें तरह तरह की, तो तमाम सोर्सेज होते हैं। लेकिन अगर इस चीज को हम स्पेसिफिकली समझें कि जिसने भी ये लिखा भी है, मान लो हमने बुक से पढ़ा कि आज से ढाई सौ साल पहले ऐसा हुआ, तो जिस इंसान ने बुक में लिखा है उसने कहां से पढ़ा होगा, उसने कहां से समझा होगा, ठीक है। तो हिस्ट्री लिखने की जब बात आती है तो ऐसा नहीं कि कुछ भी हवा में मिल जाता है और उसे हिस्ट्री में लिख दिया जाता है। एविडेंसेस होते हैं, उन एविडेंसेस के बेसिस पे हम क्या करते हैं, हिस्ट्री लिखते हैं। तो वो एविडेंसेस कहां से मिलते हैं, कैसे मिलते हैं? तो पहला जो रिकॉर्ड है वो है एडमिनिस्ट्रेशन प्रोड्यूसेस रिकॉर्ड्स। मतलब हमें हिस्ट्री के लिए जो रिकॉर्ड्स की जरूरत होती है, हिस्ट्री लिखने के लिए जिन चीजों की जरूरत होती है, वो कहां से मिलती है? वो हमें मिलती है एडमिनिस्ट्रेशन से। एडमिनिस्ट्रेशन कैसे रिकॉर्ड प्रोड्यूस करते हैं वो मैं समझाता हूं आपको। तो देखो, official records of the British administration. British administration मतलब क्या होता है कि जब ब्रिटिशर्स हमारे यहाँ रूल कर रहे थे तो during that period the officers produced some records of administration. मतलब उनका प्रशासन था यहाँ पर, वो रूल करते थे। अब जब रूल करते थे तो वो चीजों को रिकॉर्ड भी करते होंगे, रिकॉर्ड करते होंगे कि अच्छा उन्होंने इतना टैक्स कलेक्ट किया, इसको जेल में डाला उन्होंने, इस इंसान को उन्होंने क्या कर दिया, फाइन लगाया है। तो इस तरह से वो सारा जो भी एडमिनिस्ट्रेशन करते थे उस एडमिनिस्ट्रेशन का रिकॉर्ड रखते थे। कौन रिकॉर्ड रखते थे एडमिनिस्ट्रेशन का? ब्रिटिशर्स, ठीक है। तो जो ऑफिसर होते थे, तो official records the British administration, ठीक है। ऑफिशियल्स जो थे, जो ऑफिसर्स थे, वो रिकॉर्ड करते थे उस समय पे पूरा ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को। अब उसमें क्या होता था, every instruction, plan, policy, decision, agreement, investigation, agreement क्या comma, agreement, investigation has had to be clearly written up. तो जितनी भी चीजें होती थी, देखो एक एक चीजों को समझो क्या है। इंस्ट्रक्शन, मान लो कोई ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिसर किसी से कुछ, किसी को किसी प्रकार के इंस्ट्रक्शन दे रहा है, वो रिकॉर्ड होता था। इंस्ट्रक्शन, प्लान, पॉलिसी, किसी चीज का प्लान है, किसी पॉलिसी है किसी तरह की, कुछ डिसीजन लिया गया, कुछ एक राजा और ब्रिटिश ऑफिसर के बीच में एग्रीमेंट हुआ, ठीक है, किसी प्रकार की कोई इन्वेस्टिगेशन की गई है कि अच्छा राजा के यहाँ चोरी हो गई थी तो इन्वेस्टिगेशन की पुलिस ऑफिसर्स ने, जो कि ब्रिटिशर्स होते थे। तो ये सारी चीजें क्या करती है, ये सारी चीजें लिखी जाती थी। कहाँ लिखते थे? ये पेपर में लिखेंगे। तो ये सारी चीजें लिखी जाती थी और ये लिख के क्या प्रिजर्व करके रख ली, कहाँ रखते थे प्रिजर्व करके? अपने घर की छतों पे नहीं रखते थे। ये प्रिजर्व करके रखने के लिए भी फिर अलग अलग क्या किया गया, इंस्टीट्यूशंस बनाए गए। जैसे all important documents and letters were carefully preserved, this all the records, जितनी भी चीजें लिखी जाती थी, this all the records were being preserved. तो इन्हें कैसे प्रिजर्व किया जाता था? तो इनके लिए रिकॉर्ड रूम्स बना दिए गए। रिकॉर्ड रूम्स मतलब जहां पे सारे रिकॉर्ड रखे जाते थे।
अभी अगर आप जैसे अब तो फिर भी बहुत कुछ डिजिटलाइज हो गया है, तो हमारे जो गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं आज फिर भी थोड़ी चीजें कम दिखती है, लेकिन आज से 50 साल पहले जब कंप्यूटर्स नहीं थे तो उस समय पे हर चीज को लिख लिख के रखते थे, ठीक है, गवर्नमेंट रिकॉर्ड में रहता था सब कुछ। अब जब सब कुछ गवर्नमेंट रिकॉर्ड में रहता था तो बहुत बड़े बड़े क्या रखते थे, मतलब आप देखोगे तो एक रूम है पूरा, एक रूम में सिर्फ किताबें ही किताबें हैं जिसमें लिखा हुआ है, हाथ से रिकॉर्ड लिखे हैं। तो उस तरह से ये रिकॉर्ड रूम्स होते थे, सारे रिकॉर्ड्स को क्या रखा जाता था, संभाल के रखा जाता था। Record rooms were attached to administrative institutions. तो जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस होते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस मतलब क्या है कि जहां से एडमिनिस्ट्रेशन किया जाता है, जैसे पुलिस स्टेशन हो गया, ठीक है, जैसे कलेक्ट्रेट का ऑफिस हो गया, तो कलेक्ट्रेट जो है, तो इन सारे एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस के बाजू में क्या बना दिए जाते थे, रिकॉर्ड रूम्स बना दिए जाते थे। क्यों बनाए जाते थे कि जितना भी रिकॉर्ड है जिसे लिखा गया है उसे संभाल के रखना होगा। तो संभाल कर कहां रखोगे आप, संभाल कर आप रखोगे रिकॉर्ड रूम्स में। तो जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस होते थे, कलेक्ट्रेट हो गया, पुलिस स्टेशन हो गया, जहां से एडमिनिस्ट्रेशन होता था, जहां पर किसी प्रकार की चीजों को लिख के रखा जाता था, तो उन्हें रखने के लिए अलग अलग रिकॉर्ड रूम्स बना दिए। Specialized institutions like archives and museums were also established to preserve important records. ठीक है, अब ये जो रिकॉर्ड्स थे तो इन रिकॉर्ड्स को प्रिजर्व करने के लिए आर्चिव्स बनाए गए, म्यूजियम्स बनाए गए। आर्चिव्स क्या होते हैं कि हिस्टोरिकल डेटा को प्रिजर्व करके रखने के लिए, जैसे लेटर्स वगैरह कुछ भी है या फिर कुछ रिटर्न मटेरियल है तो उसे प्रिजर्व करने के लिए अलग इंस्टीट्यूशन बना दी जाती है, बिल्डिंग बना दी जाती है जहां पे सारी चीजें संभाल के रखी जाती है, तो वो आर्चिव्स हो गए। जैसे ही म्यूजियम होते हैं, म्यूजियम आप लोगों ने देखा होगा, मूर्तियां होती है, बहुत बहुत पुरानी मूर्तियां जिन्हें संभाल के रखा जाता है। तो क्या होता है कि रिकॉर्ड रूम्स बनाए गए कहां पे, सारे एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस के बाजू में। अब ये जो रिकॉर्ड रूम्स बनाए गए एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस के बाजू में, तो उसी के साथ साथ में स्पेशल इंस्टीट्यूशंस बनाए गए जैसे आर्चिव्स और म्यूजियम्स। तो इन सारी जगहों पे क्या किया जाता था, इन सारी जगहों पे बस चीजों को संभाल के रखा जाता था और वही हमारे लिए क्या बना, सोर्स ऑफ हिस्ट्री बना। तो एडमिनिस्ट्रेशन प्रोड्यूसेस रिकॉर्ड्स, तो मतलब ब्रिटिशर्स जो एडमिनिस्ट्रेशन कैरी आउट कर रहे थे इंडिया में, उस एडमिनिस्ट्रेशन से क्या होता है, उस एडमिनिस्ट्रेशन से जितना भी रिटर्न अप मटेरियल था उस रिटर्न अप मटेरियल को संभाल के रखा गया और उसी रिटर्न अप मटेरियल को क्या किया गया, उसी रिटर्न अप मटेरियल को संभाल के रखा गया और उसको फिर क्या किया गया, हमने हिस्ट्री लिखने के लिए, हमने मतलब उन रिकॉर्ड्स में से हिस्ट्री लिखना स्टार्ट करी। वही मैंने आपसे बताया ना कि 250 साल पहले की हिस्ट्री आपने शायद बुक में से पढ़ी, लेकिन जिस इंसान ने बुक लिखी है उससे भी तो कुछ सोर्स चाहिए रहेगा। ऐसा थोड़ी ना है कि भगवान आए होंगे सपने में बोला होगा कि 250 साल पहले मैं तो था तो मैं तुम्हें बताता हूं हिस्ट्री, तुम लिख लेना सुबह उठ के, ऐसा ऐसा नहीं होता है ना। तो जिस इंसान ने बुक लिखी उन्होंने यहां से पढ़ा होगा, जितना भी एडमिनिस्ट्रेशन होता था तो एडमिनिस्ट्रेशन से जो रिकॉर्ड्स निकल के आते थे उन रिकॉर्ड्स को पढ़ा होगा, समझा होगा। अलग अलग इंस्टीट्यूशन जैसे रिकॉर्ड रूम्स होते थे, आर्चिव्स होते थे, म्यूजियम्स होते थे, यहाँ पे सारी चीजें प्रिजर्व करके रखी जाती थी। तो वहां से जो प्रिजर्व्ड है उसको पढ़ के समझ के उन्होंने हिस्ट्री बनाई है।
Letters and memos of various branches were also preserved. ठीक है, मेमोज क्या होता है? तो मेमोज एक तरह से हिंदी में से कहते हैं ज्ञापन। ज्ञापन क्या होता है? ज्ञापन हम देखते हैं ना कि एक डिपार्टमेंट ने दूसरे डिपार्टमेंट को ज्ञापन दिया, मतलब किसी प्रकार की इंफॉर्मेशन लिख के, ब्रीफ इंफॉर्मेशन जब आप क्या करते हो, सर्कुलेट कर देते हो, तो वो मेमोज हो जाते हैं। वैसे लेटर्स भी होते हैं, लेटर्स पर्सनल भी हो जाते हैं कि, अ, क्या बोल सकते हैं कि कोई ब्रिटिश ऑफिसर यहाँ रह रहे थे तो उन्होंने अपनी वाइफ को एक लेटर लिखा, उधर से उनकी वाइफ का वापस लेटर आया, तो वो लेटर भी यहीं इंडिया में ब्रिटिशर्स जब भाग के गए होंगे तो सारी चीज़ें लेके थोड़ी ना गए होंगे, कुछ छूट भी गया होगा। तो उससे हम क्या करते हैं, उससे हम हिस्ट्री की समझ हमें बनती है कि अच्छा ऐसा लेटर लिखा था, मतलब कुछ उस समय पे ऐसी कुछ सिचुएशन रही होगी हिस्ट्री में। तो क्या करते हैं, हिस्ट्री में भी बहुत सारी चीजें क्या की जाती, प्रिज्यूम की जाती कि अच्छा ऐसा हुआ होगा। अब ये तो ठीक है 250 साल पुरानी बात है, अब 2500 साल पुरानी हिस्ट्री भी पता है हमें, तो उस समय तो बुक्स भी नहीं थी कुछ। तो हम क्या करते हैं, हम देखते हैं कि अच्छा यहाँ पे हथियार पाए गए हैं, तो हो सकता है कि लोग यहाँ पे क्या करते होंगे, हंटिंग करते होंगे, ऐसे तो जोड़ी भी जाती हिस्ट्री, मन से भी मनगढ़ंत भी बनती कभी कभी, ठीक है। तो लेटर्स, मेमोस, अलग अलग ब्रांचेस के, जैसे एडमिनिस्ट्रेशन जब ये यहाँ पे कैरी आउट कर रहे हैं, सारी चीजों को एडमिनिस्टर कर रहे हैं ब्रिटिशर्स, तो उनके अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते थे, एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में लेटर जाते थे, उन सारी चीजों को भी प्रिजर्व करके रखा गया। तो letters and memos of various branches were also preserved. जैसे रिपोर्ट्स होती थी, अगर किसी प्रकार की कोई रिपोर्ट बनाई गई है तो उसे संभाल के रखा है, ठीक। इंस्ट्रक्शंस होते थे कि, आ, हायर ऑफिसर ने अपने सबॉर्डिनेट ऑफिसर को क्या दिया है, किसी प्रकार का इंस्ट्रक्शन दिया है, उसे भी संभाल के रखा, उसे भी प्रिजर्व करके रखा। तो ये सारे प्रोसेसेस होते थे, ये सारी एक्टिविटीज होती थी, और इन्हीं एक्टिविटीज के थ्रू क्या किया जाता था, इन्हीं एक्टिविटीज के थ्रू चीजों को संभाल के रखा जाता था, ठीक है। ये हो गया। These documents were carefully copied out and beautifully written by calligraphist. तो ये जो, आ, ये जो डॉक्यूमेंट्स होते थे, ठीक है, अब हमने जितनी भी चीजें क्या करी, जितनी भी चीजें हमने समझी यहाँ पर, तो ये सारी चीजें क्या है, इन सारी चीजों को बहुत अच्छी तरीके से लिख दिया जाता था, आ, मतलब रिकॉर्ड करके रख लिया, रिकॉर्ड करके रख लिया। लेकिन अगर हिस्ट्री लिखने के लिए आपको मल्टीपल कॉपीज चाहिए रहती थी, तो कैलीग्राफिस्ट होते हैं, आपके स्कूल में कैलीग्राफी का कंपटीशन होता है ना, कैलीग्राफी राइटिंग, तो वैसे ही उस समय पे जिन लोगों को बहुत सुंदर जिनकी राइटिंग होती थी, उन लोगों को एक काम यही दे दिया गया था कि जो भी रिकॉर्ड्स हैं बस तुम बैठ के क्या करते रहो, टीपते रहो, इसमें से देखो इसमें लिखो, इसमें से देखो इसमें से लिखो। तो इस तरह से कैलीग्राफिस्ट को यह काम दे दिया गया। और उसके चलते क्या है, with the spread of printing multiple, with the spread of printing, ठीक है, प्रिंटिंग मशीन मतलब printing, multiple copies of this records were printed, यहाँ पे कॉमा एक, क्लियर है। तो, अ, जैसे जैसे प्रिंटिंग डेवलप होते चले गई, न्यूज़पेपर डेवलप होते चले गए, तो with the spread of printing multiple copies of this records were printed. तो अब क्या होने लगा कि पहले जो कैलीग्राफिस्ट काम कर रहे थे, तो अब तो हमारे पास प्रिंटिंग मशीन्स आ गई, तो हमने और ज्यादा कॉपीज को प्रिंट करके रख लिया, ताकि कल को जब हिस्ट्री लिखने की बारी आएगी तो हम इन चीजों का यूज कर सकते हैं, हम इन चीजों से समझ सकते हैं कुछ ना कुछ। तो हमारा जो पहला सवाल था, सवाल क्या था, how do we know about the last 250 years of the Indian history. हमें हिस्ट्री के बारे में पता कैसे चलता है, what are the various sources through which we know about the history. तो वेरियस सोर्सेज में से एक सोर्स कौन सा है, one of the sources administration produces records, कि एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू हमें क्या मिलता है, रिकॉर्ड मिलता है, and over which, working over which we can write the history. ठीक है, उस रिकॉर्ड के हिसाब से हम क्या कर सकते हैं, we can write the history and we can, we can forward the history to the peoples, लोगों तक पहुंचा सकते हैं हिस्ट्री को कि अच्छा ऐसा हुआ था, हम लिख सकते हैं। तो पहला पॉइंट हमने ये देख लिया। ठीक है, अब जैसे यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, आर्चिव्स के बारे में बताया था। तो यदि नेशनल आर्चिव ऑफ इंडिया ये नाइनटीन ट्वेंटीज उस समय पे स्टैब्लिश किया गया था, तो आज बड़ा, आज कह सकते हैं आज बड़ा सुंदर सा हो गया, ये दिल्ली में है। तो इस तरह से नेशनल आर्चिव बनाया गया है, यहाँ पे लेटर्स वगैरह जितने भी इंपॉर्टेंट सारे डॉक्यूमेंट्स थे जो बच गए हैं ब्रिटिशर्स के, उन्हें हमने प्रिजर्व करके रखा है। अब जैसे और क्या रिकॉर्ड में रखते थे, तो हम ट्रेड की चीजें भी रखते थे। अब ये क्या है कि ये जो ट्रेडिंग होती थी, कितना सामान आया है कंट्री में, कितना गया है, तो इस तरह से बुक्स वगैरह जो होती थी उन्हें भी, ये देखो कब का है, 1955, 1945, तो ये पुरानी चीजों को भी हमने क्या करके रखा, प्रिजर्व करके रखा है, ताकि क्या होगा, ताकि कल को हिस्ट्री लिखने की बारी आएगी तो हम इनसे कुछ समझ लेंगे कि अच्छा कितने गुड्स अंदर आते थे, कितने गुड्स बाहर जाते थे देश के। तो इन सारे रिकॉर्ड्स को हमने प्रिजर्व करके रखा। तो हमारा एक सोर्स तो ये हो गया हिस्ट्री का, क्या कि एडमिनिस्ट्रेशन जो था, तो उनका ब्रिटिशर्स का जो एडमिनिस्ट्रेशन के रिकॉर्ड्स थे, उन्हीं चीजों से हमने क्या कर लिया, हमने हिस्ट्री रिकॉर्ड करने के लिए उन्हें यूज किया। ठीक है, एक ये हो गया। अब दूसरा क्या है, तो सर्वे होते थे उस समय पे, तो survey were one of the important surveys जितने भी होते थे, सर्वेज क्या होते हैं, सर्वेज से कैसे हमें हिस्ट्री लिखने में मदद हुई, तो वही सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. आपने देख ही लिया होगा किस बारे में है live session. I hope I am audible, आवाज सही आ रही है आप लोगों को। जैसे जैसे जुड़ते जाएंगे तो आप स्टूडेंट्स मुझे बता दीजिएगा आवाज सही आ रही है, सारी चीजें दिख रही है नहीं दिख रही है। तो इंपॉर्टेंट लाइव सेशन है, किस बारे में है important live session? New paper pattern analysis on demand है। ये भी ऑन डिमांड है, मतलब क्या है, आप लोग कंटिन्यूअसली डिमांड कर रहे थे इस चीज की कि जो नया सीबीएसई ने सैंपल पेपर इशू किया है, काफी पहले इशू कर चुके थे, लेकिन हमने अभी तक इसका एनालिसिस इसलिए नहीं लाए थे क्योंकि मैं खुद एनालिसिस कर रहा था, और दूसरी चीज पहले सिलेबस पार्ट पे हम फोकस कर रहे थे। हमारा सिलेबस कंप्लीट हो ही चुका है, आई होप आप लोगों का भी हो चुका है, हमारा और आपका मिलता जुलता ही है, लेकिन मैंने मेरे पार्ट पे करवा दिया। मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों से कि आप लोगों ने भी सारी चीजें पढ़ चुके हो, फटाफट कंप्लीट कर चुके हैं। क्यों? क्योंकि अब टाइम है रिविजन का। ठीक है, तो जुड़ जाइए जल्दी जल्दी हमारे साथ में जितने भी लोग जुड़ते जा रहे हैं। तो बेसिकली अभी आपको इन्फॉर्म कर दूं मैं स्टार्टिंग में ही कि जो नया पेपर पैटर्न है उस पैटर्न को हम एनालाइज करेंगे कि पैटर्न कहां क्या चेंज हुआ है, क्या हमारे लिए फायदे हैं, क्या हमारे लिए नुकसान है, वही सारी चीजें हम इस लाइव सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। आपके जो भी क्वेरीज हैं, डाउट्स हैं, आप कमेंट सेक्शन में डालते जाइएगा, मैं बाद में आपको उस चीज पर रिस्पॉन्ड कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि अभी पढ़ा लेता हूं फिर आपके जवाबों का, सवालों का जवाब दे देंगे। तो उस तरह से हम क्या करने वाले हैं, जो नया पेपर पैटर्न है उसे पूरा एनालाइज करने वाले हैं कि क्या बदला है, क्या नहीं बदला है, क्या चीजें हैं, क्या नहीं है, तो वो सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। हमें हमारे साथ में एक बार सभी स्टूडेंट्स जुड़ जाएं, फिर हम स्टार्ट करते हैं इस चीज को। देखिए, इंपॉर्टेंट चीज एक मैं बताता हूं आपको कि चेंजेस आए नो डाउट, पूरा का पूरा पैटर्न चेंज हो गया है पेपर का, लेकिन वो जो पैटर्न चेंज हुआ तो उससे डरना नहीं है हमें। क्यों नहीं डरना है? क्योंकि चेंज अच्छे के लिए भी हो सकता है ना, बहुत पॉजिटिव साइड है उस चेंज के, मुझे तो ऐसा लगता है। तो क्या है, अगर हम इस पैटर्न को एनालाइज करें पूरा, तो मैं आपको यहाँ पे कुछ पॉइंटर्स बता रहा हूं और फिर सीधे लेके चलूंगा कहां पर, सीधे लेकर चलूंगा पीडीएफ पर। कौन से पीडीएफ पर? तो जो पीडीएफ है हमारे पास, मतलब सैंपल पेपर का जो पीडीएफ है ना, जो सीबीएसई ने इशू किया है, उस सैंपल पेपर के पीडीएफ से ही हम डिस्कस करेंगे चीजों को। तो हम आंसर्स नहीं पढ़ने वाले हैं यहाँ पे, हम क्या करेंगे, पहले पैटर्न को देखेंगे बस। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये पेपर पैटर्न एनालिसिस के ऊपर है लाइव सेशन। आंसर्स के लिए आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना कि आपको आंसर्स के लिए भी चाहिए क्या, क्योंकि एक जो मार्किंग स्कीम होती है तो मार्किंग स्कीम का पीडीएफ भी सीबीएसई ने अपलोड किया है, तो उस पीडीएफ से आप पढ़ लोगे, ठीक है। तो उस पर्सपेक्टिव से क्या है, चिंता करने की कोई बात है नहीं हमें। तो मार्किंग स्कीम वाला सिस्टम देख लेंगे हम, और पेपर पैटर्न एनालाइज अगर हमें करना है तो एनालाइज के एनालिसिस के लिए मैं आपको यहां पे पूरा बता देता हूं। इस सेशन में हम सिर्फ एनालाइज कर रहे हैं पैटर्न को, ठीक है। आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे मुझे क्या कि आंसर्स भी अगर डिस्कस करना है तो उस चीज पे भी हम वीडियोस बना देंगे, ठीक। बाकी ये सेशन बेसिकली हमने पैटर्न एनालिसिस के लिए लिया है। तो अब काफी लोग जुड़ गए हैं, स्टार्ट करते हैं। आप कंटिन्यूसली बोल रहे हैं कि सर स्टार्ट करो, स्टार्ट करते हैं। देखो क्या है, पैटर्न चेंज, ठीक है। अब क्या करना है, सवाल यही होता है कि पैटर्न चेंज हो गया, अब कैसे पढ़ना है, कैसे स्टार्ट करना है, ये सबसे बड़ा सवाल होता है। तो देखो क्या है, सबसे पहले आप देखो see the advantages and disadvantages. Pattern बदलने से आपको क्या एडवांटेजेस मिले हैं, क्या डिसएडवांटेजेस मिले हैं। अब मुझे जहां तक लगता है तो एडवांटेजेस ही एडवांटेजेस हैं नए नए पेपर पैटर्न के। क्यों? क्योंकि यहां पे मार्क्स स्कोर करना बहुत आसान हो गया है। कैसे है वो मैं बताता हूं, क्या क्या बदला है। Attention to the following points कि व्हाट्स न्यू। एमसीक्यू आ गए हैं। अब पहले एमसीक्यू होते थे क्या? नहीं होते थे। अब एमसीक्यू आए हैं, और एमसीक्यू में सबसे बढ़िया बात क्या है पता है, आगे पीछे आपके दोस्त बैठे होते हैं, तो ये एमसीक्यू में आपकी काफी मदद कर देंगे, ठीक है। लेकिन उनके भरोसे जाना नहीं है हमें पेपर देने, हमें हमारी तैयारी पूरी करके जाना है, ठीक है। आप सहारा बनो ना कि सहारा लो लोगों से। तो एमसीक्यू में क्या है, एमसीक्यू में आप बहुत आसानी से स्कोर सकते हैं, कर सकते हैं, चीटिंग के बेसिस पे नहीं करोगे। कैसे स्कोर कर सकते हैं बहुत आसानी से। तो एमसीक्यू में क्या रहता है कि आपके पास में ऑप्शंस रहते हैं, ऑप्शंस में से चूज करना, तो 25% पॉसिबिलिटी तो यही प्रोबेबिलिटी यहां पे बढ़ गई है, प्रोबेबिलिटी पढ़ा है ना, तो चार में से एक सही करोगे तो हर ऑप्शन पे क्या है 25% प्रोबेबिलिटी है सही जाने की। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आपको यहाँ पे बहुत आसानी हो जाएगी। तो एमसीक्यू है easy way to score marks, MCQ के साथ मेरे हिसाब से आसान रहेगा। अब अगर आप पैटर्न को देखेंगे, अभी मैं आपको पीडीएफ पर लेकर चलूंगा तो वहां पे आपको बता दूंगा कितने एमसीक्यूज आने वाले हैं और उसी के साथ साथ में कितने सेक्शन तक कैसे एमसीक्यू आएंगे, वो सारी चीजें। फिर एक नई चीज जो आई है, ये डिमांड कर रही है बहुत ज्यादा, क्या, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस।
इस लाइव सेशन में मैं आपको इन्फॉर्म भी कर देता हूं कि बहुत ही जल्द हम क्या करने वाले हैं, बहुत ही जल्द हम लोग एक सीरीज बनाने वाले हैं। जैसे मैप सीरीज पढ़ी है आप लोगों ने, मैप सीरीज बनाई है, उसमें मैंने सारा मैप आइटम डिस्कस कर चुका हूं। तो अब जो सीरीज बनाएंगे हम, उस सीरीज में क्या करेंगे, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। आपके कमेंट्स मुझे पता है आ रहे हैं कंटिन्यूअसली, लेकिन मैं अभी रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा हूं। क्यों? क्योंकि मैं आपको पहले पूरा बता देता हूं, फिर लाइव सेशन कंप्लीट होने के बाद में आपके कमेंट्स को भी मैं रिप्लाई कर दूंगा। कंटिन्यूअसली आपके कमेंट्स मुझे मिल रहे हैं, ठीक है। तो देखो क्या है, एमसीक्यू जो है ना, एमसीक्यू में क्या है, इजी वे से आप मार्क्स स्कोर कर सकते हो। फिर दूसरी चीज क्या बदली है, नया क्या है इस बार पेपर पैटर्न में, नई चीज क्या है, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस हैं। तो ये जो पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस है ना, तो ये इसके लिए हम we will have a specific series for that. जैसा मैप सीरीज बनाई है वैसे एक सीरीज बना दूंगा, डिमांड कर रहे थे ना आप लोग, तो उसमें हमारा वो कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए और क्या है देखो, तो और इसमें अगर नया देखें हम तो assertion and reason type questions, assertion reason type questions क्या है, ये नया है। कैसे है वो अभी आपको मैं पीडीएफ पे लेके चलता हूं। तो पहले एक बार मैं अपने पॉइंटर्स डिस्कस कर लूं, फिर आपको पीडीएफ पे ही लेके चलता हूं सीधे। तो असर्शन और रीजन टाइप क्वेश्चंस ये भी नई चीज है, मतलब एक असर्शन दे दिया है, उसके नीचे रीजन दे दिया है। फिर आपको जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पता है ये चीज मैं जो बोल रहा हूं ना, सीधी एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस, तो ये एडवांटेजेस है। पुराना जो पैटर्न था उसमें क्या था, वही जो हम नर्सरी से पढ़ते आ रहे उसी तरह से क्वेश्चन दे दिया, उसका आंसर लिख दो, वन वर्ड में आ गया या फिर इस तरह से एमसीक्यू में आ गया, फिलअप में आ गया। लेकिन यहाँ पे नई चीजें हैं, ये असर्शन और रीजन टाइप क्वेश्चंस की अभी से आप प्रैक्टिस करना स्टार्ट करोगे ना, तो ये आपको आगे एडवांटेज देने वाले हैं बहुत सारे। इसका एकमात्र डिसएडवांटेज ये दिखता है मुझे कि जैसे हम अगर नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखें, चलो ये चीज पहले बता देता हूं, नंबर ऑफ, अगर हम नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखते हैं, ठीक है, तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस में क्या डिफरेंस आया है, ठीक है, तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस में डिफरेंस आया कि पहले जो वन मार्क्स के क्वेश्चन होते थे वो सात ही होते थे सिर्फ, अब कितने हो जाएंगे, आ, वो बीस हो जाएंगे, बीस क्वेश्चंस हो जाएंगे। पहले सात क्वेश्चन थे, अब बीस क्वेश्चन हो गए। तो उस सेंस में क्या है कि वन मार्क्स का वेटेज बढ़ा है। अब वन मार्क्स का वेटेज बढ़ा, उसमें भी क्या है कि वन मार्क्स के क्वेश्चन ऐसे होते हैं, आ गया तो सीधा एक नंबर, नहीं आया तो जीरो। तो वहां पे क्या है, इसका एडवांटेज ये है कि आपको सीधे बीस नंबर भी मिल सकते हैं, और एडवांटेज ये भी, डिसएडवांटेज ये है कि सीधे बीस नंबर कट भी सकते हैं। इसके अलावा और कोई डिसएडवांटेज नहीं दिखता मुझे, लेकिन हम तैयारी अच्छी करेंगे तो सीधे बीस नंबर लेंगे ना हम, ऑप्टिमिस्टिक साइड पे देखते हैं तो बीस नंबर आसानी से मिलने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। तो क्या क्या नया है, एमसीक्यू नए हैं, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन नए हैं जिसपे हम सीरीज बनाएंगे। पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन को अभी के लिए आप क्या कर दो, भूल ही जाओ, क्योंकि इसको हम एक पूरी सीरीज में कवर कर लेंगे। फिर assertion and reason type questions, ये नई चीज है, ये क्या है वो भी बताता हूं मैं आपको। Source and extract based question आने वाले हैं इस बार, ये भी नया है, ये भी समझाने वाला हूं। तो ये पेपर पैटर्न में चेंज आया है, नंबर्स में चेंज आए हैं, और नंबर्स में मतलब क्या है कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं, तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस में भी बदलाव आया है। तो find what is different and new, start practising that. तो अब हमने देख लिया कि क्या अलग है, क्या नया है। अब जो अलग है, जो नया है, उस पर आपको अगर कमांड चाहिए तो कमांड कैसे मिलेगी? कमांड मिलेगी सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिसिंग से। तो सैंपल पेपर्स हम डिस्कस करते चलेंगे, तो जिससे चलते क्या होगा कि जिसके चलते प्रैक्टिस हो जाएगी। हम एक बार उस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे, बहुत आसान हो जाएगा। एक बार आसान हो जाएगा तो फिर मार्क्स भी आसानी से मिल जाएंगे। तो चिंता की कोई बात नहीं है, पैटर्न बदला है, ठीक है, नो डाउट थोड़ा सा पैनिक हो जाते बच्चे कि यार हमारे ही टाइम पे, बहुत सारे लोग तो अभी ये सोच रहे होंगे कि हमारे ही टाइम पे क्यों बदलना था पैटर्न, एक साल पहले बदल लेते या फिर एक साल बाद में बदल लेते ताकि हमें एक आइडिया तो मिल जाता। लेकिन बिलीव मी, जिस साल पैटर्न बदलता है उस साल चीजें आसान रहती है, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली, अभी तक जितना एक्सपीरियंस मैंने गेन किया है। तो पैटर्न बदला है ना, बहुत आसानी से होने वाली है चीजें, चिंता की कोई आ, मतलब बात नहीं है, ठीक है। आ, तो हाँ, जो मैं कह रहा था कि एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है, जो बदली है, जो हमें समझना है कि ओल्ड पैटर्न में कितने क्वेश्चंस होते थे, न्यू पैटर्न में कितने क्वेश्चन होंगे, उसी के साथ साथ में नंबर ऑफ क्वेश्चन बदलेंगे, मार्क्स उतने ही रहना है। ये मत सोच लेना कि मार्क्स भी बदल गए होंगे। पहले भी अस्सी, अस्सी नंबर का पेपर होता था, अभी भी अस्सी नंबर का पेपर होगा, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चन चेंज हुए हैं। तो let's have a look on that. तो पहले क्या होता था, क्वेश्चन नंबर वन से सेवन तक जो क्वेश्चन होते थे, पहले टोटल क्वेश्चन होते थे ट्वेंटी सिक्स, अब टोटल क्वेश्चन कितने होंगे, अब टोटल क्वेश्चन होंगे थर्टी फाइव। तो क्वेश्चन बढ़ गए, घबरा गए हो आप लोग, घबराने की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि अब बीस क्वेश्चन तो हमारे वन मार्क्स वाले होने वाले हैं, जो जल्दी हो जाएंगे हमारे, ठीक है। तो दस मिनट में बीस मिनट में आप कर सकते हो उन चीजों को। एमसीक्यू वाले हैं, अगर फटाफट पढ़ते जाओगे तो एक मिनट में चार क्वेश्चन भी हो जाएंगे एमसीक्यू वाले। तो, तो उस तरह से क्या है कि डरने वाली कोई बात नहीं। पैंतीस क्वेश्चन जो है तो इसमें वेटेज वन मार्क्स के क्वेश्चन का बढ़ा, इस कारण पैंतीस पहुंच गए। पहले ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन होते थे और ये इंक्लूडिंग मैप है, ठीक है, मैप क्वेश्चन को भी हमने इंक्लूड करके बताया है। तो क्या है कि पहले जो छब्बीस क्वेश्चन होते थे तो क्वेश्चन नंबर वन से सेवन तक वन मार्क्स के क्वेश्चन आते थे। वन मार्क्स के क्वेश्चन आते थे मतलब सात क्वेश्चन वन नंबर के होते थे, ठीक है। तो वन मार्क्स वाले सात क्वेश्चन होते थे। अब वही आ, आज का जो पैटर्न है, जो नया पैटर्न है आपका, जो आने वाला है आपको बोर्ड में, तो वो नया पैटर्न क्या है, उसमें एक से बीस तक क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक वन मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। मतलब total twenty questions will be there for one marks. तो वन मार्क्स के लिए कितने क्वेश्चन है, ट्वेंटी क्वेश्चन। पहले कितने होते थे वन मार्क्स के लिए, सिर्फ सात क्वेश्चन होते थे। तो यहां पे आपको देखो वन मार्क्स में स्कोर करना बहुत आसान है, आ गया तो पूरे बीस, नहीं आया तो जीरो। लेकिन हम ऑप्टिमिस्टिक साइड पे पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे तो क्यों नहीं बनेगा यार, ठीक है। तो ये बीस नंबर आपको मिल रहे हैं यहाँ पे, तो ये आपका एक एडवांटेज हो गया क्या कि यहाँ पे सीधे सीधे बीस नंबर मिल रहे हैं, यहाँ पे पहले जो सात मिलते थे, ये सात नंबर पता है पुराने भी स्टूडेंट्स थे जो थे तो मैंने उनसे कहता था कि ये बहुत, ये फॉर श्योर वाले मार्क्स होते हैं कि हाँ ये आपको छोड़ना नहीं है वन मार्क्स वाले, ये आसानी से मिल सकते हैं ना। तो उस सेंस में क्या है, यहाँ पे बीस नंबर आसानी से मिल गए आपके, ठीक है। अभी देखो अब क्या है, तो अब हम अगर देखते हैं आगे क्वेश्चन पैटर्न चेंज होता है, क्वेश्चन पैटर्न चेंज होता है तो क्वेश्चन नंबर एट से एटीन तक जो रहता है, पहले क्या होता था वो थ्री मार्क्स के रहते थे, एट से एटीन मतलब कितने क्वेश्चन हो गए, इलेवन क्वेश्चन। तो इलेवन क्वेश्चन जो है, इलेवन क्वेश्चन एट से एटीन तक के हैं, क्लियर। अब यहां पे कितने हैं, अब 21 से 21 से 28 तक तो ये 8 क्वेश्चंस होंगे। पहले 3 मार्क्स के क्वेश्चन कितने आते थे? 3 मार्क्स के क्वेश्चन 11 आते थे। अब 3 मार्क्स के क्वेश्चन कितने हैं? अब 3 मार्क्स के क्वेश्चन 8 हैं। तो अब 8 ही क्वेश्चन आने वाले, 8 प्रश्न जो होंगे आपके 3 नंबर के होंगे। अब देखो कितने कम हो गए, चार, चार क्वेश्चन कम हुए। मतलब आपको पहले जहां पे आ, कह सकते हैं 3 मार्क्स के क्वेश्चन को लिखने में टाइम लगता था ना, तो पहले आपको 4 क्वेश्चन ज्यादा लिखना पड़ते थे, अब आपको 4 क्वेश्चन कम लिखना पड़ेंगे। मतलब टाइम आपका क्या हो रहा है, बच रहा है, टाइम बच रहा है, मतलब आप और अच्छे से सोच के आंसर लिख सकते हो। मिला एडवांटेज यहाँ पे। तो नया पैटर्न आपके लिए क्या है, एक तरह से वरदान है ये, ठीक। तो 11 क्वेश्चन थे, अब 8 हो गए, 4 क्वेश्चन का टाइम बचेगा आपके पास। फिर अगर हम देखें तो पहले क्वेश्चन नंबर 18 के बाद में 19 से 25 तक रहते थे 5 मार्क्स के क्वेश्चन, तो मतलब 7 क्वेश्चन जो होते थे वो 5 मार्क्स के होते थे। अब 5 मार्क्स के क्वेश्चन कितने होंगे, अब 29 से क्वेश्चन नंबर 34 तक, तो क्वेश्चन नंबर 29 से क्वेश्चन नंबर 34 तक 5 मार्क्स के रहेंगे, जो इन टोटल 6 क्वेश्चन है। तो पहले 7 करना रहते थे, अब कितने करना रहेंगे, 5 करना रहेंगे। यहां पे भी टाइम बच गया एक क्वेश्चन का। टाइम बचा है तो इस टाइम को कहां पे यूटिलाइज करना है, अपने फ्रेंड को एमसीक्यू बताने में नहीं, ठीक है, वो तो आप बता ही दोगे। बाकी इस टाइम जो बच रहा है ना टाइम आपका, इस टाइम को कहां यूटिलाइज करना है आप लोग, इस टाइम को यूटिलाइज करना आप लोग पेपर को अच्छे से पढ़ने में, ठीक है। आंसर जो लिख रहे हैं तो सोच के लिखो बस, ऐसा नहीं कि पेन जो ऐसा मतलब ये कसम खा के मत जाना कि पेन एक बार टेकोगे तो फिर पूरा पेपर खत्म करके उठाओगे। सोचो थोड़ा सा, आंसर लिखने से पहले एक बार माइंड मैपिंग कर लो कि आपको आंसर में क्या क्या पॉइंट्स देना है। तो उस पर्सपेक्टिव से क्या है कि आपको टाइम मिल जाएगा 6 और 8। तो अब जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होंगे, जो लिखने वाले क्वेश्चन होंगे, वो कितने हैं टोटल, 6 और 8 जोड़ घटाओ करो, मेरा मैथ्स नहीं था, ठीक है, 6 6 12 2 14, तो 14 क्वेश्चन जो होंगे वो डिस्क्रिप्टिव होंगे। और पहले डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन कितने होते थे, 11 और 7 18 होते थे, तो सीधे सीधे आपके बच रहे हैं क्वेश्चंस, ठीक है, 19 होते हैं, ठीक है, तो ये 19 क्वेश्चंस थे। अब आपके 5 क्वेश्चंस का टाइम बच रहा है, तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आपको यहाँ पे टाइम जो बच रहा है उसको यूटिलाइज करना है अपने पेपर के लिए, ठीक। अब अगर मैप पे आते, देखो मैप पे भी यहाँ पे मैप के क्वेश्चंस भी फॉर श्योर होते हैं। क्यों? क्योंकि हमने मैप सीरीज में पूरा डिस्कस कर लिया, और जो मैप सीरीज डिस्कस करी है ना, आई कैन बेट यू क्या कि मैप सीरीज में उससे बाहर कुछ नहीं आना है, क्योंकि सीबीएसई ने दे दिया है नोटिफिकेशन, तो उसमें से उससे बाहर कुछ नहीं आना है। तो पहले वो 5 नंबर का ही होता था, क्वेश्चन नंबर 26 जो होता था तो मैप वर्क 5 मार्क्स का होता था, एक क्वेश्चन होता था जो 5 मार्क्स का। तो अब क्या हो जाएगा, उसमें चेंज आया, उसमें क्या चेंज आया कि आप क्वेश्चन नंबर 35, क्वेश्चन अभी भी एक ही रहेगा लेकिन 6 मार्क्स का हो जाएगा। तो मैप अब 6 मार्क्स का आएगा, एक नंबर यहाँ पे आपका बढ़ गया है एक तरह से देखा जाए तो। 20 नंबर ये और 6 नंबर ये, कितने हो गए, 26। 26 नंबर तो आपके फॉर श्योर है, मतलब ये एमसीक्यू वगैरह या फिर जो 1 मार्क्स क्वेश्चन है, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो आपसे बनना चाहिए, ठीक है। 120 मार्क्स में वहां पे आपके प्रिज्यूम कर सकता हूं, और वन क्वेश्चन जो मैप बेस्ड क्वेश्चन है उसमें एक नंबर प्रिज्यूम कर लेते हैं अगर 6 नंबर। तो यहाँ पे क्या इस तरह से 26 नंबर का पेपर आपका बहुत ईजी होने वाला है, बहुत ईजी होने वाला, मतलब ये फॉर श्योर वाले मार्क्स है। यहाँ पे कटने के चांसेस नहीं है। डिस्क्रिप्टिव में क्या है कि आप लिखते हो स्पेलिंग मिस्टेक में कट जाते हैं, या फिर कह सकते हैं कि आंसर नहीं बना, एक दो पॉइंट छूट गए तो उसमें कट जाते हैं, लेकिन हमें कहीं भी नंबर नहीं कटवाना है हमारे। तो 26 नंबर यहाँ पे फॉर श्योर है, और पहले सिर्फ 7 और 5 होते थे, 7 और 5 कितना हो गया, ये 7 5 12 हो गया, ठीक है। तो अभी यहीं पे आपको 12 से 26 हो गया, तो वो एक फायदा, एक एडवांटेज हो गया। टोटल मार्क्स का पेपर पहले भी 80 का होता था और अभी भी 80 का ही होने वाला है। तो I hope आपको पैटर्न ये समझ में आ गया जो हम डिस्कस करने चाह, चाह रहे थे। अब क्या की क्या क्या नई चीजें हैं, तो क्या क्या नई चीजें हैं वो हम आपको बताते हैं अभी, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने पॉइंटर्स बता दिए, तो जो भी नया है अब उस पर हम प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे। तो एक बार मैं आपको क्या करता हूं, पीडीएफ पर ले चलता हूं, तो पीडीएफ से आपको और क्लियर हो जाएगा। ये सिर्फ पैटर्न एनालिसिस वाला वीडियो है, ठीक है। अगर मतलब पैटर्न एनालिसिस कर रहे हैं हम इस लाइव सेशन में, अगर आपको क्या चाहिए, अगर आपको आंसर्स भी जानना है, मतलब वैसे मुझे ऐसा लगता है कि सैंपल पेपर की जो मार्किंग स्कीम है जो सीबीएसई पे मिलती है, तो वहां से आपको मिल जाएगी वो चीजें आसानी से कि आंसर किसका क्या जाने वाला है। लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो आप कमेंट सेक्शन में बता दो, अभी भर दो कमेंट सेक्शन को पूरा, तो हम उस पर फिर 3-4 वीडियो बना लेंगे, तो अलग अलग सेक्शन को डिस्कस करते चलेंगे, ठीक है। हाँ, अभी क्या बताना था आपको, पीडीएफ बताना था, ये पीडीएफ आ गया हमारा, ठीक है। अब देखो पीडीएफ में क्या है, तो ये जो पीडीएफ है, इस पीडीएफ को ऊपर से स्टार्ट करते हैं हम, जो अभी डिस्कस किया आप सारी चीजें देखते चलिएगा यहाँ पे। पहले अब क्या है, चेंज हो गया, 1 to 20 are objective type questions, तो यहाँ पे 20 नंबर ऐसे हो गए। फिर 21 टू 28 3 मार्क्स, 8 क्वेश्चन ये है। फिर अगर देखते हैं 29 टू 34, ये 5 मार्क्स क्वेश्चन है, ठीक। अब इनकी वर्ड लिमिट भी ध्यान रखना है, 80 वर्ड्स, तो वर्ड लिमिट मतलब कंटेंट में रहना है आपको, ज्यादा बाहर नहीं जाना है उससे। 80 वर्ड्स ये 120 वर्ड्स में, और 35 वाला जो क्वेश्चन है 35 नंबर का, तो वो मैप बेस्ड क्वेश्चन है, तो उसमें दो चीज रहेंगी, क्या हिस्ट्री का रहेगा और ज्योग्राफी का रहेगा। तो इसमें तीन तीन नंबर के दोनों के आने वाले हैं। पहले क्या होता था, हिस्ट्री के दो ही आते थे, तो अब वो तीन तीन बराबर बांट दिए उन्होंने, लड़ाई होती थी हिस्ट्री ज्योग्राफी के बीच में, तो बराबर कर दिया, ठीक है। तो ये आपका पेपर पैटर्न है, 35 टोटल क्वेश्चन होंगे, क्लियर। अब देखो आंसर नहीं ढूंढना है आपको, मैं अभी बता रहा हूं आंसर नहीं ढूंढना, अभी सिर्फ पैटर्न समझ लो। आंसर हम अगले, मतलब ये लाइव सेशन हम किस लिए बना रहे हैं, ये लाइव सेशन सिर्फ हम पैटर्न समझने के लिए बना रहे हैं। अभी क्या होगा, आपको अगर आंसर चाहिए तो आप बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में, मैं आपको इसके लिए अलग अलग सेक्शन वाइज, जैसे वेरी शॉर्ट आंसर्स के ये वाला जो क्वेश्चंस हैं इनके आंसर एक अलग वीडियो में दे देंगे हम आपको, ठीक है। तो लाइव सेशन सिर्फ पैटर्न एनालिसिस के लिए लिया मैंने, ठीक। तो देखो अब क्या है, ऐसे इस तरह से ये पहले नहीं आता था, अभी आ गया ये। अब बुक्स का लिखना है तो बुक्स किसने क्या लिखी है, उनकी बुक्स सामने दी है, उनका वर्क उनके सामने दिया है, उसको मैच करना है और ऑप्शंस रहेंगे आपके लिए। तो उन ऑप्शंस में से क्या करना है, एक ऑप्शन को क्या करना है, टिक करना है कि ए बी सी डी इस तरह से रहेगा, तो ऑप्शन आपको आइडेंटिफाई करना है। फिर ये एमसीक्यू आ गए, तो identify the appropriate reason for the formation of Swaraj party from the options given below. बिना ऑप्शन के भी बता सकते हो आप, लेकिन ऑप्शन मिल गया आपको, तो ऑप्शन मिलने से क्या होगा, एक ऑप्शन चूज करना है। तो ये इस तरह से क्या होता है, आसान हो जाती चीजें। फिर और अगर देखें हम तो पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन जिसका हम कह रहे थे, तो पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन में हमने क्या देखा, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन में इस तरह से अभी आंटी की फोटो आ गई है, कौन है ये बताइएगा आप, चलो कमेंट सेक्शन में बताओ। तो अब ये फोटो आ गई है, क्वेश्चन क्या पूछ रहे देखो, which of the following aspect best signifies the image of Germania. अच्छा नाम भी आ गया, ठीक है। तो जर्मेनिया किस चीज को दर्शाती है, आंसर एक बता देता हूं। तो जैसे यहाँ पे क्या है, folk and cultural tradition, assurity and Asceticism, revenge and vengeance और हीरोइज्म एंड जस्टिस। तो आपको पता है क्या कि तीनों ऑप्शन इररिलेवेंट है, एलिमिनेट करके ही बता दोगे। हीरोइज्म एंड जस्टिस ये गया इसका आंसर। तो ये बहुत आसान है ये चीजें, जिसने नहीं भी पढ़ा है वो भी कर सकता है ये। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में हम ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे। इस पर तो एक अलग ही स्पेसिफिक सीरीज बना लेंगे हम, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन सीरीज बनाने वाला हूं मैं, आपको बहुत जल्दी उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो उसमें क्या हो जाएगा, जितने भी पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन है वो सारे कंप्लीट हो जाएंगे। पैटर्न आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। तो ये वन मार्क्स में सारा। अब देखो यहां पे एक गलती मत करना, पहले क्या होता था, सिर्फ मैप बेस्ड क्वेश्चन जो होते थे उसमें ये ऑप्शन आता था, this question is in lieu of question three for visually impaired candidates only. तो जो लोग दृष्टिबाधित होते हैं ना, जो लोग देख नहीं पाते हैं, उन लोगों के लिए क्वेश्चन है ये। आप लोगों को अटेम्प्ट नहीं करना है, क्यों? क्योंकि फोटो तो देख नहीं पाएंगे जो लोग दृष्टिबाधित होते हैं, ठीक है। तो जो ब्लाइंड स्टूडेंट्स होते हैं उन लोगों के लिए क्वेश्चन किसी काम का नहीं है, तो उनके लिए ऑप्शन होता है what does the crown of allegory of Germany Germania signify. क्या होता है, क्या सिग्निफाई करता है वैसे बताना मुझे कमेंट सेक्शन में आप। हीरोइज्म, हीरोइज्म सिग्निफाई करता है, चलो मैं ही बता देता हूं। तो ये क्या है, ध्यान रखना, ये विजुअली इंपेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए रहेगा, आपको अटेम्प्ट नहीं करना है। कभी कभी क्या होता है, हम भावनाओं में बह जाते हैं, पता लग रहा है कि आंसर आ रहा तो ये भी लिख दिया। आपके लिए ऊपर वाला क्वेश्चन है ये, नोट ध्यान रखना। आप बीच में आ रहे हैं, पहले बीच में नहीं आते थे पेपर में, पहले एंड में ही आते थे सिर्फ मैप बेस्ड क्वेश्चन में, तो अभी बीच में आएंगे तो आपको स्किप करना है, ये आपके लिए नहीं है, ठीक है। फिर अगर और देखें हम तो इस तरह से वन मार्क्स में आगे हुआ called the architecture of Germany unification. तो आंसर आपको पता है, वेरी गुड, लिख दो कमेंट सेक्शन में। चलो आंसर हम सारे डिस्कस करेंगे वैसे, ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा चाहते हो अगर तो। तो which one of the following example, ये एक एमसीक्यू आ गया। अब देखो ये भी नई चीज है, क्रॉप्स में इस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं, तो हम क्रॉप्स को भी ऐसे याद कर लें कि रेनफॉल दे दिए, क्रॉपिंग सीजन कौन सा होता है, कौन सी क्रॉप है यहाँ पे, राइस, राइस का क्रॉपिंग सीजन कौन सा होता है तो वो लिखिए आप, टेम्परेचर कितना लगता है वो लिखिए। तो क्रॉप्स को ऐसे डिस्कस कर लेंगे हम टेबल में। ये जो फॉर्मेट होता है सैंपल पेपर का, जो फॉर्मेट सीबीएसई इशू करता है, इस फॉर्मेट में ही बोर्ड्स के पेपर आएंगे आपके। तो ये फॉर्मेट को पढ़ेंगे, इस फॉर्मेट को, इस फॉर्मेट से स्टिक होकर ही हम हमारी तैयारी करेंगे, इससे बाहर नहीं जाना है हमें, यही पैटर्न फॉलो करना है, ठीक है। तो वन मार्क्स का जैसे मैंने बीस क्वेश्चन तक, ये सातवां क्वेश्चन ये ऐसे आ गया, जैसे एट्थ क्वेश्चन क्या है, अब एट्थ क्वेश्चन भी ऐसे वन मार्क्स में आ गया, मतलब ये ऑब्जेक्टिव टाइप्स हो गया। Correct the following statement in rewrite, ये नई चीज है रीराइट वाला, ये मैंने आपको शायद स्टार्टिंग वाली स्लाइड्स में बताया नहीं है। रीराइट करने को भी आ सकते हैं। Belgium is small country in Europe and share border with France, Italy, Germany and Luxembourg. तो यहाँ पे कुछ गलत है तो उसको रीराइट करके फिर से लिखना है, ये भी आसान है। ये अगर ध्यान हो तो छोटी क्लासेस में आता था, पता है, जब हम fourth fifth six seventh class में थे तो उस बीच में ऐसी चीजें आती थी, ट्रू फॉल्स में जाता था रीराइट करने को, तो वही चीज वापस आई। आसान है ना, ये तो बहुत पहले करते थे, ठीक है। तो मुझे तो ऐसा लगता है जो पैटर्न चेंज हुआ है बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। अब देखो आ, हमने एक फोटो क्या देखा है, एक फोटो में हमने देखा जो एक पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन था, उसमें हम लोगों ने देखा था कि जर्मेनिया का फोटो था, ठीक है, वो हिस्ट्री का हो गया। अभी ये क्या है, ये सिविक्स का है। तो जो पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस हैं इसमें क्या इंटरेस्टिंग चीज होने वाली है, इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज होने वाली कि सिर्फ हिस्ट्री और ज्योग्राफी से इसमें दिया है सैंपल पेपर में, तो हमें प्रिज्यूम करके चलेंगे कि बोर्ड्स में भी आपका हिस्ट्री और सॉरी हिस्ट्री और सिविक्स से ही आना, ज्योग्राफी नहीं। तो ये आसान हो गई ना चीजें, ये आसान हो गई हमें। तो पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन एक नई चीज आ गई हमारे लिए जो कि स्कोरिंग है। अब देखो ये क्या, which one of the following option best signify this cartoon. तो ये कार्टून आपको जो हम पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन सीरीज लाने वाले हैं बहुत ही जल्दी, मतलब एक दो दिनों में आपको नोटिफिकेशन दे दूंगा मैं उस चीज का। तो उस सीरीज के हिसाब से क्या रहेगा, उस सीरीज के हिसाब से हम सारी पिक्चर सारे कार्टून्स को डिस्कस कर लेंगे। तो उससे क्या रहेगा, उससे आपको ये ऑप्शंस बहुत आसानी से बन जाया करेंगे। ये हो गया। और क्या है नया पैटर्न देखो, फिर इसमें वापस वही आया नोट विजुअली इंपेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए, तो वो आपको उस चीज का विशेष ध्यान रखना है, जोश जोश में आके लिख नहीं देना है ये, नहीं तो पता लग रहा है ये क्वेश्चन आपको आसान दिख रहा है तो आप इसका आंसर लिख दो। फिर वैसे ही अब वन मार्क्स में एक ये फिलअप में आ जाएगा कुछ, ये भी नई चीज है, बाकी ये आसान है। तो the representation of women in Indian parliament is still low as compare to European countries because, open ended question है ये, बिकॉज क्यों, क्योंकि हमारे यहाँ पेट्रियार्कल सोसाइटी है। और भी तरह तरह के आंसर हो सकते हैं इसके। देखो आप अभी अगर आप कहेंगे ना तो हम इसके आंसर डिस्कस करेंगे एक अलग वीडियो में, ठीक है, लाइव सेशन में नहीं करते हैं, तो उसमें आपको समझ में आएगा कि ये बहुत आसान सी चीज है। जैसे इसका अगर आप क्वेश्चन देखोगे, the constitution of India provides to all individuals and communities freedom to profess, practice and propagate any religion because because India is a secular country. तो ऐसे क्या है, सीधे सीधे नंबर मिल रहे हैं पके पकाए, ठीक है। तो उस पर्सपेक्टिव से ये हो गया। अब इलेवेंथ क्वेश्चन भी हमारा उसी तरह से वन मार्क्स का है, ट्वेल्थ क्वेश्चन भी हमारा वन मार्क्स का है, थर्टीन क्वेश्चन भी एमसीक्यू में वन मार्क्स का हो गया, फोर्टीन क्वेश्चन भी जैसे देखो फिलअप में हो गया, ये एमसीक्यू में हो गया, ये एमसीक्यू में हो गया, फिर से फिर अगर हम देखें तो फिर एमसीक्यू आ गया, ये एमसीक्यू आ गया, ठीक है, एटीन्थ। अब नाइनटीन्थ क्वेश्चन जो है तो ये एक नई चीज है, क्या है ये, इसको समझाता हूं मैं आपको। देखो असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चन हो सकता है कि आप बहुत से लोग आप में से पहली बार देख रहे हैं इस क्वेश्चन को। पहली बार कैसे देख रहे हैं कि ये एक ऐसा स्टेटमेंट दे दिया, नॉट एवरी गुड और service that is product and sold need to be counted in counted to know the total production in each sector. ये आपको एक स्टेटमेंट दे दिया, सिंपल सा असर्शन दे दिया। रीजन क्या दिया इसका, इस स्टेटमेंट का रीजन समझो। The value of final goods already includes the value of intermediate good. तो अब आप इस स्टेटमेंट को पढ़ते हो तो ये क्या बता रहा है, goods and services, final goods and services की बात कर रहा है, ठीक है। और नीचे वही बताया गया है, नीचे रीजन भी ये दे रहे हैं क्योंकि ऊपर वाला statement final goods and services की बात कर रहा है। तो इस सेंस में क्या है, असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चन में आपको कैसे समझना होता है कि ऊपर वाला स्टेटमेंट और नीचे वाला स्टेटमेंट दोनों का रिलेशन और ये क्या इसका सही एक्सप्लेनेशन है या नहीं है। आपको ये कहानी समझ में आने के बाद में फिर ऑप्शन में सिर लड़ाना रहता है, क्या कि ऑप्शन ऐसे रहेंगे, both A and R are true and R is the correct explanation of A. तो आपको ऐसे देखना रहता है कि असर्शन सही है, सही लिखा है, बिल्कुल सही लिखा है, रीजन भी सही लिखा है, ठीक है। अब उसके साथ साथ में R is the correct explanation of A, और ए को अगर हमें क्वेश्चन माने और उसका आंसर अगर देखा जाए आर के फॉर्म में तो वो सही है या नहीं है, तो वो भी सही है। तो एक क्वेश्चन आपका असर्शन और रीजन बेस्ड आना है, इसमें आपको दोनों स्टेटमेंट को बहुत गहराई से पढ़ना है और स्टेटमेंट्स फिर ऑप्शन से समझना है। जैसे A is wrong but R is correct. अगर मान लो कुछ ऐसा स्टेटमेंट होता है जिसमें ए गलत है और आर सही है, तो आप क्या टिक करोगे, डी टिक कर दोगे। तो ऐसे ऑप्शंस में यहाँ पे आपको स्टेटमेंट पढ़ना है, कौन सा ऑप्शन के साथ में स्टेटमेंट जा रहा है, A is correct R is wrong, वो समझ लो। Both A and R are true, ठीक है। अगर ऐसा होता दोनों स्टेटमेंट सही लग रहा है, लेकिन आर जो है वो ए का सही एक्सप्लेनेशन नहीं लग रहा आपको, तो आपको फिर क्या करना रहेगा, ऑप्शन बी चूज करना रहेगा। तो इस तरह से असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चन, ये कुछ नई चीजें हैं, इसकी प्रैक्टिस करेंगे हम, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ठीक है। Find what is new, find what is different and start practicing that. तो हम उस चीज की प्रैक्टिस करेंगे, सारी चीजें आसानी से हो जाएंगी, ठीक। फिर आते हैं अब क्या, फिर ट्वेंटी नंबर के क्वेश्चन पे आते हैं। तो ये भी क्या है, एमसीक्यू आ गया। अब देखो इसमें क्या है कि एक इंफॉर्मेशन दे दी है और इंफॉर्मेशन पे से क्या है आपको एमसीक्यू बना के दे दिया, तो ये यहीं के यहीं सॉल्व करने वाली चीज है। इन सारी चीजों के आंसर्स हम अलग से वीडियो लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे। अभी लाइव सेशन में हम क्या करते हैं, अभी हम पैटर्न समझते हैं। तो ये पैटर्न है और पैटर्न का जो मेजर चेंजेस देखें ना, तो चैप्टर क्वेश्चन नंबर वन से अगर आप लगा के देखते हो, क्वेश्चन नंबर वन से लगा के अगर हम देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर वन से ही चला आ रहा है कि अलग अलग चीजें हैं उसमें। देखो क्या क्या आ गया, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आ गया जैसे एक, ठीक है, ऊपर वो टेबल देख लिया था हमने बुक्स के साथ में आ गया था। फिर ये इस तरह का टेबल वाला एक क्वेश्चन आ गया, ठीक है। फिर एमसीक्यू में भी कुछ कुछ आ गया था, ये पिक्चर बेस्ड चले गया, ठीक। और ये कैलकुलेट करने को आ गया फॉर्मूला, ठीक है, एमसीक्यू नई चीजें हैं, ये फिलअप में आ जाएंगे इस तरह से। तो ये जो मेजर पैटर्न चेंज हुआ है वो इन्हीं चीजों में हुआ है, मतलब जो वन मार्क्स वाला सेक्शन है वही ज्यादा चेंजेबल दिख रहा है मुझे, तो वहां पे प्रैक्टिस करना है और वो इजी स्कोरिंग एरिया है, ठीक है। तो उन चीजों को ध्यान में रखना है आपको। और अगर नीचे जाते हैं हम आगे, देखो जरा, आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कंटिन्यूसली, मैं समझ रहा हूं, लेकिन अभी हम पैटर्न डिस्कस कर लेते हैं, आपके सारे क्वेरीज में रिस्पॉन्ड कर दूंगा, ठीक है, बाद में उन चीजों को रिस्पॉन्ड कर दूंगा। अब सेक्शन बी जो है, तो कहां से 21 नंबर क्वेश्चन से चालू होगा, शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस। ये कितने हैं, पहले 11 आते थे, अब 8 आएंगे, ठीक। 21 से स्टार्ट होता है, तो देखो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, describe the role of Alluri Sitaram Raju in Andhra Pradesh during 1920s, direct question है, आंसर लिखना है, ठीक। यहाँ पे चेंज क्या हुआ है, यहाँ पे चेंज ये भी वैसे ही है, यहाँ पे चेंज जैसे ये हुआ है। अब क्वेश्चन नंबर 23 देखो, तो इसमें एक सोर्स दिया है, ठीक है, सोर्स बी दिया है और सोर्स सी दिया है, तीन सोर्स दिए हैं। और मार्क्स भी देखते चलो, इधर इधर मार्क्स भी देखते चलो, आप ऊपर ही दिए होंगे मार्क्स, हाँ ये थ्री मार्क्स दे दिए। तो तीनों सोर्स के में क्या है, क्वेश्चन पढ़ो, आ, तीनों सोर्स पे आपको डायरेक्ट क्वेश्चन है यहाँ पे। ये 23 number question, read the source given below and answer the question that follows, ठीक है। तो कैसे मार्क्स हैं, वन टू मतलब वन वन वन, तो ये तीन नंबर का क्वेश्चन जो था, मतलब हमने देखा कि क्वेश्चन नंबर 21 से 28 तीन नंबर के आने वाले हैं, उसमें क्या है, एक नंबर, एक नंबर और एक नंबर। तो अब हर सोर्स पे एक नंबर का, तो ये सोर्स पढ़ेंगे हम पूरा, ठीक। ये सोर्स पूरा पढ़ने के बाद में हम क्या करेंगे, सोर्स को पूरा पढ़िए और इसके क्वेश्चन अभी नीचे आएंगे। सोर्स बी को भी पढ़िए पूरा, सोर्स सी को भी पढ़िए, कहां से मिला और ये बुक से ही उठाया, कहीं बाहर से ऊपर से आसमान से नहीं आया, ये बुक से ही आया है। अब देखो क्या है, अभी इसके क्वेश्चन आ गए। तो सोर्स ए का question, evaluate the effectiveness of print in the transmission of idea and culture. तो जो पैराग्राफ ऊपर पढ़ा था ये वाला, इस सोर्स ए जो पढ़ा था, तो इस सोर्स ए में ही इसका आंसर छुपा हुआ है। पढ़ना है, समझना है, लाइन टीपना नहीं है वहां पे, अपने मन से भी आप क्या कर सकते हो, आंसर लिख सकते हो, सही लिखना है लेकिन, तो उस तरह से ये करना है। सोर्स ए का क्वेश्चन, सोर्स बी का भी वैसे ही है, सोर्स सी का भी वैसे ही है, और तीनों के क्वेश्चन यहाँ पे मिल गए हैं, एक दो और तीन, ठीक है, ये तीनों चीजें आ गई यहाँ पे। तो उस तरह से energy saved is energy produced, ये स्टेटमेंट दे दिया और उसको क्या करना है, आपको आंसर देना है। तो उस तरह से आंसर, ये डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया, ठीक, ये डायरेक्ट क्वेश्चन है सारे। जो ट्वेंटी एट नंबर का क्वेश्चन है वो हमारे तीन मार्क्स तक का है, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया। अब सेक्शन सी जो है हमारा, सेक्शन सी को अगर हम देखते हैं तो सेक्शन सी में क्या क्या नई चीजें हैं, तो सेक्शन सी में देखो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है पांच नंबर का, जैसा पिछले साल आता था वैसे ही है, ठीक है। इसमें नई चीज ये है एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि सोर्स बेस्ड और एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन ये नया चीज है कुछ। तो ये नया क्या है, एक्सट्रैक्ट बेस्ड में देखो क्या है, एक एक्सट्रैक्ट दे दिया है ये, ठीक है, एक अनसीन पैसेज जैसे इंग्लिश में करते हो उस तरह से दे दिया है। तो अभी एक एक्सट्रैक्ट दे दिया है, इस एक्सट्रैक्ट पे क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। इसके अगर मार्किंग स्कीम देखोगे तो मार्किंग स्कीम भी इस तरह से कि तीन क्वेश्चन दिए होंगे आपको, ये तीन क्वेश्चन दिए होंगे, वन टू और टू। तो मतलब तीनों क्वेश्चन में मार्किंग कैसी रहेगी, एक जो पहला क्वेश्चन है पूरा एक्सट्रैक्ट पढ़ो, पहला क्वेश्चन एक नंबर का है, दूसरा क्वेश्चन दो नंबर का है, तीसरा क्वेश्चन दो नंबर का है। आंसर कहां मिलेगा इसका, तो आंसर आपको बुक में नहीं मिलेगा, आंसर यही क्वेश्चन पेपर में ही है। तो ये भी पांच नंबर अगर देखा जाए तो ऑन स्पॉट करने वाली चीज है। कैसे कि आपकी अगर मतलब जिसने सोशल साइंस में कुछ नहीं पढ़ा है वो भी जाके बैठेगा और ये असर्शन वाला, ये मतलब जो एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है ये पढ़ लेगा तो उससे बन जाएगा वो, ठीक है, जैसे इंग्लिश के पेपर में होता है अनसीन पैसेज का, बस इसकी प्रैक्टिस करना है। लेकिन आपको दो तीन जो क्या कह सकते हैं पैराग्राफ्स पैसेजेस हैं, एक्सट्रैक्ट्स हैं, उन्हें पढ़ो, उनको अटेम्प्ट करने की कोशिश करो, जो हम करेंगे, ठीक है। फिर आता है ये डायरेक्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी, थर्टी वन, थर्टी टू भी डायरेक्ट क्वेश्चन है, थर्टी थ्री भी डायरेक्ट क्वेश्चन, कुछ नई चीज नहीं है। पैटर्न क्वेश्चन नंबर वन से ट्वेंटी तक के बीच में ज्यादा फ्लक्चुएट हुआ है, और फिर जो थ्री मार्क्स के क्वेश्चन है उसमें एक नई चीज आ, क्या आई है, सोर्स बेस्ड आ गई है, और जो फाइव मार्क्स के क्वेश्चन है उसमें एक एक्सट्रैक्ट बेस्ड आ गया है, ये नई चीजें आई हैं। और उसी के साथ में जैसे हम देखें तो थर्टी फोर्थ नंबर तक हमारा ये भी कंप्लीट हो गया फाइव मार्क्स वाला सेक्शन। अब थर्टी फाइव नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें कुछ चेंज हुआ है पैटर्न। देखो तीन क्वेश्चन जो है थर्टी फाइव में, जो ए के अंदर ए बी, ये जो है ये दो क्वेश्चन, ठीक है, ये दो क्वेश्चन किससे हैं, ये दो क्वेश्चन जो है, तो ये दो क्वेश्चन है हमारे हिस्ट्री से आ गए, ठीक है, दो ही क्वेश्चन, शायद मैंने स्टार्टिंग में तीन कह दिया था, तो ये दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन हिस्ट्री के आ गए। अब नीचे अगर देखा जाए तो थर्टी फाइव क्वेश्चन का थर्टी फाइव बी का जो है तो वो किसके आ गए, वो जियोग्राफी के आ गए, तो ये जियोग्राफी का क्वेश्चन आ गया। अब आपको क्या करना है, जहां पे जो दिया है कि ये on the same map outline the map map of India, locate and label any four of the following with suitable symbols, तो ये छह ऑप्शन है आपके पास, इसमें से चार करना रहेगा आपको, ये आसान हो गया, ठीक है। अब ये नोट फिर आ गया वापस विजुअली इंपेयर्ड स्टूडेंट्स के लिए, कैंडिडेट्स के लिए, तो वो आपको नहीं करना है। तो यहाँ पे अब क्या है कि चार नंबर का ये हो गया, ठीक है, और दो नंबर का हिस्ट्री का क्वेश्चन हो गया। अब देखो आप सैंपल पेपर में भी हमने जो मैप सीरीज में मैंने आपसे कहा था कि इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, ये डिस्कस किया है, the place where Indian National Congress was Congress session was held in December nineteen twenty, करा था डिस्कस मैप सीरीज में, कमेंट सेक्शन में आंसर डालो जरा जल्दी से, ठीक है। तो इसको क्या करना है आपको, इसको identify them and write their correct names, तो ये आपको मार्क्ड रहेंगे वहां पे, आपको उनको आइडेंटिफाई करके उनका नाम ही लिखना है बस कि ये सेशन जो हुआ था 1920 दिसंबर का, कौन सी जगह पे हुआ था। और दूसरा क्या है, the place where salt law was broken by Mahatma Gandhi, तो ये भी मार्क्ड होगी, ये प्लेस ए और बी मैप पे मार्क्ड होगा। उसे क्या करना है आपको, उसे टिक करना है। शायद नीचे दिया है क्या, देखते हैं हम, एक मिनट रुको। हाँ ये दिया है, देखो तो ये point A point B marked है। आपको क्या लिखना है, आपको सिर्फ आंसर लिखना रहेगा। तो इस तरह से। और बाकी जो चार जियोग्राफी के क्वेश्चन रहेंगे, तो चार जियोग्राफी के क्वेश्चन कैसे आएंगे, चार जियोग्राफी के क्वेश्चन इस तरह से आएंगे। तो आपको छह ऑप्शंस में से चार चूज करना है, चार को प्लॉट करना है। जैसे आपको पैरादीप पता है, मेजर सी पोर्ट कहाँ है, तो वहां लगा दो, ठीक है। जैसे Salim iron and steel industry हमने डिस्कस की है, वो लगा दो आप। नोएडा भी डिस्कस की है, भाखड़ा नंगल, छत्रपति, देखो भाखड़ा नंगल डैम वैसे बाहर से है, ये ये कैसे बाहर से है कि आप अगर देखोगे चैप्टर थ्री आ नहीं रहा है, वाटर रिसोर्सेज बोर्ड में नहीं आ रहा, लेकिन उसका भी आ गया है ये। तो ये छह ऑप्शन में तो इसमें से चार तो हमने करे ही करे, कलपक्कम करा है, छत्रपति शिवाजी करा है, नोएडा करा है, सलीम किया है, पैराद्वीप भी अगर नहीं किया है तो ये चार ऐसे हटा सकते हो आप। तो सारी चीजें सिलेबस स्पेसिफिक है, बाहर कुछ नहीं जाना है सिलेबस के, ठीक है। तो इस लाइव सेशन में मैंने आपको पूरा पैटर्न आपके साथ डिस्कस किया है कि क्या होने वाला है पेपर पैटर्न, ठीक है। तो पूरा पेपर पैटर्न हम डिस्कस कर चुके हैं। अब अगर आपको आंसर वाला भी वीडियोस चाहिए, ठीक है, तो मैं आप क्या करूंगा, उस पर वीडियो बना दूंगा। जैसे जो वेरी शॉर्ट आंसर है उस पर वीडियो बना देंगे, शॉर्ट आंसर है, लॉन्ग आंसर है, मैप सीरीज है, तो उस पर अलग अलग वीडियो बना के वो अपलोड कर देंगे, तो ज्यादा लेंदी नहीं होगी चीजें। तो ये बेसिकली लाइव सेशन इसीलिए लिया था, बिना नोटिस के लिया, बिना नोटिस के लाइव सेशन लिया, I am sorry for that, ठीक है। लेकिन मुझे ऐसा लगा कि पैटर्न पहले डिस्कस कर लेते हैं ताकि हमें सारी चीजें क्लियर रहे। तो वो हो गया यहाँ पे हमारा। अब हमें सिलेबस पता है, हमारा पैटर्न पता है, ठीक है। एक सीरीज का प्रॉमिस करके जा रहे हैं आपसे, कौन सी, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन सीरीज, तो वो भी बहुत जल्द हम ले आएंगे। क्लियर है? तो आज के लाइव सेशन में इतना ही। अब हम आगे अगर लगता है तो इसके आंसर्स डिस्कस कर लेंगे, आप बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। Okay, bye bye, take care, अच्छे से पढ़ते रहिए। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सर्वेस बिकम इंपॉर्टेंट। क्या है ये, जरा पिछले वीडियो से रिकॉल कीजिए। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से जो एडमिनिस्ट्रेशन होता था, ब्रिटिशर्स जो एडमिनिस्ट्रेशन करते थे, जो उनका प्रशासन था, तो उससे हमें रिकॉर्ड्स मिलते हैं। Administrative records were important for writing history. अगर आपको हिस्ट्री लिखना था तो आप उनके जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड्स होते थे, जैसे आर्चीव्स में, म्यूजियम्स में जो लेटर्स होते थे, इन सारी चीजों से हम क्या करते हैं, इन सारी चीजों को हिस्ट्री लिखने के लिए यूज करते थे। एक सोर्स ये हो गया हिस्ट्री लिखने का। मैंने फिर आपको यह भी बताया था कि हिस्ट्री लिखने के और भी सोर्स होते हैं। तो दूसरे सोर्स क्या है, दूसरे सोर्स है सर्वेस। सर्वेस कैसे सोर्स बने वो मैं आपको समझाता हूं। उससे पहले क्या समझेंगे हम, उससे पहले समझेंगे कि सर्वे होते क्या हैं। तो देखो, another another important source of writing history was surveys. और सर्वेज होते हैं recording and examining of a particular area, subject etcetera. ठीक है, तो आप क्या करते हो, जब आप किसी भी एक चीज को पूरी तरह से क्या करते हो, एनालाइज करते हो। एग्जांपल देता हूं जैसे मैं, कि आपको क्या करना है, आपको आपकी स्कूल में ये पता करना है कि कितने बच्चों को चॉकलेट पसंद है, तो आप क्या करते हो, सर्वे करते हो। आप सब, सभी लोगों से पूछते हो कि कौन सी चॉकलेट पसंद है, क्यों पसंद है, क्या पसंद है, नहीं है, वो सारी चीजें, तो वो सर्वे हो गया। तो जब आप एग्जामिन करते हो, रिकॉर्ड करते हो किसी भी चीज को, किस चीज को एग्जामिन करते हो, रिकॉर्ड करते हो, वो कुछ भी एरिया हो सकता है, किसी एरिया को आप सर्वे करके रिकॉर्ड कर रहे हो चीजें, हो सकता है आप किसी सब्जेक्ट के ऊपर काम कर रहे हो, ठीक है, किसी सब्जेक्ट मतलब यहाँ पे सोशल मैथ्स इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट नहीं, सब्जेक्ट मतलब किसी चीज के ऊपर आप काम कर रहे हो, ठीक है। तो जब आप क्या करते हो, किसी भी एक चीज को एग्जामिन करते हो, अच्छे से रिकॉर्ड करते हो, समझते हो, तो उसे सर्वे कहा जाता है, ठीक है। तो किसी भी डेटा को कलेक्ट करके रिकॉर्ड करना सर्वे हो गया। तो अभी सर्वे हमारे लिए किस तरह से हिस्ट्री का सोर्स बने, ठीक है, हमें हिस्ट्री लिखने में सर्वे से कहां से क्या मदद मिली, उस चीज को हम पढ़ने वाले हैं। तो British believe that a country had to be properly known before it could be effectively administered. मतलब कि अगर आपको किसी भी कंट्री को एडमिनिस्टर करना है, एडमिनिस्ट्रेशन समझते हैं ना, जैसे किसी भी कंट्री में आपको गवर्नमेंट चलाना है, या फिर कह सकते हैं किसी भी कंट्री में आप ब्रिटिशर्स इंडिया आ गए थे, उन्हें क्या करना था, उन्हें पूरी इंडिया के ऊपर क्या करना था, पूरी इंडिया के ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन कैरी आउट करना था, पूरी इंडिया को उन्हें अच्छी तरह से क्या करना था, कंट्रोल में रखना था अपने। तो उन्होंने बोला कि अगर इंडिया को इफेक्टिवली एडमिनिस्टर करना है आपको, एडमिनिस्ट्रेशन इफेक्टिव सेटअप करना है यहाँ पर, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके पहले आपको उस कंट्री को जानना होगा, ठीक है। तो ये वही चीज बताई गई है कि British believe that a country had to be properly known before, मतलब पहले उस कंट्री को जानो आप। अब उस कंट्री को जानोगे कैसे, जब तक उसमें घूमोगे फिरोगे नहीं, जब तक उसके बारे में आपको जानकारी नहीं होगी। जैसे आप एक नई सिटी में जाते हो तो नई सिटी में अगर आपको घूम मतलब आप घूमना जाओ, इसके लिए क्या होगा, आप उस सिटी के बारे में सारी चीजें जान पाओ। और जानोगे कैसे, जब तक घूमोगे नहीं। घूमना मतलब जगह जगह जाके देखना, विजिट करना। तो वही यहाँ पे इन्होंने किया कि ब्रिटिशर्स ने बोला अगर देश को समझना है तो देश को हमें क्या करना होगा, जानना होगा अच्छे से। तो therefore detailed surveys were being carried out. तो इसी चीज के लिए क्या करते थे वो लोग, सर्वे, जगह जगह डिटेल्ड सर्वे होते थे हर चीज के। माउंट एवरेस्ट भी ब्रिटिशर्स ने डिस्कवर किया है, मतलब हमें नहीं पता था कि हाईएस्ट पीक कौन सी है वर्ल्ड में, लेकिन उन्होंने देखा कि पहाड़ ऊंचा है, चलो उसकी वो करते हैं क्या, इसको मतलब एक तरह से आ, सर्वे किया जाए कितनी हाइट है, दूसरे माउंटेन जो उन्हें पता था उससे कंपेयर करा उन्होंने, तो वही सारी चीजें रहती हैं। तो इस सेंस में क्या है कि अब हमें हिस्ट्री लिखने में सर्वे से कैसे मदद मिली, तो माउंट एवरेस्ट की हाइट क्या है, एक तरह से एक जियोग्राफिकल फैक्ट है और उसी के साथ साथ उसकी एक हिस्ट्री है। तो अब जब ये सर्वेज हुए तो इन सर्वेज से हमने जानकारी जानी। इन सर्वे के बाद में जैसे सर्वे क्या होते थे, रेवेन्यू सर्वे होते थे, पैसा कलेक्ट करने के लिए वो सर्वे करते थे, तो हमें पता लगता था कि हमारे लोगों के पास कितनी जमीन है, कहाँ है। Surveys to know topography, soil quality, ठीक है। टोपोग्राफी क्या होता है, मतलब एक टोपोग्राफी एक तरह से ऐसे समझो आप कि जो जमीन है तो जमीन के ऊपर कैसे स्ट्रक्चर है, वहां पे प्लेन्स हैं, माउंटेन्स हैं, प्लेट्यूज हैं, क्या है, ठीक है, रिवर्स है नहीं है, फॉरेस्ट कितना है, तो वो टोपोग्राफी जमीन के ऊपर का जो टॉप स्ट्रक्चर होता है वो, तो वो टोपोग्राफी के लिए सर्वे होता है। तो हमें पता लगा कि अच्छा हमारे यहाँ इतने इतने माउंटेन्स हैं, इतने फॉरेस्ट हैं, तो वही सारी चीजें हम हिस्ट्री में लिखते चले गए। फ्लोरा फौना, इन सारी चीजों, फ्लोरा यानी क्या होता है, पेड़ पौधे, फौना यानी जानवर, इनके ऊपर सर्वे होते थे, कितने जानवर है, क्या है नहीं है। तो उससे क्या होता है, ये सारी चीजें सर्वे से हमें डेटा मिला और उस डेटा से हमने हिस्ट्री लिखी। तो the local history and the local history and The cropping pattern were carried out. तो इन सारी चीजों को लेके क्या होता था, डिटेल्ड सर्वे होते थे। अब इसके साथ साथ में क्या है, सेंसस ऑपरेशन भी स्टार्ट हो गया इंडिया में। सेंसस ऑपरेशन जो हुआ तो census began to held after every 10 year. तो हर 10 साल में क्या होता है, सेंसस होता है। जैसे आप लोग अभी पढ़ोगे ज्योग्राफी में, आपका जो लास्ट चैप्टर है पॉपुलेशन, तो उसमें आप और चीजें पढ़ोगे। सेंसस में क्या होता है, सेंसस में 10 साल के, हर 10 साल के इंटरवल, इंटरवल के बाद में, 10 साल के इंटरवल के बाद में मतलब कब, जैसे 2001 में सेंसस हुआ, फिर 2011 में हुआ, अब कब होगा, 2021 में होगा। तो 10 साल के टाइम पीरियड पे जोड़ा जाता है कि कितने हमारे यहाँ लोगों की जनसंख्या बढ़ी है, ठीक है। तो एक तरह से हम लोगों की जो काउंटिंग होती है ना, पॉपुलेशन, उसे सेंसस में किया जाता है। तो census operation begin to held after every 10 year. क्या है सेंसस, समझा दिया मैंने आपको। फिर अगर हम देखते हैं तो सेंसस ऑपरेशन से हमें क्या और जानने को मिलता है, तो census operation produced record of the people such as number, caste, religion and occupation. तो जब अब जनगणना होती है, सेंसस को क्या कहते हैं, जनगणना। जन जो होते हैं, जन यानी लोग, और गणना मतलब उनकी गिनती करना। तो जब लोगों की गिनती करते हैं आप, तो आपको क्या पता चलता है, सेंसस ऑपरेशन से आपको पता चलता है कि कितने लोग हैं, ठीक है। पीपल सच एज नंबर पता चलते हैं उनके, कास्ट। अब आप जब, जैसे आपके घर में पता नहीं, आप लोगों ने अगर ध्यान दिया हो तो कभी सेंसस वाले आएंगे ना, अभी तो शायद आपने ध्यान नहीं दिया होगा, 2011 में छोटे छोटे थे आप, ठीक है। अब 2021 के आसपास या फिर आके भी चले गए होंगे, तो पूरा 10 साल का काम, पूरे देश का डेटा कलेक्ट करना टाइम लगता है ना। तो जब वो आते हैं तो घर में पूछते हैं कि कितने बच्चे हैं, कौन सी क्लास में कौन सा बच्चा है, ठीक है, कास्ट कौन सी आपकी, रिलीजन कौन सा है आपका। तो वो सारी चीजों से हमें क्या पता चलता है कितने लोग हैं हमारे देश में, किस कास्ट के हैं, किस रिलीजन के हैं, क्या काम करते हैं। तो सारी देश के बारे में पूरी जानकारी आपको सेंसस के ऑपरेशन से मिल जाती है, ठीक है। ये ऑपरेशन मतलब डॉक्टर वाला नहीं होता है, सेंसस ऑपरेशन मतलब सर्वे करना एक तरह से, क्लियर। फिर there were many other surveys too, और इसी के साथ साथ में क्या है कि दूसरे भी बहुत तरह के सर्वेज होते थे। कैसे सर्वेज होते थे, तो बोटानिकल, बोटानिकल सर्वे क्या होता है, बोटानिकल सर्वे मतलब बोटानी यानी पेड़ पौधों से जुड़ी हुई जो स्टडी होती है, तो बोटानिकल सर्वे। जूलॉजिकल जानवरों से जुड़ी जो स्टडी होती है। आर्कियोलॉजिकल मतलब हिस्ट्री और जो पूरे पुराने मॉन्यूमेंट्स वगैरह वो उससे जुड़ी। एंथ्रोपोलॉजी मतलब वही एंशिएंट कल्चर, एंशिएंट ह्यूमनॉइड्स वगैरह जो पुराने समय की, तो आर्कियोलॉजी और एंथ्रोपोलॉजी लगभग लगभग सेम है, डिफरेंशिएशन होता है, दोनों अलग अलग चीज होती है, लेकिन अभी के लिए समझ लो आप। तो इन सारे सब्जेक्ट्स पे भी सर्वेज होना स्टार्ट हो गए। फॉरेस्ट सर्वेज होते तो जंगलों में कितना क्या है ये सारी पता, ये सारी चीजें पता लगने लगी। तो इस तरह से variety of surveys were being conducted in India during the colonial time period. Colonial time period के बाद में भी होता था। और इस इन सर्वेज से एडवांटेज क्या था, इन सर्वेज का एडवांटेज ये था, देखो जैसे ये survey surveys being carried out during the colonial period, तो इन सर्वेज के थ्रू क्या किया जाता था, इन सर्वेज के थ्रू हमें डेटा मिलता था और उस डेटा को हम कहां लिखते थे, हिस्ट्री लिखने में मदद मिलती थी उस डेटा से हमें। तो मैंने आपको दो फैक्टर बता दिए कि हाउ डू वी नो, मतलब how do we know about the history of 250 year अगो, तो हमें 250 साल पुरानी हिस्ट्री ऐसे पता चलती है कि एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन प्रोड्यूसेस रिकॉर्ड्स, पहला पॉइंट मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम जो था वहां से रिकॉर्ड्स मिलते हैं। दूसरा पॉइंट जो सर्वेस कंडक्ट किए जाते थे उनसे भी हमें आइडिया मिलता था। और भी कहीं से हमें जानकारी मिलती थी क्या? जी हाँ, देखो ये तो अभी तक आपने देखा कि अभी तक हिस्ट्री किसके सोर्स से मिल रही है हमें, ब्रिटिशर्स के सोर्स से। सर्वे भी ब्रिटिशर्स करवाते थे, एडमिनिस्ट्रेशन भी ब्रिटिशर्स ही करते थे। तो अभी हमें ब्रिटिश सोर्स मिला है, लेकिन इंडियंस का पर्सपेक्टिव तो भूल गए हम। तो अब यहां पे अगला जो टॉपिक होगा हमारा, ठीक है, क्या होने लगा, what official records do not tell us. तो अब उस टॉपिक में हम यही सारी चीजें पढ़ेंगे कि ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में, ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में कुछ कमी थी, तो वो क्या कमी थी और दूसरे सोर्स ऑफ हिस्ट्री क्या थे। तो इन सारी चीजों को हम नेक्स्ट वीडियो में समझने वाले हैं। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains डॉट कॉम पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what official records do not tell. देखिए पिछले वीडियो तक हमने आपको क्या बताया है, पिछले वीडियो तक हमने बताया है कि किस तरह से जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स होते थे एडमिनिस्ट्रेशन के, सर्वेस के, उन सारी चीजों से हमें हिस्ट्री लिखने में मदद मिलती है। उन रिकॉर्ड्स पे काम करके हमने क्या सीखा, उन रिकॉर्ड्स पे काम करके हमने सीखा अच्छा उस समय पे ऐसा ऐसा हुआ था तो हिस्ट्री को ऐसा ऐसे लिख दी गई। लेकिन अब एक सवाल ये आता कि ऑफिशियल रिकॉर्ड से जब हम हिस्ट्री लिखते थे तो कुछ चीजें छूट जाती थी। कैसे छूट जाती थी, क्या छूट जाता था, वही सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। और यही आपको हेडिंग आपकी बुक में भी दी है। तो बेसिकली इस हेडिंग का मतलब क्या है वो मैं आपको समझा देता हूं कि हम ऑफिशियल रिकॉर्ड्स से एडमिनिस्ट्रेशन और सर्वेस, जैसे ये ऑफिशियल रिकॉर्ड्स हैं, तो इन रिकॉर्ड्स से क्या करते हैं, हिस्ट्री लिखते जरूर थे, लेकिन इन रिकॉर्ड्स में हमें हिस्ट्री का पूरा पर्सपेक्टिव नहीं मिलता था। एक पर्सपेक्टिव हिस्ट्री का छुप जाता है ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में। तो वो जो छुप जाता था वो क्या छुपता था, ठीक है, what official records do not tell us, तो क्या नहीं बताते थे और कहां से और देखने की जरूरत है हिस्ट्री को, कहां से और सीखने की जरूरत है हिस्ट्री को। अगर, अगर आप हिस्ट्री लिखते हैं तो आपको उन चीजों पे भी ध्यान दिया जाना चाहिए, ठीक है। तो वही चीजें हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में। अब हेडिंग को आप समझ ही गए होंगे, अंडरस्टैंड द हेडिंग। तो हेडिंग वही बता रही है कि ऑफिशियल रिकॉर्ड्स क्या हमें नहीं बताते हैं। तो history written according to the perspective of, of the British government. तो जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उन्होंने अपने पर्सपेक्टिव से हिस्ट्री लिख दी। कैसे कि ब्रिटिश गवर्नमेंट यहां रूल कर रही थी, वो एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे थे, वही सर्विस कंडक्ट करवाते थे। तो उन्होंने क्या करा कि उनका जो सोचना था, उनको जो दिखती थी चीजें अपने फायदे की या फिर अपने पर्सपेक्टिव से, जैसे हमने देखा जेम्स मिल ने जो हिस्ट्री लिखी थी, तो जेम्स मिल ने हिस्ट्री लिखते समय क्या रखा, उन्होंने इस तरह से हिस्ट्री लिखी कि वो ये बताना चाहते थे कि इंडियंस जो हैं, तो इंडियंस क्या है, बहुत प्रिमिटिव है, पिछड़े हैं और कॉलोनियल रूल जरूरी है उनके डेवलपमेंट के लिए, तो उन्होंने अपना पर्सपेक्टिव रखा। तो वैसे ही क्या होता है कि हिस्ट्री जब लिखी जाती है तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपने पर्सपेक्टिव से लिख दी, ठीक है।
तो एब्सेंस ऑफ इंडियन पर्सपेक्टिव, लेकिन यहाँ पे इंडियन का और इंडियंस का जो पर्सपेक्टिव था वो तो रह गया ना। इंडियंस क्या सोचते थे, उनकी क्या दशा थी हिस्ट्री लिखते समय, उनकी क्या पोजीशन थी, आपने वो तो छोड़ दिया यहाँ पे। तो उस सेंस में क्या है कि इंडियन पर्सपेक्टिव छूटा। क्यों छूटा? क्योंकि ब्रिटिशर्स ने हिस्ट्री लिखी और उन्होंने अपने पर्सपेक्टिव से हिस्ट्री, उनका क्या सोचने का नजरिया था, पर्सपेक्टिव मतलब आपका देखने का चीजों का नजरिया, तो उन्होंने अपने पर्सपेक्टिव से लिख दी, इंडियन पर्सपेक्टिव छूट गया। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, इसीलिए हम इस चीज को मतलब लिखते हैं या फिर पढ़ते हैं कि जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स होते हैं they provide us the biased history, ठीक है। ऑफिशियल रिकॉर्ड्स हमें एक तरफा हिस्ट्री देती है, दूसरा पर्सपेक्टिव तो उन्होंने छोड़ ही दिया। तो official records tell us what the officers thought, officers को क्या लगता था अच्छा, उन्होंने वह लिखा उनकी हिस्ट्री में। ऑफिशियल रिकॉर्ड्स की जो हिस्ट्री है, मतलब वो हिस्ट्री जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स के बेसिस पर लिखी गई है, उसमें आ, सिर्फ ऑफिसर्स के ही पर्सपेक्टिव देखने को मिलते हैं। What they were interested in, उन्हें जिस चीज में इंटरेस्ट था वो वही चीज लिखेंगे हिस्ट्री में। And what they wished to preserve for the posterity. ये पॉस्टेरिटी क्या होता है? पॉस्टेरिटी मतलब फ्यूचर जनरेशन, जो आने वाली पीढ़ियां हैं। तो उन्होंने यही सारी चीजें हिस्ट्री में लिखी जो वो चाहते थे, what they wish to preserve for the posterity, what they wish to preserve for the future generation, कि उन्होंने सोच लिया था कि हाँ फ्यूचर जनरेशन को हमें ये बताना है कि ब्रिटिशर्स बहुत अच्छे थे, तो कहीं कहीं पे उन्होंने हिस्ट्री में ऐसी चीजें लिखी होगी कि ब्रिटिशर्स बहुत अच्छे थे। आगे समझ में? अभी भी जैसे आप लोग अब एट्थ क्लास में पढ़ते हैं, अभी आपने इतनी हिस्ट्री पढ़ी नहीं है, तो अधिकतर टीचर्स भी क्या बता देते हैं कि ब्रिटिशर्स बुरे नहीं थे, या फिर मतलब दिखती बात है, कोई भी टीचर ऐसा नहीं बोलेगा बहुत अच्छे थे, लेकिन वो एक पॉइंट ये बताते हैं ना कि ब्रिटिशर्स के आने से इंडिया में डेवलपमेंट भी हुआ था। माना कि ब्रिटिशर्स बुरे थे लेकिन उन्होंने डेवलपमेंट किया था, रेलवेज आया, एजुकेशन सिस्टम आया, तो वो चीज अच्छी नहीं है, लेकिन वो ब्रिटिशर्स ने वैसे लिख दी कि we have provided the development in India, तो हमने रेलवेज लाए, लेकिन रेलवेज तो उन्होंने उनके ही प्रॉफिट के लिए लाए थे ना, उनके प्रॉफिट के लिए कैसे कि उन्हें गुड्स इधर से उधर ले जाना था, तो उन्होंने इंडियंस के लिए थोड़ी ना लाए। अब वो भाग के गए तो ऐसा तो नहीं कि रेल की पटरी उठा उठा के ले जाएंगे अपने साथ में। तो वह चीज है कि उन्होंने अच्छा भी किया अगर कुछ, तो वो उन्होंने उनके लिए किया था और उसको ऐसे डिपिक्ट करे जैसे इंडिया के लिए। एजुकेशन सिस्टम लाए उन्होंने अच्छा, तो एजुकेशन सिस्टम उन्होंने इंडियंस के लिए नहीं लाए थे, उन्हें एजुकेशन सिस्टम इसलिए लाए थे ताकि इंडिया में कुछ लोग पढ़ लें और उन्हें हम अपने यहाँ काम पे रख लें, इंग्लिश स्पीकिंग इंडियंस मिल जाए हमें बस। तो ये पर्सपेक्टिव होता है, आया समझ में? लेकिन अब उन्होंने हिस्ट्री क्योंकि ब्रिटिशर्स ने लिख के चलेगा तो उस चीज को अच्छा बता दिया जाता है। तो मैं तो इस चीज के अगेंस्ट में हूं बिल्कुल, एंड वेमेंटली आई अपोज दिस कि ये गलत था, तो हमें वैसे पढ़ना भी नहीं चाहिए, हमें अपना पर्सपेक्टिव रखना चाहिए कि इंडियंस ने कितना सफर किया ब्रिटिश टाइम पीरियड में। चलो टॉपिक से काफी बाहर निकल गए थे हम, लेकिन वापस आते हैं। तो ऑफिशियल रिकॉर्ड जो होते थे, official record tells us what the officers thought, ठीक है, what they wish, what they were interested in and what they wish to preserve for posterity. Reality may be different. तो जो रियलिटी की बात की जा रही थी वो रियलिटी क्या हो सकती है, डिफरेंट हो सकती है। किस कंटेक्स्ट में डिफरेंट हो सकती है? रियलिटी डिफरेंट हो सकती है जो हिस्ट्री ब्रिटिशर्स ने लिखी है उससे, ठीक। Therefore history must be looked from other perspective also. History को एक अलग पर्सपेक्टिव से भी देखने की जरूरत है। सवाल ये आता है कैसे देखोगे, कौन सा चश्मे से देखोगे, तो वो हम आपको बताते हैं। तो हिस्ट्री लिखते समय या फिर जो आपकी ब्रॉड हेडिंग थी how do we know, तो हमें एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड से पता चलता है, सर्वे से पता चलता है, और ये भी लिखो फिर आंसर में कि diaries of the people, Indians, जो इंडियंस थे उनकी डायरीज से हमें पता लगता है कि अच्छा क्या हो रहा था उस समय पे। Accounts accounts of pilgrims and travellers, तो जो हमारे यहाँ तीर्थ यात्री आते थे, ठीक है, या फिर हमारे यहाँ कोई ट्रैवलर्स आते थे, जैसे चाइनीज ट्रैवलर फायान के बारे में पढ़ा है आपने, सेवंथ क्लास में पढ़ा था, तो उनकी बुक्स से उनसे सीखो। क्यों? क्योंकि वो एक न्यूट्रल अकाउंट देके जाएंगे, उन्होंने क्या लिखा है और ब्रिटिशर्स ने क्या लिखा, दोनों चीजों में फर्क होगी। तो accounts of the pilgrims and travellers, autobiographies of important personality, जैसे आप ऑटोबायोग्राफीज पढ़ोगे इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज की, ठीक है, महात्मा गांधी की और सबकी, जब ऑटोबायोग्राफी पढ़ोगे तो आपको एक अलग पर्सपेक्टिव मिलेगा इंडिया का, इंडियन पर्सपेक्टिव मिलेगा ना। Autobiography of important personalities, ideas of leaders, leaders ने न्यूज़पेपर्स में, लेटर्स में अपने आइडियाज को एक्सप्रेस किया, उन आइडियाज को पढ़िए। लीडर्स एंड रिफॉर्मर्स, जो रिफॉर्म की बात करते थे, जैसे जो समाज में बदलाव लाने की, राजा राम मोहन रॉय। तो इन सारे इन सारे लोगों के जब आप क्या पढ़ते हो, इन सारे लोगों की ऑटोबायोग्राफीज पढ़ते हो, इनके आइडियाज पढ़ते हो, तो आपको एक और पर्सपेक्टिव मिलता है, समझ में आता है कि अच्छा इंडियन हिस्ट्री ऐसी थी, हिस्ट्री में उस टाइम पे ऐसी चीजें हो रही थी, आया समझ में? तो यही सारी चीजें रहती है। पोएट्स एंड नोवेलिस्ट, तो पोएट्स जो थे, नोवेलिस्ट जो थे, उनके काम पढ़ो तो आपको समझ में आएगा कि अच्छा इंडियंस का क्या सोचना था। हमने हिस्ट्री को लिख दिया सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड से और सर्वेस के बेसिस पे, तो हमने एक पर्सपेक्टिव खो दिया, एक पर्सपेक्टिव तो हमने देखा ही नहीं है। तो ये सारे सोर्सेज भी इंपॉर्टेंट होते हैं हिस्ट्री लिखने के लिए, और इससे हमें दूसरा पर्सपेक्टिव भी मिलता है। तो what official records do not tell us, they lack the Indian perspective while writing, ठीक है। तो जब ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में हिस्ट्री लिखी गई है तो Indian perspective was not included in that, और इंडियन पर्सपेक्टिव आपको इन सारी जगह से मिल जाएगा। Yet the history lacks the perspective of peasants, workers and tribals, getting to know their life was a more difficult task. अब मान लो हमने इंडियन पर्सपेक्टिव भी देखा ना, तो देखो दो चीजें हैं, ये है दो पर्सपेक्टिव, हमने ब्रिटिश पर्सपेक्टिव पूरा देख लिया, ठीक, ब्रिटिश पर्सपेक्टिव पूरा देख लिया, और ये दूसरा पर्सपेक्टिव इंडियन था, तो इंडियन पर्सपेक्टिव भी हमने आधा ही देखा है। क्यों? क्योंकि आधा जो पर्सपेक्टिव रह गया इंडियन पर्सपेक्टिव, वो कौन सा है? वो है पीजेंट्स, वर्कर्स, ट्राइबल्स, इन लोगों का। अब इनके बारे में तो हमें पता भी नहीं चल पाया, इन लोगों ने तो अपने आइडियाज को अपनी बुक्स में, अपनी ऑटोबायोग्राफीज में, अपने न्यूज़पेपर्स में लिख दिया, लेकिन ये लोग तो अनएजुकेटेड थे ना, तो इन लोगों के बारे में तो हमें और भी कम पता है। ठीक, यहाँ पे जैसे लिखा है getting to know their life was a more difficult task. क्यों? क्योंकि कोई रिटर्न मटेरियल नहीं है, सोर्सेज नहीं है, तो इनके बारे में कैसे पता चलेगा हमें? तो वही सारी चीजें हमारी बुक में डिस्कस करी हमने, वही ये जो पूरा एट्थ क्लास का बुक पढ़ोगे ना आप, तो इसमें आपको सारी चीजें मिलेगी, इंडियन पर्सपेक्टिव भी मिलेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड्स के बारे में भी से भी चीजें मिलेगी, सर्वे से भी मिलेगी, और जो पीजेंट्स और इनका पर्सपेक्टिव था इसे भी इंक्लूड किया गया। तो एट्थ की हिस्ट्री काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है इस सेंस में आपको, मतलब मुझे पता है कि आपको सिक्स्थ क्लास और सेवन्थ क्लास में हिस्ट्री में मजा नहीं आया था क्योंकि मैंने नहीं पढ़ाया, ठीक है, वो भी है। और दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज ये भी रहेगी आपको कि एट्थ की हिस्ट्री रिलेटेबल है बहुत, आपको ऐसा लगेगा कि हाँ ये मॉडर्न टाइम की हिस्ट्री है ना, तो आपको पढ़ने में मजा आएगा। I am sure about that. ठीक है, तो हम ये सारा सब कुछ पढ़ेंगे। इसी के साथ में हमारा चैप्टर जो है तो वो थ्योरी पार्ट पर कंप्लीट होता है। एक वीडियो और बनाएंगे हम जिसमें हम क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे, तो हमारा चैप्टर फिर कॉम्प्रिहेंसिव तरह से कंप्लीट हो जाएगा। मतलब हमने आपको चैप्टर के टॉपिक, सब टॉपिक सारी चीजें पढ़ा दी और क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इस चैप्टर से वो भी पढ़ा देंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में उससे पढ़ने के बाद में चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। बाकी थ्योरी पार्ट पर यहाँ पे कंप्लीट होता है चैप्टर। आपको किसी प्रकार के डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं आप। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के साथ। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस को। किस चैप्टर से? तो वही चैप्टर जो हमने लास्ट वीडियो में कंप्लीट किया था। पिछले वीडियो में हम लोगों ने class 8 history का chapter how when and where, इस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पर कंप्लीट कर चुके हैं। मतलब मैंने आपको सारे टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ समझा चुका हूं। अब मैंने मेरा काम कर लिया है, आपका काम यहां से स्टार्ट होता है। क्या करना है आपको? आपको क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन के आंसर्स देना है। कैसे दोगे? तो अपने ही मन में रिकॉल करना। अब हम डिस्कस करेंगे कि क्या क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जा सकते हैं। पूरा चैप्टर पढ़ लिया हमने, अब हम देखेंगे कि इस चैप्टर से क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं और उन क्वेश्चंस के आंसर्स आपको अपने मन में रिकॉल करना है कि अच्छा इस क्वेश्चन का ये आंसर होगा, हमने पढ़ा है ना क्योंकि। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले डिफाइन टाइप में या फिर वन मार्क्स में एक्सप्लेन के टाइप में क्वेश्चंस क्या आ सकते हैं। जेम्स मिल पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि define James Mill, who was James Mill. तो James Mill was a Scottish economist and a political philosopher who divided Indian history into three periods. तो वो सारी चीजें आपको करना है। तो जेम्स मिल के ऊपर अगर क्वेश्चन आता है, आर्चिव्स क्या होते हैं, तो आर्चिव्स के ऊपर क्वेश्चन अगर आता है तो क्या होता है, रिकॉल करो जल्दी से कि special special rooms which were meant to record the क्या, meant to record the documents, जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते थे, जो लेटर्स वगैरह होते थे, तो वो जहां पे प्रिजर्व किया जाते हैं, रिकॉर्ड किए जाते हैं। आर्चिव्स। सर्वेस क्या होते हैं, कॉलोनियल क्या होता है, कॉलोनाइजेशन समझाया था एक स्पेसिफिक वीडियो में। तो इस तरह से वन मार्क्स में कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, डिफाइन टाइप में कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इस चैप्टर से। I hope आपको बन गया है ये कि जेम्स मिल, आर्चिव्स क्या है, सर्वेस क्या होते हैं और कॉलोनियल क्या होता है। क्लियर है? तो ये वन मार्क्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू जो है, तो अगर आप इस क्वेश्चन को समझो आप, तो in history which dates are to be recorded depends upon the one who records the history, explain the statement. अब देखो ये ट्विस्टेड क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है, मैंने जानबूझ के ट्विस्ट करके डाला क्वेश्चन। क्यों? क्योंकि एट्थ क्लास में अभी से प्रैक्टिस करते चलो, तब जाके नाइन्थ क्लास में जब ट्विस्टेड क्वेश्चंस आएंगे तो डर नहीं लगेगा। बॉर्नवीटा वाला वो ऐड देखा है तुमने कि तैयारी जीत की, जिसमें वो अपने से बड़े, अ, कह, कह सकते हैं कंपटीटर से लड़ रही होती है, लड़की बॉक्सिंग कर रही होती है, ताकि क्या हो, ताकि कल को जब आपको रियल कंपटीशन में उतरना हो तो आपको सारी चीजें नॉर्मल लगे। तो वही चीज यहाँ पे कर रहे हैं हम, क्या कि ट्विस्टेड क्वेश्चन की प्रैक्टिस अभी से करते हैं, ताकि क्या हो कि कल को जब नाइन्थ क्लास में ट्विस्टेड क्वेश्चन आएंगे तो टफ ना लगे। चलो अभी स्टेटमेंट समझो क्या है। स्टेटमेंट क्या है कि in history which dates are to be recorded depends upon the one who records the history. तो इसमें हमने आपको बताया था कि पर्सपेक्टिव टू पर्सपेक्टिव टू पर्सपेक्टिव क्या होती है, डेट्स वेरी हो जाती है, हिस्ट्री रिकॉर्ड करने का कंसेप्ट वेरी हो जाता है। जैसे कि अगर हिस्ट्री रिकॉर्ड कौन कर रहा है, ब्रिटिशर्स कर रहे हैं, तो उस समय पे हिस्ट्री में डेट्स इंपॉर्टेंट हो जाएगी, ठीक है। कौन सी डेट्स? गवर्नर जनरल वाली जैसे हमने डिस्कस की थी। लेकिन वही हिस्ट्री अगर इंडियंस रिकॉर्ड करेंगे तो डेट्स बदल जाएगी। तो ये उसी स्टेटमेंट को आपको एक्सप्लेन करना है, तो इसमें आपको वही सारी चीजें लिखना है कि in history dates, dates depend on the focus of study. आप किस चीज को फोकस करके पढ़ रहे हो। आप इंडियन नेशनल मूवमेंट पढ़ोगे आपकी हिस्ट्री अलग रहेगी, अमेरिकन नेशनल मूवमेंट पढ़ोगे तो आपकी हिस्ट्री, आपकी डेट्स अलग रहेगी। तो वही चीज यहाँ पे बताई गई है। Who was James Mill, ये question important. Who was James Mill? James Mill explain his periodization of history. उन्होंने जो हिस्ट्री को पीरियडाइज करा है तो वो किस तरह से करा है, उनका क्लासिफिकेशन बताना है आपको, तो एक क्वेश्चन वो बन जाएगा इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो who was James Mill, explain his periodization of history, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उनकी बुक कौन सी थी, वन मार्क में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जो मैंने शायद आपसे कमेंट सेक्शन में पूछा भी था, जिन्होंने उस वीडियो में नहीं कमेंट सेक्शन में लिखा था तो अब लिख दो, ठीक है। क्वेश्चन पूछ लिया मैंने आपसे। What was the name of book written by James Mill, ठीक। फिर आते हैं what was the limitation of the periodization offered by James Mill. तो James Mill offered the periodization of Indian history, ठीक है, नो डाउट उन्होंने किस तरह से पीरियडाइज किया था, हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। तो जो पीरियडाइज, पीरियडाइजेशन जेम्स मिल ने ऑफर किया था, ठीक है, the periodization which James Mill offered had some inherent limitation या फिर डिसएडवांटेजेस। तो उस पीरियडाइजेशन की क्या लिमिटेशन थी, क्या डिसएडवांटेजेस हैं उस पीरियडाइजेशन के, वो आपको बताना है। हिंट में दे दूं, variety of faith existed simultaneously, इस पॉइंट को हमने डिस्कस किया था इस आंसर में। ध्यान आया कुछ? क्यों? क्योंकि उन्होंने सिर्फ रिलीजन के पर्सपेक्टिव से हिस्ट्री को पीरियडाइज कर दिया, उन्होंने दूसरे रिलीजन के लोग जो उस समय पे एग्जिस्ट करते थे उनको क्या दिया, उनको तवज्जो नहीं दी। तो उस सेंस में क्या, उस सेंस में उनकी उन्होंने जिस तरह से पीरियडाइज किया हिस्ट्री को, उसमें क्या है, उसमें लिमिटेशन थी। तो उस सेंस में आपको अगर क्वेश्चन बनता है तो इस पर हमने एक अलग वीडियो ही बनाया है कि what was the limitation in the periodization of periodization of James Mill, ठीक है। तो जेम्स मिल ने जो पीरियडाइजेशन किया इंडियन हिस्ट्री का, उसमें क्या लिमिटेशन थी, वो हो गया। Explain the process of colonization, explain the process of colonization, या फिर वन मार्क्स में कॉलोनियल क्या होता है, कॉलोनाइजेशन क्या होता है डिफाइन करो, तो वो पूरा the subjugate the subjugation of one country by another, ध्यान आया, ये स्टेटमेंट हमने डेफिनेशन के साथ पढ़ा था। तो पूरी प्रोसेस भी बताना है कि कैसे How India became a colonial country, तो ब्रिटिशर्स आए, उन्होंने फिर वहां के जो लोकल रूलर्स थे, लोकल नवाब्स थे, उन्हें हराया, टेरिटरी कैप्चर कर ली, वो सारी चीजें आपको। फिर सब्जुगेशन स्टार्ट किया लोकल पीपल का, यहाँ के कल्चर के ऊपर उन्होंने डोमिनेट करना स्टार्ट कर दिया। वो पूरी प्रोसेस जो है कॉलोनाइजेशन की है। तो कॉलोनाइजेशन और कॉलोनाइजेशन से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आता है तो आपसे बनना चाहिए, ठीक है, ये हो गया। अब देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो चैप्टर का अगला पार्ट था जिसपे से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, What are various sources used to write the history? What are the various sources used to write history? तो उसमें आपको देखो ये तीन पॉइंट्स आपको पॉइंट बना के आंसर भी लिख सकते हो आप, कि अगर बड़ा क्वेश्चन आ गया, मान लो पांच नंबर में आ गया क्या कि what are the various what are the various sources used to write the history, कौन कौन से सोर्सेज हैं? एडमिनिस्ट्रेशन प्रोड्यूसर्स रिकॉर्ड्स वाला पॉइंट पढ़ा था हमने, तो वो लिख दिया आपने एक एडमिनिस्ट्रेशन प्रोड्यूसर्स रिकॉर्ड्स, और ये पॉइंट लिखने के बाद एक्सप्लेन कर दिया। फिर सर्वेज लिख दिया, इसको सर्वेज लिखने के बाद में एक्सप्लेन कर दिया। फिर diaries of the people, accounts of pilgrims, autobiographies, ये सारी चीजें लिख दी। तो इस तरह से आपने लिख दिया कि these are the major sources of history, ठीक है, या फिर these are the major sources from where we get to know about history. ये इन जनरल अगर पांच नंबर में क्वेश्चन ऐसा आता है, कैसा question, what are the various sources used to write the history, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो। वहीं पे अगर हम बात करें कि क्वेश्चन कैसा आता है, वहीं पे अगर हम बात करें कि क्वेश्चन और ज्यादा बोल सकते हैं नैरो क्वेश्चन आता है कि administration produces records to write the history, explain how. तो अब आपको यहां पे सिर्फ जो हमने एक वीडियो में डिस्कस किया है कि एडमिनिस्ट्रेशन जो होता था उससे रिकॉर्ड्स मिलते हैं हमें हिस्ट्री लिखने के लिए, तो फिर सारी चीजें लिखो आप कि जो भी इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स होती थी, जैसे कलेक्टरेट हो गया, ठीक है, ऑफिसर्स जो होते थे रेवेन्यू ऑफिसर्स के, तो वहां पे क्या होता था, चीजों को रिकॉर्ड किया जाता था, लेटर्स मेमोज वगैरह को रिकॉर्ड किया जाता था, आर्चीव्स म्यूजियम्स वगैरह में रिकॉर्ड किया जाता था। तो ये administration produces records to write the history का पॉइंट का आंसर आपको ऐसे लिखना है। फिर अगर वहीं पे पूछ लेते हैं surveys were one of the important source of history, तो अब आपको यहाँ पे सर्वे के पर्सपेक्टिव से लिखना है। तो सेंसस ऑपरेशन, अच्छा एक चीज हमने छोड़ दी यहाँ पे, क्या सेंसस भी डिफाइन टाइप में आ सकता है कि सेंसस क्या होता है, what do you understand by census operation, define census operation. तो census operation are the surveys conducted after every ten, ten years, ठीक है, under which we get to know about the number, the caste, the religion of the people, ठीक है। तो लोगों के कास्ट, रिलीजन, नंबर, ये सारी चीजें हमें पता लग जाती है सेंसस से, जो हर हर दस साल में करवाए जाते हैं, ठीक है, वो हो गया। तो अब आता है surveys were one of the most important sources of history, explain. तो उसमें आपको सर्वे में सारी चीजें लिखना है कि वैरायटी ऑफ सर्वेज होने लगे, और सर्वे करवाने के पीछे कारण क्या समझते थे Britishers, they thought that if you want to administer a country properly then you should know about the country. तो आपको अगर कंट्री के बारे में पता करना है तो कैसे पता करोगे आप, सर्वे करके। तो वही सारी चीजें। फिर diaries of people, accounts of pilgrims, autobiographies help helped us to write history, explain. तो इन सारी चीजों से हमें हिस्ट्री लिखने में कैसे मदद मिली, इन सारी चीजों से हमें हिस्ट्री लिखने में ऐसे मदद मिली कि जब हम क्या करते हैं, जब हम इन चीजों पे फोकस करते हैं, लोगों की डायरी पे, अकाउंट्स ऑफ पिलग्रिम्स, ऑटोबायोग्राफीज, तो इनसे भी हमें हिस्ट्री जानने को मिलती है। हमें क्या मिलता है, इनसाइडर पर्सपेक्टिव, एक इंडियन पर्सपेक्टिव मिल जाता है हिस्ट्री लिखने का। तो ये हो गया। फिर आते हैं official records during the colonial period had a different and biased view of history, explain how. तो जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स थे किस समय के, ब्रिटिश टाइम पीरियड के, तो ऑफिशियल रिकॉर्ड जो थे, तो जो हमने लास्ट वीडियो डिस्कस किया था अभी, उसमें हमने क्या पढ़ा था, official records, what official records do not tell us. तो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स हमसे कुछ चीजें छुपाते हैं, वो क्या, वो एक बायस्ड व्यू देते हैं ना, वो सिर्फ ब्रिटिश पर्सपेक्टिव दिखाते हैं हमें, इंडियन पर्सपेक्टिव रह जाता है। तो वही चीज यहाँ पे पूछी गई है कि जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स होते हैं they provide us a different and biased view of history, explain how. तो उसमें आपको लिखना है कि ब्रिटिश सेंट्रिक हिस्ट्री लिखी जाती है, इंडियन पर्सपेक्टिव को छोड़ दिया जाता है, इसलिए वो बायस्ड व्यू देते हैं हमें। तो आई होप पूरा चैप्टर रिवाइज हो गया है, क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो रिवाइज हो गया है। अब आपको इस चैप्टर में सारी चीजें बनना चाहिए, नहीं बनी तो फिर आ, मतलब फिर से पूरा वीडियो देख लो, ठीक है, वीडियो तो आपको मिल ही जाएंगे बहुत सारे, तो उस सेंस में क्या, लेकिन गलती नहीं करना है। चैप्टर पूरा अच्छे से समझा दिया हमने, आपने समझ लिया है, क्वेश्चन आंसर्स भी डिस्कस कर लिए। अब इस चैप्टर को पूर्ण आहुति दे देते हैं, मतलब चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट होता है। पूरी तरह से कंप्लीट होता है तो क्या होता है, पूरी तरह से कंप्लीट होने के बाद में इस तरह से सेलिब्रेशन होते हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. Thank you, thank you very much.